साल खत्म होने को है और ईयर एंड के मौके पर testbook आपके लिए लेकर आया है grand finale sale, biggest discount of 2023, जहां पर आपको सभी Supercoaching पर मिलेगा अप टू 90% ऑफ और 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी और पाइए एश्योर्ड कैशबैक अप टू 100%। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इस ग्रैंड फिनाले सेल का लाभ उठाइए और ध्यान से सुनिए, क्योंकि testbook की ग्रैंड फिनाले सेल में पास प्रो परचेज करने पर हर घंटे मोटरसाइकिल, आईपैड और मोबाइल फोन जीतने का मौका मिल रहा है। यही नहीं, और सुनिए, एक साल का पास प्रो मिल रहा है मात्र दो सौ उनहत्तर रुपए में। तो देर मत कीजिए, ये ईयर एंड ऑफर है, एक साल बाद ही वापस मिलेगा।
So hello students, very good evening all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे और अपनी तैयारी को कर रहे होंगे। तो आपकी तैयारी को बढ़ाने के लिए और आपके 2024 की सीट को कंफर्म करने के लिए मैं लेकर आया हूं आप सभी के लिए IC Engine का क्विक रिवीजन यहां पर, ठीक है। तो मुझे एक बार बता देंगे क्या मेरी आवाज क्लियर आ रही है? सभी को बड़ा गुड इवनिंग। अच्युतन जी, प्राची, रचित, रवि, किरण, सोहित, नदीम, भार्गव, सभी को बड़ा good evening and welcome to this session. IC engine का है यहाँ पर बड़ा हम क्विक रिवीजन करने वाले हैं और जितना syllabus IC Engine का आपके SSC je में है, कोशिश करेंगे उतना सिलेबस हमारे यहाँ पर रिवाइज हो जाए <coughs> यानी कि कम से कम 95% तो हमारा रिवाइज हो ही जाए जितना SSC je के syllabus में है, ठीक है ना। अब देखिए, चूंकि ये काम थोड़ा आसान नहीं है बेटा, बहुत काम तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि पूरा IC Engine एक लेक्चर में कवर करना मतलब ऑलमोस्ट मुश्किल काम है। बट यहाँ बट यहाँ पर मैंने इसको कोशिश करी है कि मैं इसको आसान कर पाऊँ और आपको हर वो चीज़ दे पाऊँ जो एग्जाम में यहाँ पर पूछा जाता है, ठीक है। सो I hope आप सभी लोग तैयार होंगे। चलिए तो शुरू करते हैं कंसेप्ट और फॉर्मूला। IC Engine के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट और फॉर्मूले शुरू करते हैं बेटा। ग्रैंड सेल फिनाले हमारा यहाँ पर चल रहा है, बिगेस्ट डिस्काउंट आपको मिल रहा है। SSC JE, AE JE कोई भी कोर्स आप लेते हैं 60 प्लस 35% का डिस्काउंट आपको मिल रहा है, साथ में मिल रही है 50% एक्स्ट्रा वैलिडिटी। 11,399 का कोर्स आपको 3099 में मिल रहा है। कोड आपको लगाना है आर मिश्रा और इस कोड को लगाने से आपको 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल जाएगी, तो ये आपके बहुत काम का हो जाएगा। आइए शुरू करते हैं। पिछली बार हमने शुरू किया था बेटा thermodynamics और शुरू करते हैं IC Engine की आज की क्लास, ठीक है। तो सभी को good evening, welcome to session. I hope सभी को आवाज, साउंड, वीडियो सब क्लियर है। आइए बेटा शुरू करते हैं, देर नहीं करते हैं। अच्छा, क्लास दो घंटे होने वाली है तो दो घंटे दिल थाम के बैठिएगा, यानी कि दो घंटे तक बैठिएगा आराम से। सात बजे से नौ बजे तक अपनी क्लास है, तो दो घंटे अगले अपनी क्लास होने वाली है, ठीक है। चलिए बेटा, तो पहला यहां पर बेसिक टर्म्स इस सेशन में क्या क्या इंक्लूड होगा पहले यहां पर यह कवर करेंगे। इस सेशन में क्या क्या इंक्लूड होगा बेटा पहले यहां पर यह हम कवर करने वाले हैं, देखिए ध्यान से। तो एक तो हम बेसिक टर्म्स में आएंगे, यानी कि क्या क्या कवर करने वाले हैं, देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा। तो बेटा हम यहां पर जो जो चीजें कवर करने वाले हैं, <coughs> ठीक है ना, उनमें एक है बेसिक टर्म्स, IC Engine के बेसिक टर्म्स क्या होंगे, उसके बाद Otto cycle, diesel cycle, dual cycle, इसके अलावा और भी बहुत सारी साइकिल, और भी बहुत सारी साइकिल मैं यहाँ पे लिखना भूल गया हूं, बहुत सारी साइकिल और कवर करेंगे। इसके बाद four stroke versus two stroke, performance and testing करेंगे, कंबशन, नॉकिंग, कूलिंग और लुब्रिकेशन, ठीक है। तो इसमें से जितना पार्ट हो सकेगा मैक्सिमम कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको जरूर मिल जाए, <coughs> ठीक है बेटा। चलिए तो शुरू करते हैं आज का सेशन, शुरू किया जाए। चलिए डियर, तो शुरू करते हैं IC Engine का बेसिक शुरू करते हैं।
बेसिक टर्मिनोलॉजी में बेटा ध्यान से देखिएगा, बेसिक सब कंसंट्रेट रहिएगा, बिल्कुल बेसिक टर्मिनोलॉजी शुरू कर रहे हैं, बिल्कुल बेसिक से शुरू कर रहे हैं। जो बच्चे IC Engine में जिन्होंने बिल्कुल बिगिनर्स हैं वो भी यहां पर क्लास को अटेंड कर सकते हैं और उनको भी बड़ा मजा आने वाला है, ठीक है। हाँ ठीक है बेटा, जरा ध्यान से देखिए, यहां पर बेसिक टर्मिनोलॉजी शुरू कर रहे हैं। बेसिक टर्मिनोलॉजीज में सबसे पहले बेटा देखिए, ये आपका एक IC Engine है, इंटरनल कंबशन इंजन है। इंटरनल कंबशन इंजन क्या होता है? जिसमें कंबशन इंजन के अंदर होता है, ठीक है ना। अब देखिए, आप जानते हैं ये आपका पिस्टन है, इंटरनल डाया होती है बोर, ये होता है स्ट्रोक, यहाँ पर टॉप डेड सेंटर है, यहाँ पर आपका बॉटम डेड सेंटर है, ये आपकी कनेक्टिंग रॉड है, ये सब आपका क्रैंक है, क्रैंक शाफ्ट है। तो यहाँ पर हम सबने यहाँ पर पूरा देखेंगे कि कौन सा क्या है, कौन सा क्या है। देखिए बेटा, स्ट्रोक लेंथ क्या होती है? स्ट्रोक लेंथ होती है जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी या फिर वाइस वर्सा बीडीसी से टीडीसी मूव करता है तो जितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है क्या बोलते हैं? स्ट्रोक लेंथ बोलते हैं, ठीक है, स्ट्रोक लेंथ बोलते हैं। स्ट्रोक लेंथ बेटा प्लीज सीरियसली पढ़ना, इस पीपीटी को बनाने में बहुत मेहनत लगी, कई रातें मैं जागकर इस पीपीटी को बनाया हूं। जब आप पीपीटी देखेंगे ना अभी आगे तो आपको खुद लगेगा इसमें कितना वर्क हुआ होगा। तो यहां पर बेटा स्ट्रोक लेंथ जो है distance between the TDC and BDC है। टीडीसी और बीडीसी के बीच का जो डिस्टेंस है इसे हम स्ट्रोक लेंथ बोलते हैं और एल से इसे दिखाते हैं। स्ट्रोक लेंथ होता है two times of crank radius. Stroke length बेटा क्या होता है? Two times of crank radius, ठीक है ना। इसके बाद बोर किसे बोलते हैं बेटा? तो बोर हम बोलते हैं सिलेंडर के इंटरनल डायमीटर को, ध्यान रखिएगा बोर होता है सिलेंडर का इंटरनल डायमीटर। स्वेप्ट वॉल्यूम क्या होता है? तो space between TDC and BDC. So TDC से लेके बीडीसी के बीच का जो स्पेस है, पूरा ये जो स्पेस है बेटा, इसे क्या बोलते हैं? स्वेप्ट वॉल्यूम। इसे क्या बोलते हैं? स्वेप्ट वॉल्यूम। और कैसे दिखाते हैं इसे? Pi by four D square L से। कैसे दिखाते हैं? Pi by four D square L से, ठीक है। उसके बाद ऑल्सो कॉल्ड क्यूबिक कैपेसिटी, इसे हम इंजन की क्यूबिक कैपेसिटी भी बोलते हैं। यानी कि अगर आपको किसी इंजन की नॉर्मल कैपेसिटी दिया है कि कोई इंजन 500 सीसी का है, 300 सीसी का है, 200 सीसी का है, 150 सीसी का, 80 सीसी का, 120 सीसी का, तो ये कौन सी कैपेसिटी है? ये है क्यूबिक कैपेसिटी, यानी कि इसे बोलते हैं स्वेप्ट वॉल्यूम। क्या बोलते हैं? Swept volume, yes, area into length. आइए बेटा फिर बेसिक टर्मिनोलॉजीज अभी कंटिन्यू करते हैं और आपको दिखाते हैं क्लियरेंस वॉल्यूम क्या होता है। तो बेटा जो सिलेंडर का क्लियरेंस वॉल्यूम क्या होता है? Space between TDC and cylinder head. So top dead centre यहां रहा और सिलेंडर हेड यहां रहा, इसके बीच का जो स्पेस है इसे ही कंबशन चैम्बर बोलते हैं IC Engine में, और इसे बोलते हैं क्लियरेंस वॉल्यूम। क्या बोलते हैं? IC Engine बेटा हम इसे कंबशन चैम्बर बोलते हैं और इसे ही क्लियरेंस वॉल्यूम यहां पर बोलते हैं। इसके बाद एक टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है ओवर स्क्वायर रेशियो। क्या होता है बेटा? Over square ratio. IC engine में ओवर स्क्वायर रेशियो होता है the ratio of bore dia upon stroke length. तो डी बाई एल यानी कि bore diameter upon stroke length का जो रेशियो है उसे हम बोलते हैं ओवर स्क्वायर रेशियो। अब गजन पिन एक या पिस्टन पिन, गजन पिन बेटा हमेशा कहां लगा होता है? पिस्टन के सेंटर पर। देखिए ये है गजन पिन, ये लाइन यहां से दिख रही है, यह है आपका गजन पिन जो पिस्टन के सेंटर पर हमेशा लगा होता है। गजन पिन पिस्टन के सेंटर पर क्यों लगाते हैं? एक कारण है उसका, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट कारण यह है।
<coughs> सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट कारण बेटा यह है गजन पिन पिस्टन के सेंटर लगाने का, क्योंकि हम पिस्टन की रोटेशन को ब्लॉक करना चाहते हैं और पिस्टन से सिर्फ रेसिप्रोकेशन लेना चाहते हैं। पिस्टन को हम मजबूर करना चाहते हैं रेसिप्रोकेशन देने के लिए, रोटेशन ब्लॉक करने के लिए, जिसे हम बोलते हैं successfully constrained motion in theory of machine. ठीक है, अब देखिए बेटा पाइवोट होता है कहां पर? पिस्टन के सेंटर पर। किसको कनेक्ट करता है ये गजन पिन? किसको कनेक्ट करता है? Connect smaller end of the connecting rod with piston. Connecting rod, ये आपकी कनेक्टिंग रॉड है, इसकी स्मॉलर एंड देखिए छोटी वाली एंड ये है, इसको पिस्टन के साथ कनेक्ट करता है। और जो कनेक्टिंग रॉड का बिगर एंड है उसको क्रैंक के साथ जो कनेक्ट करता है उसे बोलते हैं क्रैंक पिन। क्या बोलते हैं? क्रैंक पिन। तो बेटा क्रैंक पिन क्या होता है? Connects bigger end of the connecting rod with crank. तो कनेक्टिंग रॉड की जो बड़ी वाली एंड है उसके साथ जो हमारा क्रैंक को कनेक्ट करता है उसे बोलते हैं क्रैंक पिन। क्या बोलते हैं? क्रैंक पिन। ध्यान से देखिएगा, आपका मैं बहुत अच्छा रिवीजन कराऊंगा, आपने अगर थोड़ा भी पढ़ा होगा तो आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, फिर से देखिए बेटा बेसिक, अभी हम बेसिक टर्मिनोलॉजीज में ही चल रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कंप्रेशन रेशियो की। तो कंप्रेशन रेशियो क्या होता है? Total volume upon smaller volume, larger volume upon smaller volume, बड़ा वाला वॉल्यूम यानी कि total volume, so VS plus VC by VC होता है। क्लियरेंस रेशियो बेटा क्या होता है? Clearance volume upon swept volume. तो सिलेंडर का क्लियरेंस अपॉन स्वेप्ट क्या हो जाता है? Clearance ratio. अच्छा देखिए कंप्रेशन रेशियो ऑटो साइकिल के लिए 6 से 10, डुअल के लिए 12 से 16 और डीजल के लिए कितना होता है? 16 से 22 हो जाता है। कंप्रेशन रेशियो जो होता है बेटा इसे हम बोलते हैं C plus one by C. कैसे बोलते हैं C plus one by C? जरा ध्यान से देखिए। कंप्रेशन रेशियो बेटा आपको पता है क्या होता है? V S plus V C by V C, ठीक है ना। तो हमने लिखा V S by V C plus one लिखा। अब वी एस बाई वी सी बेटा क्या हो गया? वन अपॉन क्लियरेंस रेशियो, क्योंकि क्लियरेंस रेशियो क्या होता है? V C by V S plus one. तो आप देखिए C plus one by C क्या हो गया? C plus one by C. तो इस तरह से आ जाएगा C plus one by C आ जाएगा। इसके बाद clearance volume is very important for the safety of the spark plug और इंजेक्टर एंड वॉल्व्स। तो safety of the spark plug या फिर इंजेक्टर या फिर वॉल्व की सेफ्टी के लिए क्लियरेंस वॉल्यूम बहुत है जरूरी, क्योंकि अगर क्लियरेंस वॉल्यूम नहीं हुआ, अगर क्लियरेंस वॉल्यूम नहीं हुआ तो पिस्टन यहां तक आएगा और पिस्टन इस वॉल्व को, प्लग को, इंजेक्टर को, सबको उखाड़ते हुए निकल जाएगा, ऐसे करते हुए निकल जाएगा उखाड़ते हुए, ठीक है ना। इसलिए क्लियरेंस वॉल्यूम बहुत जरूरी है। हालांकि क्लियरेंस वॉल्यूम होने से नुकसान भी है। अगर क्लियरेंस वॉल्यूम ना होता तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी 100% हो सकती थी, थर्मल एफिशिएंसी और ज्यादा हो सकती थी, लेकिन क्लियरेंस वॉल्यूम का नुकसान होने के बावजूद इंजन की सेफ्टी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो क्लियरेंस वॉल्यूम देना बहुत मस्ट है, ठीक है भैया। तो clearance volume is very important for the safety of the spark plug, injector and valves. उसके बाद आते हैं अगले पर। अब बेटा स्पार्क प्लग की बात कर लेते हैं। यहां पर क्या बात कर लेते हैं? स्पार्क प्लग की बात कर लेते हैं। हाँ बेटा पिस्टन रिंग पे अभी आता हूं, अभी तो शुरू हुआ है, मतलब क्या ही, मतलब पूरी IC Engine आपको पहली पेज में बता दूं मैं।
ठीक है बेटा, देखिए ध्यान से। तो यहाँ पर स्पार्क प्लग जो होता है, स्पार्क प्लग के बारे में अगर डिस्कस करते हैं तो ये आपका एक स्पार्क प्लग है, इंसुलेटिंग बॉडी है, ये आपका कॉपर का कोर है और ये आपका एक इलेक्ट्रोड है, नीचे वाला एक इलेक्ट्रोड है और ये कॉपर का कोर है। तो कॉपर का कोर होता है और जो इलेक्ट्रोड है वो आपका कहीं ना कहीं आइडियली आपका होना चाहिए किसका, देखिए स्पार्क प्लग बेटा किसमें यूज करते हैं, पेट्रोल इंजन में सिर्फ यूज करते हैं। मटेरियल जो यूज करते हैं insulating body of spark plug के लिए वो क्या यूज करते हैं, या तो सिंटर्ड, क्या यूज करते हैं बेटा, एक सेकंड, हम्म क्या यूज करते हैं, या तो सिंटर्ड एल्यूमिना यूज करते हैं या तो पोर्सिलेन सीमेंट यूज करते हैं। पोर्सिलेन जानते हैं ना, पोर्सिलेन यूज करते हैं या फिर सिंटर्ड एल्यूमिना का यूज करते हैं स्पार्क प्लग की बॉडी को इंसुलेट करने के लिए, स्पार्क प्लग की बॉडी को इंसुलेट करने के लिए, ठीक है। स्पार्क प्लग इलेक्ट्रोड का गैप बेटा कितना होता है, स्पार्क प्लग के बीच में जो इलेक्ट्रोड का गैप है यहां पर ये कितना होता है, ये एग्जाम में आपको पॉइंट सिक्स आता है, बट एग्जैक्टली ये पॉइंट सिक्स से पॉइंट नाइन या पॉइंट एट एम एम आप जा सकते हैं, ठीक है ना, पॉइंट सिक्स से पॉइंट नाइन या पॉइंट एट एम एम आप जा सकते हैं। हालांकि जो एग्जाम में आता है वो पॉइंट सिक्स एम एम ही इसका आंसर आता है। कोर का जो मटेरियल है वो कॉपर होता है, क्यों? क्योंकि इसकी कंडक्टिविटी बहुत अच्छी होती है, कॉपर की थर्मल इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी दोनों बहुत बेहतर होती है। इलेक्ट्रोड का जो मटेरियल है वो प्लेटिनम होना चाहिए आइडियली, क्योंकि प्लेटिनम की जो स्ट्रेंथ है बहुत अच्छी होती है और प्लेटिनम इलेक्ट्रोड का मटेरियल आइडियली होना चाहिए, लेकिन प्लेटिनम चूंकि बहुत महंगा होता है इसलिए हम प्लेटिनम को यूज नहीं करते, तो हम निकल बेस्ड अलॉय का यूज करते हैं। तो आइडियली तो ये होना चाहिए प्लेटिनम का, बट होता नहीं है क्योंकि बहुत कॉस्टली है। क्या है बेटा, कॉस्टली बहुत होता है। अब कॉस्टली बहुत है तो हम क्या करें, हम कोई सस्ता सा आइटम यूज कर रहे हैं तो यूज कर रहे हैं निकल बेस्ड अलॉय यूज कर रहे हैं। जो वोल्टेज रिक्वायर्ड है स्पार्क प्लग के लिए वो पंद्रह से बीस हजार वोल्ट है। अच्छा, इस वाले में कहीं कॉन्ट्राडिक्शन हो सकता है, देखिए कई जगह आपको दस से पंद्रह हजार लिखा दिख सकता है, कई जगह आपको चालीस हजार वोल्ट तक लिखा गया है, बट रेंज एक यही है, पंद्रह हजार से बीस हजार के आसपास आपका वोल्टेज स्पार्क प्लग में होता है, यानी कि स्पार्क क्रिएट करने के लिए आपको इतना वोल्टेज देना पड़ेगा। ये वोल्टेज कौन देगा, ignition system, primary winding secondary winding में, ठीक है ना। आइए अब बेटा क्लासिफिकेशन ऑफ IC Engine कर लेते हैं। देखिए यहां पर मैंने गैस टरबाइन को इंक्लूड नहीं किया है। आप बोल सकते हैं कि sir open cycle gas turbine भी तो IC Engine हो सकती है। हाँ मैंने हो सकती है, बट मैंने उसको इंक्लूड नहीं किया। हम IC Engine में अपने सब्जेक्ट में जो जो साइकिल पढ़ रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं, वो हम पावर प्लांट में देखेंगे, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ IC Engine बेटा मैं कर रहा हूं किस किस बेसिस पर, बेसिस पर ध्यान से देखेगा। टाइप्स ऑफ फ्यूल, किस टाइप के फ्यूल आप यूज कर रहे हैं, तो कौन सा फ्यूल हो सकता है, डीजल या पेट्रोल, उसके हिसाब से डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन आपके होते हैं। टाइप्स ऑफ इग्निशन आप क्या यूज करते हैं, एसआई और सीआई, यानी कि स्पार्क इग्निशन और कंप्रेशन इग्निशन आप यूज करते हैं। नंबर ऑफ स्ट्रोक्स क्या हो सकते हैं, टू स्ट्रोक हो सकता है या फोर स्ट्रोक हो सकता है, या टाइप्स ऑफ साइकिल यूज्ड, कौन सी ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल या डुअल साइकिल। सो इस तीन तरह, चार तरह के बेस पर हम क्या कर रहे हैं, चार तरह के बेस पर हम क्या कर रहे हैं बेटा, क्लासिफिकेशन कर रहे हैं टाइप्स ऑफ फ्यूल का, diesel, petrol, types of ignition SI और spark ignition, compression ignition, number of strokes two stroke और four stroke, types of cycle auto, diesel और डुअल साइकिल, ठीक है ना। अब देखिए फोर स्ट्रोक इंजन बेटा क्या होता है, आपको मैं बहुत अच्छी चीज बताऊंगा, बहुत सारी साइकिल मैं आपको बताऊंगा, जितनी साइकिल आपके एग्जाम में पूछा जाता है IC Engine से सारी साइकिल यहां पर कवर कर लेंगे।
<coughs> देखिए बेटा फोर स्ट्रोक इंजन क्या होता है? फोर स्ट्रोक इंजन होता है one stroke happens in 180 degree of crank revolution. एक स्ट्रोक बेटा कितने में होता है? 180 डिग्री में। टीडीसी से बीडीसी तक आने में कितना आ, आ, एंगल जाता है वो 180 डिग्री। जब क्रैंक शाफ्ट 180 डिग्री चलती है तो एक कंप्लीट स्ट्रोक होता है, यानी कि चार स्ट्रोक 720 डिग्री में होते हैं। 720 डिग्री यानी कि दो revolution of the crank shaft. तो क्रैंक शाफ्ट के दो रिवॉल्यूशन में आपके 720 डिग्री में आपके चारों स्ट्रोक कंप्लीट होते हैं, एक स्ट्रोक 180 डिग्री में होता है। One thermodynamic cycle is completed in two revolution of the crankshaft. Crankshaft के दो रिवॉल्यूशन में एक थर्मोडायनेमिक साइकिल कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। और एक power stroke is obtained in every two revolution of the crankshaft. बेटा ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से। फोर स्ट्रोक इंजन में चार स्ट्रोक होते हैं, सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, एग्जॉस्ट। उसमें से आपको सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, उसमें एक्सपेंशन आपको एक ही बार मिल रहा है, यानी कि चार स्ट्रोक में 720 डिग्री में दो रिवॉल्यूशन में पावर आपको एक ही बार मिल रहा है। तो दो रिवॉल्यूशन इंजन कर रहा है तो पावर एक बार मिल रहा है। अगर इंजन एन रिवॉल्यूशन करेगा तो पावर हाफ बार मिलेगा। तो आरपीएम ऑफ इंजन अगर 1000 है तो पावर आपको 500 बार मिलेगा। अगर एक मिनट में इंजन 1000 आरपीएम कर रहा है तो एक मिनट में आपको 500 बार पावर मिलेगा फोर स्ट्रोक इंजन में, यानी कि जो इंजन में पावर ऑब्टेन्ड है that is half of the RPM of the engine. तो क्या आ जाएगा, वन पावर स्ट्रोक आपको बेटा दो रिवॉल्यूशन में मिल रहा है, 720 डिग्री मिल रहा है, तो N by two power stroke मिलेगा आपको एन रिवॉल्यूशन में। भाई दो में आपको एक मिल रहा है तो एन में कितना मिलेगा, एन बाई टू मिलेगा। बेसिक, बहुत basic. Consist of two valves, inlet and exhaust and spark plug injector. Four stroke engine बेटा क्या होता है, या तो आपका वॉल्व होंगे, इनलेट एग्जॉस्ट वॉल्व होंगे, स्पार्क प्लग होगा अगर ये पेट्रोल इंजन है, इंजेक्टर होगा अगर ये डीजल इंजन है, ठीक है ना। तो अगर ये पेट्रोल इंजन होगा तो इसमें क्या होगा, स्पार्क प्लग होगा, और अगर ये डीजल इंजन होगा तो इसमें क्या होगा, इंजेक्टर होगा। समझ आ रहा है, समझ आ रहा है, यस और नो? आगे चलें, आगे चलें, समझ आ रहा है? लुकिंग ब्यूटीफुल, एकदम बढ़िया लग रहा है, कटरीना की तरह अच्छा लग रहा, कतरीना की तरह अच्छा लग रहा, अच्छा लग रहा, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अब देखिए बेटा टू स्ट्रोक इंजन, ओहो हो हो ये तो चल गया अचानक से, अरे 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 अरे। टू स्ट्रोक इंजन बेटा देखिए क्या होता है, पहले टू स्ट्रोक इंजन को देख लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं। सो टू स्ट्रोक इंजन में बेटा क्या होता है, दो स्ट्रोक हैपेंस इन 180 डिग्री, एक ही एक 180 डिग्री में ही दोनों स्ट्रोक कंप्लीट हो जाते हैं। कौन कौन से, suction compression, suction compression, suction compression एक साथ, एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट एक साथ, सक्शन कंप्रेशन एक साथ, एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट एक साथ। देखिए कैसे होता है, पहले आपको दिखा देता हूं। देखिए बेटा यहां से आपका इसमें तीन पोर्ट होते हैं, कितने पहले इसके बारे में देख लेते हैं, इसमें कितने पोर्ट होते हैं। तो two stroke happens in 180 degree, 180 degree में दो स्ट्रोक आपके होते हैं, बाकी अगले 180 में दो स्ट्रोक हो जाएंगे, यानी कि जो चारों स्ट्रोक होते हैं वो आपके 360 डिग्री में ही हो जाते हैं, एक ही साइकिल में हो जाते हैं। बट चार स्ट्रोक हम बोलते नहीं है क्योंकि एक ही स्ट्रोक में दो दो प्रोसेस एक साथ हो रहा है, तो हम इसे टू स्ट्रोक बोलते हैं। दोनों स्ट्रोक 360 डिग्री में हो जाते हैं और हर रिवोल्यूशन में आपको एक बार पावर मिल रही है, हर एक, हर एक रिवोल्यूशन में आपको एक बार पावर मिल रही है। सक्शन और कंप्रेशन एक साथ होता है और एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट एक साथ होता है। One thermodynamic cycle is completed in one revolution of crankshaft, ठीक है।
One power stroke is obtained in every one revolution. हर एक रिवोल्यूशन में आपको एक बार पावर स्ट्रोक मिलेगी, तो एन रिवोल्यूशन में कितना मिलेगा? एन बार मिलेगा। एन रिवोल्यूशन में N power stroke is obtained in N revolution, N power stroke कितने मिलेगा? एन रिवोल्यूशन में मिलेगा। कंसिस्ट ऑफ थ्री पोर्ट्स, बेटा इसमें थ्री पोर्ट्स होते हैं, कौन कौन से? सक्शन, ट्रांसफर और एग्जॉस्ट पोर्ट। SSC JE ने आंसर दिया था दो पोर्ट, बट इसमें होते हैं थ्री पोर्ट। अब I don't know कि SSC JE ने आंसर क्यों दिया, मैं आपसे फिर से बोलता हूं कि SSC JE ने आंसर इस सोच के दिया था कि जो एग्जॉस्ट पोर्ट होते हैं और जो सक्शन पोर्ट होते हैं इनका, इनका कनेक्शन होता है एटमॉस्फेयर से, लेकिन जो ट्रांसफर पोर्ट होता है वो सिर्फ अंदर का पोर्ट है, दैट इज इनर पोर्ट, वो अंदर का पोर्ट है, उसका बाहर से कोई कनेक्शन नहीं हो सकता है, इस वजह से उन्होंने दो आंसर दिया हो, बट होते पोर्ट तीन है। एंड स्पार्क प्लग और इंजेक्टर हो सकता है। स्पार्क प्लग कब? अगर ये एसआई इंजन होगा, और इंजेक्टर कब? अगर ये सीआई इंजन होगा। ठीक है बेटा, अब जरा ध्यान से देखिए, यहां पर आपका कौन सा पोर्ट है बेटा, एक सेकंड मुझे दीजिएगा। यहां पर देखिए आपका सक्शन पोर्ट है, कौन सा पोर्ट है बेटा? यहां पर आपका सक्शन पोर्ट है। यहां पे आपका एग्जॉस्ट पोर्ट है, कौन सा पोर्ट है? एग्जॉस्ट पोर्ट है, ठीक है ना। और यहां पर आपका सक्शन पोर्ट है, यहां पर आपका एग्जॉस्ट पोर्ट है, और देखिए यहां पर आपका एक ट्रांसफर पोर्ट है, यहां पर this is your transfer port, यहां पर आपका एक ट्रांसफर पोर्ट है। अब देखिए एयर फ्यूल मिक्सचर यहां से आता है, ट्रांसफर पोर्ट से होते हुए जाता है, और यहां पर जो पहले की गैसेस हैं, देखिए पीली वाली, ध्यान से देखिए, येलो वाली गैस देखिए, येलो वाली, ये ब्लू वाली आई और येलो वाली की धक्का मार के बाहर निकाली, इसको बोलते हैं स्कैवेंजिंग प्रोसेस। क्या बोलते हैं? स्कैवेंजिंग प्रोसेस। मैं एकदम बढ़िया हूं प्रदीप जी। नहीं बेटा ऐसा वन टू थ्री फोर नहीं आएगा, अगर वन टू थ्री फोर आएगा तो आप थ्री लगा सकते हैं, क्योंकि हर जगह थ्री ही लिखा होता है। I don't know SSC JE क्यों देता है, बट तीन पोर्ट तो होते ही हैं, ट्रांसफर और, आ, सक्शन और एग्जॉस्ट पोर्ट, ठीक है। <coughs> देखिए बेटा, तो इस प्रोसेस क्या बोलते हैं, नया एयर फ्यूल मिक्सचर आया, कहां आया? क्रैंक केस में। अच्छा देखिए फोर स्ट्रोक और टू स्ट्रोक में एक डिफरेंस और है। जो एयर फ्यूल मिक्सचर फोर स्ट्रोक में आता है वो डायरेक्टली सिलेंडर में आता है, भाई इनलेट वाल्व से डायरेक्टली सिलेंडर में आया, लेकिन टू स्ट्रोक में ऐसा नहीं है। टू स्ट्रोक में जो एयर फ्यूल मिक्सचर आएगा वो कहां पे आएगा? पहले क्रैंक केस में आएगा, यानी कि इस एरिया में आएगा क्रैंक केस में, यहां से ट्रांसफर पोर्ट से होते हुए यहां जाएगा, पहले पुरानी वाली गैसेस को धक्का मार के बाहर निकालेगा, फिर अपने वहां जाके बैठ जाएगा। इस प्रोसेस को बोलते हैं स्कैवेंजिंग। क्या बोलते हैं? स्कैवेंजिंग, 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 बिल्कुल। और स्कैवेंजिंग प्रोसेस में पिस्टन का डिजाइन थोड़ा हटके होता है, जैसे अपूर्व जी ने बोला, ये पिस्टन का डिजाइन बेटा थोड़ा हटके क्यों होता है मैं आपको दिखा देता हूं, जरा ध्यान से समझिए। जब भी स्कैवेंजिंग प्रोसेस होता है, क्या होता है बेटा? स्कैवेंजिंग, तो वहां से आप सोचिए स्कैवेंजिंग में क्या हो रहा है, नया वाला एयर फ्यूल मिक्सचर आ रहा है और पुराने वाले को धक्का मार के बाहर निकाल रहा है। नया वाला एयर फ्यूल मिक्सचर आ रहा है बेटा और पुराने वाले को धक्का मार के बाहर निकाल रहा है। इस प्रोसेस में क्या होता है, कभी-कभी एयर फ्यूल मिक्सचर भी बाहर निकल जाता है, कभी-कभी क्या हमेशा ही। जब भी स्कैवेंजिंग करेगा, आप सोचिए कि नया एयर फ्यूल मिक्सचर आया, ठीक है, और वो गया ऊपर ट्रांसफर पोर्ट से और पुराने वाले को पुश करके बाहर निकाला, इसको स्कैवेंजिंग बोल रहे हैं। तो स्कैवेंजिंग में नया वाला एयर फ्यूल मिक्सचर भी कुछ ना कुछ बाहर निकल जाता है, और ये भी एक कारण है कि उसकी एफिशिएंसी टू स्ट्रोक की फोर स्ट्रोक से कम हो जाती है। पहला कारण यह है कि two stroke efficiency four stroke से कम हो जाती है, और इसीलिए हम चाहते हैं कि हमारा air fuel mixture directly exhaust valve की तरफ ना जाए, टेंजेंशियल एंटर करे। कैसे एंटर करे? टेंजेंशियल एंटर करे। तो हम बेटा क्या करते हैं, रुक जाओ रुक जाओ, तो हम क्या करते हैं बेटा, देखिए पिस्टन जो है ना, यहां पर पिस्टन के ऊपर हम क्या कर देते हैं, एक क्राउनिंग ऐसे कर देते हैं। क्या कर देते हैं? क्राउनिंग कर देते हैं। तो यहां से क्या होता है, हमारा जो एयर फ्यूल मिक्सचर आता है, देखो मैं आपको दिखा दे रहा हूं, जैसे हमारा ये पिस्टन है, जैसे बेटा ये हमारा पिस्टन है ना, तो हम इसके ऊपर क्राउनिंग कर देते हैं, ऐसे क्राउनिंग। तो एयर फ्यूल मिक्सचर जो आता है वो टेंजेंशियली ऐसे एंटर करता है और सीधा एग्जॉस्ट वॉल्व की तरफ नहीं जाता, तो हमारा एयर फ्यूल मिक्सचर का जो स्केपिंग आउट है वो थोड़ा सा बच जाता है। इस वजह से हम इसको क्राउनिंग कर देते हैं। पिस्टन के ऊपर हम एक प्रोजेक्शन बनाते हैं जिसे क्या बोलते हैं, क्राउन। क्या बोलते हैं बेटा, क्राउन। और इसे बोलते हैं क्राउनिंग ऑफ द पिस्टन, यानी कि पिस्टन के ऊपर एक अजीब सी डिजाइन बनाना, इसको बोलते हैं क्राउनिंग ऑफ द पिस्टन। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद और क्या देखेंगे बेटा, जरा ध्यान से देखिएगा, और क्या दिखाते हैं आपको। Pushing out of the burnt gases by entry of fresh air fuel mixture is called scavenging. Fresh air fuel mixture के एंट्री करने की वजह से जो बर्न्ट गैसेस हैं पिछले स्ट्रोक की, वो बाहर निकल जाती हैं। इस प्रोसेस को स्कैवेंजिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्कैवेंजिंग, ठीक है ना। During scavenging both transfer and exhaust ports remained open. जब स्कैवेंजिंग होता है बेटा तो ट्रांसफर और एग्जॉस्ट पोर्ट दोनों खुले हुए होते हैं। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ट्रांसफर पोर्ट यहां खुला हुआ है, ब्लू वाली एंटर करी, और एग्जॉस्ट पोर्ट यहां खुला हुआ है, येलो वाली एंटर करी, येलो वाली एग्जिट हो गई, ब्लू वाली यहां से एंटर करी, कहां से, ट्रांसफर पोर्ट से, येलो वाली निकल गई एग्जॉस्ट पोर्ट से। तो जब स्कैवेंजिंग हो रहा होगा तो दोनों पोर्ट क्या होंगे, ओपन होंगे। जब स्कैवेंजिंग होगा दोनों पोर्ट ओपन होंगे। To prevent escaping of air fuel mixture, a projection is made on the piston that is known as crowning. इस प्रोसेस को बेटा बोलते हैं क्राउनिंग, और उस प्रोजेक्शन को क्राउन बोलते हैं, या हम डिफ्लेक्टर भी बोल सकते हैं। आप उस पिस्टन के ऊपर आपने जो प्रोजेक्शन बनाया है उसको आप डिफ्लेक्टर, प्रोजेक्शन या क्राउन बोल सकते हैं, और इसको बनाने का जो प्रोसेस है उसको क्राउनिंग बोलते हैं। क्राउनिंग इज अ प्रोसेस और क्राउन एक प्रोजेक्शन है। The crown helps air fuel mixture to enter tangentially. Crown क्या करता है, एयर फ्यूल मिक्सचर को टेंजेंशियली एंटर कराने में मदद करता है ताकि वो बाहर ना जा सके। आइए अगला, अब सबसे पावरफुल इक्वेशन, अब हम आने वाले हैं बेटा अपनी साइकिल्स में। सबसे पावरफुल इक्वेशंस आपको याद करनी है। ध्यान रखेगा, मैं आपसे कितनी बार बोल चुका हूं, यूट्यूब से लेके मास्टर क्लास से लेके पेड क्लास से लेके बहुत बार आपको बोल चुका हूं कि आपको ये तीन पावरफुल इक्वेशन, ये तीनों इक्वेशन पावरफुल आपको याद होनी चाहिए। अब कई बच्चे बोलेंगे सर तीन बोल रहे हो, दो ही तो दिख रही है, दो ही क्वेश्चन दिख रही है। बेटा दो, दो पेंट दिख रहे हैं यहां पर, इक्वेशन तीन है। एक रिलेशन है T1 और T और V में, एक रिलेशन है T और P में, ठीक है। T और V में रिलेशन है, और T और P में रिलेशन है, और P और V में रिलेशन है। तो आप इसको ध्यान से याद रखिएगा। एक रिलेशन आपको ये याद रखना है, एक रिलेशन आपको इसका ये याद रखना है, और एक रिलेशन आपको याद रखना है। ये तीनों बहुत ही पावरफुल इक्वेशन है एडियाबैटिक प्रोसेस में, जो आपके पूरे IC Engine में यूज होंगी। बिना इसके आप कोई सवाल लगा ही नहीं पाएंगे। ठीक है भैया, चलें आगे। हाँ बोलो, हाँ बोलो, आगे चलें, चलो। तो भैया क्या आ जाएगा, T2 by T1 is equal to P2 by P1 to the power gamma minus 1 by gamma, and T2 by T1 is equal to V1 by V2 to the power gamma minus, ये कहां से आया? देखिए sir, T1 V1 gamma minus 1 क्या होता है, T2 V2 gamma minus 1। सो क्या आ जाएगा, T2 by T1 आ जाएगा, T2 by T1 क्या आ जाएगा, V1 by V2 आ जाएगा, टू द पावर क्या आ जाएगा, गामा माइनस 1। यही क्वेश्चन आ जाएगी, इक्वेशन नंबर टू क्या आ जाएगा? क्वेश्चन नंबर टू आ जाएगा। इसके बाद P one V one gamma, P two V two gamma, ठीक है ना। आइए बेटा ऑटो साइकिल की बात कर लेते हैं। तो ऑटो साइकिल में आपको पता है चार प्रोसेस होते हैं। मैं आपको बहुत जल्दी क्विक रिवीजन दे रहा हूं ताकि आपका बैठे बैठाए दो घंटे में पूरा IC Engine खत्म हो जाए। तो ऑटो साइकिल में बेटा क्या होते हैं, चार प्रोसेस होते हैं जिनमें दो कांस्टेंट वॉल्यूम और दो आइसेंट्रोपिक। कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट एडिशन, कांस्टेंट वॉल्यूम पे heat rejection, isentropic expansion, isentropic compression होता है ऑटो साइकिल में। तो ये इसका पीवी डायग्राम है। आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन देखिए वन से टू क्या है आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, टू से थ्री क्या है कांस्टेंट वॉल्यूम हीट एडिशन, थ्री से फोर एक्सपेंशन है आइसेंट्रोपिक, फोर से वन कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट रिजेक्शन है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है isentropic compression, constant volume heat addition, expansion और <coughs> हीट रिजेक्शन, ठीक है ना। ये है इसका पीवी प्लॉट और ये है इसका टीएस डायग्राम। क्या है? टीएस डायग्राम। ये क्या है बेटा इसका TS diagram. So TS plot क्या है देखिए यहां पर अगेन कैसे बनाएंगे, वन से टू बेटा आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, तो वर्टिकल लाइन आइसेंट्रोपिक यानी कि entropy constant, vertical line compression यानी कि टेम्परेचर बढ़ेगा, ऊपर की तरफ चलेंगे। टू से थ्री हीट एडिशन है, टेम्परेचर एंट्रोपी दोनों बढ़ेंगी तो ऐसे कर बनाएंगे। थ्री से फोर क्या है आपका एक्सपेंशन है, isentropic entropy constant, vertical line और एरो नीचे की ओर क्योंकि टेम्परेचर घट रहा है। फोर से वन हीट रिजेक्शन है तो हीट रिजेक्शन में टेम्परेचर एंट्रोपी दोनों घटेंगी, तो फोर से वन हम ऐसे आएंगे, ठीक है सर। अब ऑटो साइकिल के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको बताना है वो ध्यान से सुनिएगा। अब यहां से आपके क्वेश्चन होते हैं शुरू। IC Engine के क्वेश्चन SSC je इसी पीपीटी से उठाता है, मेरे वाले ही पीपीटी से। इसमें देखिए एक बच्चा है, क्या नाम है उसका, नदीम राज जी। नदीम राज जी देखिए जो डिफ्लेक्टर उन्होंने लिखा है ना, जो नदीम राज जी ने ऊपर कमेंट लिखा है डिफ्लेक्टर, वो उन्होंने मेरे को हिंट दिया है कि I am director. वो डिफ्लेक्टर लिख रहे हैं इसीलिए वो डायरेक्टर नहीं लिख सकते क्योंकि आपको पता चल जाएगा एसएससी डायरेक्टर हैं। सो डिफ्लेक्टर उन्होंने लिखा है जानबूझ के, वो डायरेक्टर हैं, उन्होंने स्पेलिंग को जानबूझ के मिस्टेक किया है मेरे को हिंट देने के लिए। सो आइसो ऑटो साइकिल और constant volume cycle. Otto cycle पर हम क्या बोलते हैं, constant volume cycle. Nadeem ji नमस्कार। तो ऑटो साइकिल पर हम क्या बोलते हैं, कांस्टेंट वॉल्यूम साइकिल भी बोलते हैं, क्योंकि इस पर हीट एडिशन किस पर हो रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट का एडिशन हो रहा है, ठीक है ना। सो दो कांस्टेंट वॉल्यूम दो आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होने से ऑटो साइकिल हमारी बन जाती है। दोनों हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन किस पे होते हैं बेटा, कांस्टेंट वॉल्यूम पर होते हैं। हीट एडिशन हीट रिजेक्शन दोनों कांस्टेंट वॉल्यूम पर होते हैं। और प्रेशर एंड टेम्परेचर, अब ध्यान से सुनो, अब ध्यान से सुनो, pressure and temperature during compression किसमें, ऑटो साइकिल में या पेट्रोल इंजन में, किसमें, ऑटो साइकिल में या पेट्रोल इंजन में, ऑटो साइकिल में या पेट्रोल इंजन में। स्टैंडर्ड पेट्रोल इंजन के लिए स्टैंडर्ड साइकिल क्या है, ऑटो साइकिल है। So pressure and temperature during compression कितना होता है, छह से लेकर बारह केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, एंड जो टेम्परेचर पहुंचता है वो पहुंचता है दो सौ साठ डिग्री सेल्सियस रिस्पेक्टिवली। कब, ड्यूरिंग कंप्रेशन। कब पहुंचता है, ड्यूरिंग कंप्रेशन। अगर मैं मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करूं, टी मैक्स कितना पहुंच सकता है बेटा, तो टी मैक्स आपका ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट चौबीस सौ डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। और टी मैक्स कब मिलेगा आपको, आफ्टर कंबशन। कब मिलेगा, आफ्टर कंबशन आपको टी मैक्स यहां पर मिलेगा। अच्छा बहुत बढ़िया, ये जितने मैंने पॉइंट यहां पर इंक्लूड किए हैं ना, ये सब वो पॉइंट हैं जो एग्जाम में आने वाले हैं, क्योंकि मैं अगर इतनी मेहनत से पीपीटी बनाऊंगा तो कुछ सोच के ही बनाऊंगा, ऐसा उल्टा सीधा तो डालूंगा नहीं। हिस्ट्री तो मैंने नहीं डाल दिया कि ऑटो साइकिल को ऑटो हॉर्न ने डिस्कवर किया, डीजल साइकिल को रुडोल्फ डीजल ने किया, नहीं डाल दिया क्योंकि ये सब क्वेश्चन पूछते ही नहीं है।
<coughs> धीरज मंडल जी कह रहे नहीं समझे। बेटा जब कंप्रेशन होता है ऑटो साइकिल में, कंप्रेशन के दौरान जो टेम्परेचर होता है वो 260 तक पहुंचता है और प्रेशर 6 से लेकर 12 बार तक होता है। और मैक्सिमम टेम्परेचर कब मिलेगा? जब कंबशन हो जाएगा। तो मैक्सिमम टेम्परेचर आपका लगभग 2400 2200 तक जा सकता है, अप टू 2400 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है, ठीक है ना। अब ये देखिए 260 डिग्री क्यों है, ध्यान से समझिए बेटा, ये 260 डिग्री क्यों है। 260 डिग्री आपको एक कॉमन सेंस आप सोच भी सकते हैं, ऐसा क्यों, कॉमन सेंस क्या है आप जो सोच सकते हैं। कॉमन सेंस ये है कि 260 डिग्री कंप्रेशन के दौरान टेम्परेचर इसलिए जा रहा है, टेम्परेचर इसलिए जा रहा है, कॉमन सेंस आपका ये है कि कंप्रेशन के दौरान जितना भी टेम्परेचर जाएगा वो पेट्रोल के सेल्फ इग्निशन से कम ही रहेगा, क्योंकि अगर सेल्फ इग्निशन से ज़्यादा हो गया तो पेट्रोल अपने आप जल जाएगा, जबकि उसको जलाना किससे है, स्पार्क प्लग से। तो पेट्रोल का सेल्फ इग्निशन मैक्सिमम कितना होता है, 280, अभी आगे बताऊंगा, 280, 247 से 280, तो 280 से कम ही रहने वाला है आपका कंप्रेशन के दौरान टेम्परेचर, तो ऑलमोस्ट 250 260 तक ये जा सकता है, ठीक है बेटा। उसके बाद ऑटो साइकिल में जो कंप्रेशन रेशियो है वो सेम होता है एक्सपेंशन रेशियो। ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से, कंप्रेशन रेशियो देखिए ये है V1 by V2, expansion ratio क्या है V4 by V3, expansion ratio बेटा क्या है V4 by V3, compression ratio क्या है V1 by V2। तो दोनों में देखिए, यानी कि अब भाड़ में गया छोड़ो, कंप्रेशन और एक्सपेंशन, लाल वाली लाइन और हरी वाली लाइन दोनों बराबर हैं, यानी कि कंप्रेशन रेशियो और एक्सपेंशन रेशियो दोनों बराबर हैं। ऑटो साइकिल का कंप्रेशन रेशियो एक्सपेंशन रेशियो दोनों बराबर हैं, ध्यान रखिएगा, बहुत काम आएगा, अभी आगे भी आपको डिस्कस करेंगे। तो कंप्रेशन रेशियो बेटा क्या है V1 by V2 और एक्सपेंशन रेशियो क्या है V4 by V3, V4 by V3। So V4, V4 by V3 क्या आ जाएगा बेटा, देखिए V4 किस, ये क्या है एक्सपेंशन रेशियो, और V4 किसके बराबर है, V4 और 1 बराबर है कांस्टेंट वॉल्यूम, V3 और V2 बराबर है, यानी कि V1 by V2, 3 की जगह मैंने 2 लिखा, और V1 by V2 क्या होता है कंप्रेशन रेशियो, यानी कि कंप्रेशन रेशियो एक्सपेंशन रेशियो दोनों बराबर, किसमें, ऑटो साइकिल में। <coughs> आइए नेक्स्ट पे आते हैं, ऑटो साइकिल की थर्मल एफिशिएंसी की बात कर लेते हैं बेटा। <coughs> ऑटो साइकिल की थर्मल एफिशिएंसी क्या होती है, one minus one by R to the power gamma minus one, जहां पर आर क्या है कंप्रेशन रेशियो, गामा क्या है स्पेसिफिक हीट का रेशियो, <coughs> स्पेसिफिक हीट का रेशियो होता है, ठीक है ना। तो थर्मल एफिशिएंसी ऑटो साइकिल हो जाती है one minus one by R to the power gamma minus one, gamma है स्पेसिफिक हीट का रेशियो और आर है आपका compression ratio. Thermal efficiency of Otto cycle depend किस पे करती है बेटा, देखिए एक तो गामा पर डिपेंड करेगी और एक आर पर, आर पर और गामा पर। कैसे, अगर आर बढ़ेगा कंप्रेशन रेशियो बढ़ेगा तो थर्मल एफिशिएंसी बढ़ेगी, लेकिन अगर आर घटेगा तो थर्मल एफिशिएंसी घटेगी। तो क्या हम आर को बढ़ा दें सर, क्या हम आर को बढ़ा दें? आर को अगर कंप्रेशन रेशियो बढ़ेगा तो थर्मल एफिशिएंसी बढ़ेगी, तो क्या हम आर को बढ़ा दें? क्या नहीं बढ़ा सकते। क्यों? क्योंकि कंप्रेशन रेशियो को बढ़ाने से थर्मल एफिशिएंसी बढ़ रही है। तुम खुश हो जाओगे सर वाह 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 वाह, क्या ही मजा है, अलग ही मजा आ गया जिंदगी का। लेकिन कंप्रेशन रेशियो बढ़ाने से दो चीजें हैं, एक तो इंजन हेवी होता जा रहा है और दूसरा नॉकिंग भी होती जा रही है। यानी कि एक तो कभी जिंदगी ने मारा, वो गाना सुना ना, कभी जिंदगी ने मारा, तो एक तो वेट बढ़ता चला जा रहा है और दूसरे नॉकिंग की भी टेंडेंसी उत्पन्न होती जा रही है, इसलिए कंप्रेशन रेशियो को बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा सकते। सो बोथ कंप्रेशन रेशियो किस पर डिपेंड करेगी? Thermal efficiency depends on both compression ratio and specific heat ratio पर डिपेंड करेगी, यानी कि आर और गामा पर डिपेंड करेगी। कंप्रेशन रेशियो इंक्रीज करेगा, बड़ा ध्यान से देखिएगा, मैंने यहाँ कैपिटल लिख दिया है, मुझे ऐसा लगा कि शायद तुम लोग आंख से बराबर देखना देखना रहे हो, तुम्हारा ध्यान कहीं और हो, आपका ध्यान किधर है, इसलिए मैंने बड़ा लिख दिया। सो कंप्रेशन रेशियो जैसे बढ़ेगा इंक्रीज करेगा, थर्मल एफिशिएंसी इंक्रीज करेगी, कंप्रेशन रेशियो डिक्रीज तो थर्मल एफिशिएंसी डिक्रीज। लेकिन compression ratio, but compression ratio increase is limited, यानी कि कंप्रेशन रेशियो को बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा सकते। अच्छा, इतना तेज बोलेंगे मोबाइल का स्पीकर फट जाएगा यार, मेरी आदत ही है, मैं धीरे बोलता ही नहीं हूँ। धीरे क्यों बोलना जब भगवान इतनी तगड़ी जबान दे रखी है तो। तो कंप्रेशन रेशियो बड़ा इंक्रीज करेगा, कंप्रेशन रेशियो बढ़ा कितना सकते हैं वो लिमिटेड है, ज्यादा बढ़ा नहीं सकते ड्यू टू डेटोनेशन और नॉकिंग। तो नॉकिंग या डेटोनेशन की वजह से आप कंप्रेशन रेशियो बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा सकते, ठीक है ना। As specific heat ratio increase, जैसे जैसे गामा की वैल्यू बढ़ेगी स्पेसिफिक हीट रेशियो बढ़ता जाएगा, थर्मल एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी, और थर्मल एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी, थर्मल एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी, ठीक है ना। थर्मल एफिशिएंसी बेटा क्या होगी, बढ़ती जाएगी। फटाफट सब लोग सेशन को लाइक कर दो यार, आपको मेहनत दिखाई नहीं दे रही मेरी, हाय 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 हाय, हद कर रखे हो तुम लोग। चलो, तो स्पेसिफिक हीट रेशियो बढ़ेगा तो क्या आ जाएगा, थर्मल एफिशिएंसी बेटा बढ़ेगी। लेकिन अब एक बात समझिए कि अगर हमारे पास एक पेट्रोल इंजन है और उसमें तीन अलग अलग फ्लूइड हैं, कंप्रेशन रेशियो सेम है और तीन अलग अलग हमारे पास फ्यूल हैं। एक फ्यूल ऐसा है जिसका गामा जो मोनोएटॉमिक है, एक फ्यूल है डायटोमिक, एक फ्यूल है ट्राइटॉमिक। अब देखिए कंप्रेशन रेशियो अगर सेम हो गया, मान लीजिए तीनों फ्यूल के लिए कंप्रेशन रेशियो सेम मैंने ले लिया, अब एफिशिएंसी किस पर डिपेंड करेगी, गामा पर, जिसका गामा ज्यादा उसकी एफिशिएंसी ज्यादा, ठीक है बेटा, ध्यान से समझिए। For same compression ratio thermal efficiency is maximum for monatomic gas that I helium या आर्गन। अगर कंप्रेशन रेशियो बेटा सेम है तो थर्मल एफिशिएंसी किसकी ज्यादा होगी, मोनोटॉमिक गैस जो है उसके लिए थर्मल एफिशिएंसी ज्यादा होगी, जिसका जैसे हीलियम या आर्गन। गामा की जो बेटा वैल्यू होती है, जो गामा की वैल्यू होती है ये मोनोटॉमिक के लिए क्या होती है, 1.67 लिख लीजिएगा, डायटोमिक के लिए 1.41 होती है और ट्राइटॉमिक के लिए 1.33 होती है। तो जिसके लिए गामा की वैल्यू ज्यादा है उसकी थर्मल एफिशिएंसी ज्यादा हो जाएगा, ठीक है बेटा, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, क्या बात है। पूरा IC Engine मैं आपको रिवाइज करवाऊंगा एक ही क्लास में। पिछली क्लास हमने किया था थर्मोडायनेमिक्स पर, जरूर देखिएगा, मजा आएगा आपको। पूरी थर्मोडायनेमिक्स ऑलमोस्ट जितना आपके सिलेबस में है उतना हमने कवर कर लिया था, ठीक है। आइए तो अगले क्वेश्चन, अच्छा ठीक है, क्या गया यहाँ पर, for same compression ratio thermal efficiency is maximum for monatomic gas that I helium या आर्गन। पीवी प्लॉट किसकी बात कर रहे हैं, डीजल साइकिल का। ऑटो साइकिल में और कुछ पढ़ना नहीं, खत्म, ऑटो साइकिल खत्म, कुछ ज्यादा बचा नहीं। थर्मल एफिशिएंसी निकाल लिया, आ, उसके इफेक्ट्स देख लिए, सारी चीजें, कंप्रेशन रेशियो, एक्सपेंशन रेशियो सब देख लिया, जहां जहां डिस्कस करना होगा वहां वहां पर मैं बात पूरा करूंगा, ठीक है बेटा, ध्यान से समझिए। पीवी प्लॉट, अब डीजल साइकिल की बात करते हैं तो डीजल साइकिल में भी चार प्रोसेस, दो आइसेंट्रोपिक, एक कांस्टेंट प्रेशर, एक कांस्टेंट वॉल्यूम। इसे हम कांस्टेंट प्रेशर साइकिल बोलते हैं क्योंकि इस पे हीट एडिशन कांस्टेंट प्रेशर पर होता है।
ऑटो को कांस्टेंट वॉल्यूम बोलते हैं क्योंकि उस पर हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पर होता है। डुअल पर चूंकि दोनों पर होता है इसलिए उसको डुअल बोलते हैं या मिक्स्ड बोलते हैं। तो पीवी प्लॉट बेटा देखेंगे आप ध्यान से, तो वन से टू आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, टू से three constant pressure heat addition, three से फोर आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन और कांस्टेंट वॉल्यूम का हीट रिजेक्शन। आप मुझे बताइए यहाँ पे कंप्रेशन ज्यादा दिख रहा है, एक्सपेंशन ज्यादा दिख रहा है? कंप्रेशन ज्यादा दिख रहा है या एक्सपेंशन ज्यादा दिख रहा है? कंप्रेशन ज्यादा दिख रहा है या एक्सपेंशन ज्यादा दिख रहा है? तो भैया कंप्रेशन ज्यादा दिख रहा है, नीला वाला ज्यादा है, हरा वाला कम है, नीला वाला ज्यादा है, हरा वाला कम है, तो कंप्रेशन रेशियो ज्यादा है एक्सपेंशन रेशियो से। और यह भी एक कारण है कि अगर दो इंजन फील करें यार, दो इंजन ऑटो साइकिल और डीजल साइकिल दोनों का कंप्रे-, दोनों का सिलेंडर, सिलेंडर का साइज सेम हो, अगर ऑटो साइकिल डीजल साइकिल दोनों का कंप्रेशन रेशियो सेम हो तो ऑटो में कंप्रेशन और एक्सपेंशन बराबर है, यानी कि उसमें एक्सपेंशन ज्यादा हो रहा है, एक्सपेंशन रेशियो ज्यादा है, एक्सपेंशन ज्यादा हो रहा है, लेकिन इसमें एक्सपेंशन कम हो रहा है, तो एफिशिएंसी किसकी कम होगी? डीजल की। इसीलिए अगर सेम कंप्रेशन रेशियो होता है तो एफिशिएंसी डीजल की कम हो जाती है। अब यहां से आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन SSC je वाले शुरू हो जाएंगे, ठीक है। हम्म, गुड वन बेटा, नॉकिंग में आएंगे अभी, थोड़ी देर बाद आएंगे नॉकिंग पे। <coughs> अब इसको छोड़ो, जितना पढ़ रहे हैं उसको देखो, ठीक है। वन से टू बेटा क्या होता है? आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन होता है। आइसेंट्रोपिक नॉकिंग मतलब ये समझ लो कि इंजन के अंदर धमाका हो रहा है, इंजन के अंदर विस्फोट हो रहा है, टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ गया, प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ गया और इंजन के अंदर क्या हो रहा है? धमाका, डेटोनेशन हो रहा है, विस्फोट हो रहा है, अपस्फोटन जिसे हिंदी में बोलते हैं। तो वन से टू बेटा आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन है, टू से थ्री क्या है? कांस्टेंट प्रेशर पर हीट एडिशन, थ्री से फोर आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन और यहां से आपको हीट रिजेक्शन मिलने वाला है। देखिए ध्यान से, अब डीजल साइकिल या कांस्टेंट प्रेशर साइकिल, बेटा ध्यान से समझिए, डीजल या कांस्टेंट प्रेशर साइकिल क्या हो जाएगा? पहला, एक कांस्टेंट वॉल्यूम, एक कांस्टेंट प्रेशर, दो आइसेंट्रोपिक, एक कांस्टेंट वॉल्यूम हीट रिजेक्शन, एक कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन और दो आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन और कंप्रेशन। हीट एडिशन किस पे हो रहा है? कांस्टेंट प्रेशर पर। हीट रिजेक्शन बेटा किस पे हो रहा है? कांस्टेंट वॉल्यूम पर हो रहा है। अब फिर से समझिए, डीजल साइकिल के अंदर, डीजल साइकिल के अंदर, डीजल साइकिल के अंदर, डीजल साइकिल के अंदर pressure and temperature during compression, कहां? During compression, pressure and temperature during compression कितना हो रहा है? पैंतीस से पैंतालीस बार ऑलमोस्ट, या तीस से पैंतालीस बार आप लिख सकते हैं, तीस से पैंतालीस केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर या ऑलमोस्ट बार, और 500 डिग्री सेल्सियस रिस्पेक्टिवली कितना हो रहा है? 500 डिग्री सेल्सियस। अब डीजल का आ, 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 सेल्फ इग्निशन कितना होता है? एक सौ अस्सी से दो सौ दस। तो डीजल के सेल्फ इग्निशन से ज्यादा टेम्परेचर आ रहा है कंप्रेशन के दौरान, यानी कि डीजल अपने आप मरने वाला है। बस इसी में खाली डीजल को डाल भर दो, टेम्परेचर बढ़ चुका है पाँच सौ, खाली डीजल को डाल भर दो, डीजल अपने आप जल के खत्म हो जाएगा। तो डीजल वहां पर जल जाएगा और ये टेम्परेचर, अब आप पूछेंगे सर डीजल का सेल्फ इग्निशन तो दो सौ दस तक है, तो हम इतना ज्यादा टेम्परेचर क्यों बढ़ा रहे हैं? इतना ज्यादा टेम्परेचर इसलिए बढ़ा रहे हैं क्योंकि डीजल तुरंत जल जाए।
क्योंकि अगर डीजल तुरंत नहीं जला और जलने में देर हुआ, इग्निशन डिले ज्यादा हुआ, तो ओहो नॉकिंग मार डालेगी। इसलिए हम क्या करते हैं, 210 इसका इग्निशन सेल्फ इग्निशन है, लेकिन हम 500 तक जा रहे हैं, बहुत ज्यादा जा रहे हैं ताकि डीजल तुरंत जल जाए, जलने में देर ना लगाए। ठीक है ना, ठीक है ना। एक इरफान खान की मूवी नहीं थी, इरफान खान बोलता है भैया मार डालो हमको, मार रहे हो तो मार दो बेटा, क्योंकि अगर हम बच गए तो मारने में देर ना लगाएंगे। ठीक है ना। तो ये बोलता है मार रहे हो तो मार दो, अगर हम बच गए मारने में देर ना लगाएंगे। तो बोलते हैं ठीक है तुम मार ही देते हैं तुमको। तो 500 डिग्री तक जा रहे हैं और डीजल उस पर डाल रहे हैं, डीजल अपने आप जल जा रहा है। आप समझिए कि डीजल साइकिल में जो कंप्रेशन रेशियो है बेटा वो मोर होता है किससे, एक्सपेंशन रेशियो से। मैंने आपको बता दिया डीजल साइकिल में compression ratio more than expansion ratio. V1 by V2 compression ratio मैं बता देता हूं आपको क्या है। देखिए V1 by V2 बेटा क्या है, कंप्रेशन रेशियो है। V1 by V2 क्या है, कंप्रेशन रेशियो है आर। और V4 by V3, V4 by V3 ये क्या है, एक्सपेंशन रेशियो है आर ई। और यहां पर कंप्रेशन खत्म हुआ, यहां से आपने डीजल को इंजेक्ट करना शुरू किया एक इंजेक्टर से, और यहां पर जाके आपने इंजेक्शन को खल्लास किया, इंजेक्शन को बंद किया। तो जहां पर इंजेक्शन कट ऑफ हुआ, इस पॉइंट को बोलते हैं कट ऑफ पॉइंट। क्या बोलते हैं, कट ऑफ पॉइंट। यहां पर कट ऑफ हो गया तो यहां का वॉल्यूम V3 और by V2, V3 by V2, ये क्या बन जाएगा बेटा, कट ऑफ रेशियो, जिसे हम रो से दिखाते हैं, कट ऑफ रेशियो जिसे हम रो से दिखाते हैं। तो क्या आ जाएगा, V1 by V2 compression ratio, V4 by V3 expansion ratio और V3 by V2 cut off ratio and V3 minus V2। ओहो गलत मत करना, फिर से गलत हो जाएगा। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। V3 minus V2 cut off है, कट ऑफ रेशियो अलग है और कट ऑफ अलग है। Cut off ratio is different and the cut off is different. Cut off है V3 minus V2, cut off ratio है V3 by V2। Compression ratio होता है बेटा expansion ratio into cut off ratio. ध्यान रखिएगा, हमेशा ध्यान रखिएगा इस फॉर्मूले को, compression ratio is equal to expansion ratio into cut off ratio. Compression ratio is equal to expansion ratio into cut off ratio. Injection pressure diesel के अंदर कितना होता है, तो 100 से 150 बार तक होता है टू इंश्योर। अब ये इंजेक्शन प्रेशर हम 100 से 150 बार क्यों रख रहे हैं, आप सोचिए कि डीजल इंजन में एयर कंप्रेस होके आई है, फील करो, पिस्टन ने एयर को कंप्रेस किया, कंप्रेस किया, कंप्रेस किया, कंप्रेस किया और एयर इतनी मोटी लेयर में कंप्रेस हो गई, यानी कि एक एयर की थिकनेस हो गई, लेयर की थिकनेस हो गई। अब इंजेक्टर को अगर हम ऊपर से डालेंगे डीजल, तो डीजल अंदर तक पेनिट्रेट करना चाहिए। कहां तक? एकदम अंदर तक पेनिट्रेट करना चाहिए। और वो कब पेनिट्रेट करेगा? जब आप हाई प्रेशर से इंजेक्शन करेंगे। जब हाई प्रेशर से इंजेक्शन करेंगे तो डीजल एयर की लेयर के अंदर पेनिट्रेट कर जाएगा और प्रॉपर मिक्स करेगा। तो प्रॉपरली मिक्स करे, पेनिट्रेशन प्रॉपर हो, ताकि हमारी, हमारा जो कंबशन है वो बेहतरीन क्वालिटी का कंबशन हो। इसकी वजह से इंजेक्शन का प्रेशर हम रखते हैं 100 से 150 बार, यानी कि बहुत ज्यादा हाई प्रेशर रखते हैं, 100 से 150 बार रखते हैं to ensure deep penetration and proper mixing. क्या? Deep penetration and proper mixing.
ठीक है। अब डीजल साइकिल की बेटा थर्मल एफिशिएंसी क्या होती है, one minus one by R to the power. देखिए <coughs> बेटा समझिए, डीजल साइकिल की एफिशिएंसी होती है one minus one by R to the power gamma minus one. ये है cut off ratio. What is this? This is cut off ratio. यहां मैं लिख दे रहा हूं, यहां पर बेटा जो आरसी लिखा है वो क्या है, cut off ratio. So this is cut off ratio. So cut off ratio to power gamma minus one upon gamma cut off ratio minus one. पहले डीजल की एफिशिएंसी लिखने के लिए पहले आपको पेट्रोल की एफिशिएंसी लिखनी है, one minus one by R to the power gamma minus one. Inside bracket आपको लिखना है cut off ratio to the power gamma minus one divide by gamma into cut off ratio minus one. ये क्या हो जाएगा, ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल की थर्मल एफिशिएंसी। अब बेटा डीजल साइकिल की जो थर्मल एफिशिएंसी है वो किस बात पर डिपेंड कर रही है, जरा ध्यान से देखिए। जो डीजल की थर्मल एफिशिएंसी है ना वो इस बात पर डिपेंड कर रही है कि कंप्रेशन रेशियो कितना है, कट ऑफ रेशियो कितना है और स्पेसिफिक हीट का रेशियो कितना है। आर, गामा और रो तीनों बात पर डिपेंड कर रही है। अब सिंपल, कंप्रेशन रेशियो बढ़ेगा तो थर्मल एफिशिएंसी बढ़ेगी, compression ratio, specific heat ratio और कट ऑफ रेशियो पर डिपेंड कर रही है। कंप्रेशन रेशियो बढ़ेगा तो एफिशिएंसी बढ़ेगी, लेकिन क्या कंप्रेशन रेशियो बढ़ा दें? अब तो बढ़ाएं, अब तो नॉकिंग की भी प्रॉब्लम नहीं है सर, क्योंकि डीजल इंजन में कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होने से नॉकिंग कम होती है, तो अब तो और बढ़ाएं, पचास कर दें, अच्छा छोड़ो पाँच सौ कर दें, कंप्रेशन रेशियो कर दो पाँच सौ, पाँच सौ कर दो, कोई बात नहीं। उस इंजन को चलाएगा कौन, उस इंजन में फ्रिक्शनल लॉस कितना होगा, उस इंजन की थर्मल एफिशिएंसी क्या आएगी, फ्रिक्शनल पावर कितनी जाएगी उसको चलाने में। कंप्रेशन रेशियो बढ़ा सकते हो, अच्छी बात है डीजल में कंप्रेशन रेशियो बढ़ाने से नॉकिंग भी घटेगी, थर्मल एफिशिएंसी भी बढ़ेगी, दोनों फायदेमंद हैं, लेकिन फिर भी लिमिटेड है, क्योंकि अगर आपने बढ़ाया, अगर बढ़ाया इंजन का वेट हुआ ज़्यादा, बल्कि हुआ, और फिर कहीं ना कहीं आपको पावर लॉस बहुत ज़्यादा देखने को मिलने वाली है। As the compression ratio increases thermal efficiency increase करेगी, but compression ratio increase is limited due to the weight of the engine और इनर्शिया की प्रॉब्लम। मतलब इंजन इतना बड़ा हो जाएगा, उसको स्टार्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा पावर देनी पड़ेगी और फिर पावर का लॉस भी बहुत ज़्यादा होगा। स्पेसिफिक हीट रेशियो इंक्रीज करेगा, थर्मल एफिशिएंसी बढ़ेगी, और कट ऑफ रेशियो इंक्रीज करेगा, थर्मल एफिशिएंसी घटेगी। बेटा जैसे जैसे कट ऑफ रेशियो इंक्रीज करेगा थर्मल एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। और ये आप जानते भी हैं कैसे, जैसे जैसे कट ऑफ रेशियो घटे बढ़ेगा, देखिए अभी कट ऑफ हमारा कहां तक है, थ्री तक है, कट ऑफ रेशियो कहां तक है, मतलब कट ऑफ कहां तक है, टू से थ्री तक है। अगर कट ऑफ रेशियो मैं बढ़ा दूं, यानी कि थ्री को यहां ला दूं, अगर थ्री पॉइंट मान लीजिए यहां होता तो एक्सपेंशन यहां से होता, कहां से होता बेटा, एक्सपेंशन यहां से होता, तो हमको एक्सपेंशन की लेंथ क्या मिलती, कम मिलती, यानी कि हमको एक्सपेंशन, अमाउंट ऑफ एक्सपेंशन थोड़ा बहुत कम मिल जाता। तो कट ऑफ रेशियो अब आप प्रैक्टिकली फील करें कि अगर आप ज्यादा देर तक डीजल का इंजेक्शन करेंगे तो एक्चुअल एक्सपेंशन कम हो जाएगा, तो इस वजह से आपकी थर्मल एफिशिएंसी घट जाएगी, ठीक है ना। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। एक चीज बेटा मैं आपको बता दूं, इस, इस क्लास की पीडीएफ मैं आपको अभी जस्ट नहीं भेजूंगा, मैं आपको ये पीडीएफ भेजूंगा कल, कल संडे है, तो मैं इसमें कुछ थोड़ा सा कुछ, अ, मुझे चेंजेस करने, उसके बाद मैं आपको भेजूंगा, ठीक है ना। तो आपको मैं कल भेजूंगा। तो आज प्लीज जितने बच्चे यहाँ पर हैं, प्लीज आपको पहले बता दे रहा हूँ, कोई हो हल्ला मत करना कि सर पीडीएफ नहीं मिली, ये नहीं मिला, फलाना ढिमका। कल तक का वेट करना, कल शाम से पहले आपके पास पीडीएफ, कल मतलब शाम को चार बजे से पहले आपके पास पीडीएफ आ जाएगी। अब बेटा समझिए यहाँ पर <coughs> हम्म डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, हाँ डिलीट नहीं होगा भाई, ठीक है बेटा, बहुत बढ़िया। चलो अब बेटा ध्यान से देखो, अब हम दो केस लेते हैं, एक कट ऑफ रेशियो जीरो, बहुत ध्यान से देखिएगा। डीजल साइकिल बेटा एफिशिएंसी होती है one minus one by R gamma minus one, क्या लिखा, रो माइनस वन ऊपर लिख दिया और रो माइनस वन नीचे लिख दिया, गामा यहां लगा दिया और गामा यहां लगा दिया, थर्मल एफिशिएंसी बन गई डीजल साइकिल की। अगर बेटा मैं कट ऑफ रेशियो जीरो कर दूं, अगर ये जीरो हो जाए तो जीरो माइनस वन कितना आ जाएगा, माइनस वन, ये भी जीरो हो गया तो कितना आ गया, आ, ये आ गया one minus one by R to the power कितना आ गया, गामा माइनस वन आ गया, और ब्रैकेट में आ गया minus one by minus gamma, तो माइनस माइनस कर गया, आ गया वन बाई गामा। अब देखिए यहां पर गामा इसमें मल्टीप्लाई हुआ है, ऑटो साइकिल की एफिशिएंसी बेटा क्या है, दिस वन। अब उसमें एक्स्ट्रा डिनोमिनेटर में गामा से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, जैसे फॉर एग्जांपल आपसे बोला जाए one minus one by two और one minus one by two into three, देखिए one minus one by two कितना आएगा, पॉइंट फाइव, ये कितना आ जाएगा one minus one by six, यानी कि one minus one by six जो होगा वो पॉइंट फाइव से तो कम ही आएगा। क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई हुआ तो ये वैल्यू बढ़ गई, फ्रैक्शन की वैल्यू घट गई, वन माइनस कम तो एफिशिएंसी ज्यादा, तो यहां पर डिनोमिनेटर में गामा से मल्टीप्लाई हो गया तो डीजल साइकिल की एफिशिएंसी ज्यादा हो गई। Cut off ratio, cut off ratio अगर जीरो हो जाता है, ध्यान से सुनना जो जो चीज समझा रहा हूं, इसीलिए मैंने क्लास लिया है ताकि आपका डाउट मैं क्लियर कर सकूं और आपको एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो बता सकूं। तो अगर कट ऑफ रेशियो जीरो हो जाता है तो डीजल साइकिल की एफिशिएंसी ऑटो से ज्यादा हो जाती है। अगर कट ऑफ रेशियो बेटा जीरो हो जाता है तो डीजल साइकिल की जो एफिशिएंसी है वो ऑटो से ज्यादा हो जाएगी। और अगर कट ऑफ रेशियो वन हो जाए, अब अगर इसी क्वेश्चन में मैंने कट ऑफ रेशियो वन रख दिया तो बेटा जब कट ऑफ रेशियो वन हो जाता है <coughs> तो डीजल साइकिल की एफिशिएंसी ऑटो साइकिल के बराबर हो जाती है। ऑटो साइकिल की एफिशिएंसी डीजल साइकिल के बराबर हो जाती है, या आप यूं बोल सकते हैं कि डीजल की एफिशिएंसी ऑटो साइकिल के बराबर हो जाती है। कैसे, ध्यान से देखिए, देखिए बेटा यहां से ध्यान से देखिए, अगर कट ऑफ रेशियो वन हो जाए, cut off ratio one, cut off ratio one यानी कि V three by V two बराबर हो जाए वन, यानी कि वी थ्री बराबर वी टू हो जाए, वी थ्री और वी टू ये थ्री जो पॉइंट है वो टू पे आ जाए, अगर थ्री पॉइंट टू पे आ जाए, थ्री पॉइंट टू पे आ जाए यानी कि टू और थ्री, वॉल्यूम टू वॉल्यूम थ्री सेम हो गया, यानी कि कांस्टेंट वॉल्यूम टाइप का हो गया, तो we to we three एक ही पॉइंट पर आ गए, यानी कि कांस्टेंट वॉल्यूम हो गया, तो ये साइकिल कैसी बन जाएगी, कुछ ऑटो साइकिल जैसी ऐसी बन जाएगी। कैसी बन जाएगी बेटा, कुछ ऑटो साइकिल जैसी ऐसी साइकिल बन जाएगी। जब मैं आपको ये भेजूंगा ना तो ये सब मैं हटा दूंगा, ये जो लिखा हूं ये सब हटा दूंगा, टेंशन मत लीजिए, अदरवाइज आपको दिखेगा नहीं क्लियर। ठीक है बेटा, बहुत बढ़िया। ठीक है बेटा, कट ऑफ रेशियो जीरो का मतलब समझते हैं क्या होता है? What do you mean by cut off ratio zero? Cut off ratio zero is practically not possible, this is just an imagination. Cut off ratio zero is just an imagination, it is not possible. Cut off ratio मतलब V three by V two, V two is infinite. Cut off ratio zero means V three by V two is zero. It means V2 is infinite, means it is having infinite clearance volume. It is having infinite clearance volume.
Infinite clearance volume, infinite clearance volume it is having, so like that only, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, ये बहुत ही, अ, मतलब इम्प्रैक्टिकल चीज है, ऐसा कोई प्रैक्टिकल चीज नहीं है। So this is not practical, this is just theoretical, yes, ठीक है। और बेटा क्या आ जाएगा, तो ये आ गया। उसके बाद कट ऑफ। अच्छा बेटा एक बात ध्यान समझिएगा, जो यहां पे कॉमन कंफ्यूजन है वो समझिएगा। कट ऑफ रेशियो यूनिटी और कट ऑफ जीरो दोनों सेम बात है। कट ऑफ रेशियो अलग है, कट ऑफ अलग है। कट ऑफ रेशियो यूनिटी है, it means cut off zero है। Cut off ratio unity, it means zero cut off. Cut off ratio zero, cut off ratio unity, it means zero cut off, because V3 by V2 is equal to 1, means V3 is equal to V2 हो गया। And what is cut off? V3 minus V2, so it is equal to 0. So remember, efficiency of diesel cycle is more than Otto cycle जब कट ऑफ 0 हो जाएगा, कट ऑफ रेशियो 0 हो जाएगा। When cut off ratio is unity और कट ऑफ इज 0, बेटा कंफ्यूज मत होना। अब ये नहीं कि आपने ये बात भी पीपीटी पढ़ा आप कंफ्यूज हो गए। यहां पर रेशियो लिखा है, यहां पर सिर्फ कट ऑफ लिखा है। Cut off ratio V3 by V2 unity हो गया, इट मींस V3 बराबर V2 हो गया, it means V3 minus V2 बराबर हो गया 0। सो कट ऑफ 0 है या कट ऑफ रेशियो 1 है, दोनों एक ही चीज है, ठीक है। हाँ, कट ऑफ रेशियो बेटा 0 है, नहीं, कट ऑफ रेशियो अगर आपका 0 है इसका मतलब यह है कि हाँ यूं आप बोल सकते हैं कि बिल कट ऑफ 0 है, इसका मतलब आप ये बोल सकते हैं कि फ्यूल की सप्लाई हो ही नहीं रही है। कट ऑफ 0 है इसका मतलब फ्यूल की सप्लाई हो ही नहीं रही है, काइंड ऑफ, ठीक है। So efficiency of diesel cycle क्या हो जाएगा बेटा, अगर कट ऑफ रेशियो यूनिटी हो जाए या फिर कट ऑफ 0 हो जाए तो डीजल की एफिशिएंसी ऑटो के बराबर हो जाएगी, ठीक है। Now cut off ratio when cut off happens at K percent of the stroke, ध्यान से समझिएगा, कभी कभी आपसे क्वेश्चन पूछता है ना कि फॉर अ गिवन एक, अ, डीजल इंजन है जिस, जिसका कंप्रेशन रेशियो 20 है और जो कट ऑफ हो रहा है वो 10% ऑफ द स्ट्रोक पर हो रहा है, तो कट ऑफ रेशियो क्या होगा? क्या मैंने बताया था आपको, कंप्रेशन रेशियो में से एक माइनस करना है, परसेंटेज से मल्टीप्लाई करना है, टोटल आंसर में 1 ऐड कर देना है, कट ऑफ रेशियो आ जाएगा। क्या बोला है, कट ऑफ रेशियो, जैसे आपसे बोला कि एक इंजन है जिसका कंप्रेशन रेशियो 15 है, कट ऑफ हो रहा है 10% पे, तो कट ऑफ रेशियो क्या होगा, क्या बोलेंगे, 15 माइनस 1 कितना हो गया 14, और 14 इंटू दस परसेंट यानी कि 14 इंटू पॉइंट वन कितना हो गया 1.4 और प्लस वन टू पॉइंट फोर, ये हो गया कट ऑफ रेशियो, ठीक है ना। तो कट ऑफ क्या निकलेगा कैसे, when the cut off happens at K percent of the stroke, तो कैसे निकलेगा बेटा, ध्यान समझिए। कट ऑफ रेशियो क्या होता है बेटा, कट ऑफ रेशियो अगर आपको निकालना है, अगर ये कंडीशन आपको दी हुई है, कट ऑफ रेशियो आपको निकालना है, कैसे निकालेंगे, के बाई हंड्रेड, के क्या है, के क्या है percentage, K by hundred into compression ratio minus one, total plus one, total का प्लस वन कितना आ जाएगा, टोटल का प्लस वन। राजनाथ जी क्या पूछ रहे हो यार, पूछो।
कंप्रेशन रेशियो किसका ज्यादा होगा बेटा? कंप्रेशन रेशियो किसका ज्यादा होता है? नॉर्मली डीजल का ज्यादा होता है। डीजल जो होता है वो बड़ा इंजन होता है, डीजल इंजन। पेट्रोल इंजन छोटा इंजन होता है। तो नॉर्मल अगर आप देखेंगे जनरली ऐसे डेली लाइफ में देखेंगे तो डीजल ट्रक में लगा होता है डीजल इंजन, पेट्रोल इंजन आपके बाइक में लगा है या कार में लगा है, मारुति सुजुकी स्विफ्ट में लगा है, कहीं ब्रेजा में लगा है, तो आपका ट्रक में डीजल लगा है तो कंप्रेशन रेशियो नॉर्मली डीजल का बड़ा होता है और इसीलिए डीजल की एफिशिएंसी ज्यादा होती है नॉर्मली। यहां पर बेटा आर क्या है? कंप्रेशन रेशियो है, तो इस बात को ध्यान रखेगा, ठीक है ना। अब आते हैं डुअल साइकिल या सेमी डीजल साइकिल। <coughs> बेटा एक्सपेंशन रेशियो सिर्फ ये बताता है कि एक्सपेंशन कितना हो रहा है। अगर आपसे बोला जाए एक्सपेंशन, एक्सपेंशन रेशियो का मतलब यह है कि जैसे आप अगर आपसे बोल दिया जाए एक्सपेंशन रेशियो कहां यूज होगा, जैसे मान लीजिए आपको आ, एक, आपको डीजल में सपोज दैट एक्सपेंशन रेशियो दे दिया, आप कोई क्वेश्चन लगा रहे हैं डीजल का, आपको उसमें एक्सपेंशन रेशियो दे दिया और कट ऑफ रेशियो दे दिया, और एक्सपेंशन दिया है और कट ऑफ रेशियो दिया है। अब आपको थर्मल एफिशिएंसी निकालनी है, कैसे निकालेंगे? थर्मल एफिशिएंसी निकालने के लिए आपको कंप्रेशन रेशियो निकालना पड़ेगा, और कंप्रेशन रेशियो कैसे निकालेंगे? Compression ratio is equal to cut off ratio into expansion ratio, ऐसे निकालेंगे। और दूसरा एक्सपेंशन रेशियो ये बताता है कि एक्सपेंशन कितना हो रहा है। दो इंजन अगर एक का एक्सपेंशन रेशियो कम है एक का ज्यादा है, इसका मतलब दूसरे की थर्मल एफिशिएंसी नॉर्म ज्यादा होगी अगर दोनों का कंप्रेशन रेशियो सेम है तो। अगर दो इंजन के कंप्रेशन रेशियो सेम है तो जिसका एक्सपेंशन रेशियो ज्यादा है उसकी थर्मल एफिशिएंसी ज्यादा होगी, ठीक है। अब देखिए, अब आते हैं बेटा यहां पर डुअल और मिक्स साइकिल में। सो डुअल या मिक्स साइकिल, इसे डुअल साइकिल क्यों बोलते हैं बेटा? सेमी डीजल बोलते हैं या फिर मिक्स बोलते हैं। इसमें जो फ्यूल यूज होता है वो कौन सा होता है? इसका जो फ्यूल है वो डीजल होता है बेटा। क्या होता है? इसका फ्यूल होता है डीजल, फ्यूल आपका होता है डीजल। <coughs> अब डुअल इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें हीट एडिशन हम दो बार करते हैं। विकास जी हेलो, इसमें बेटा हीट एडिशन हम दो बार करते हैं, एक कांस्टेंट वॉल्यूम पर और एक कांस्टेंट प्रेशर पर। अब देखिए मैं आपको पूरा यहां पर डिटेल में बताया हूं कि कांस्टेंट वॉल्यूम पे पहला हीट एडिशन क्यों करते हैं, दूसरा हीट एडिशन कांस्टेंट प्रेशर पर क्यों करते हैं, किस पे ज्यादा करते हैं किस पे कम करते हैं, सब कुछ यहां पर लिखा हुआ है। तो डुअल साइकिल बेटा देखिए, एक वन से टू कंप्रेशन हो गया, टू से थ्री। अब इस डायग्राम में ध्यान से देखिए, क्योंकि मैंने जो नोटेशन यहां पर यूज किए हैं expansion, compression, cut off ratio, explosion ratio, वो इसी डायग्राम के हिसाब से यूज किया है, ठीक है ना। तो वन से टू हो गया बेटा कंप्रेशन रेशियो, यानी कि V one by V two compression ratio हो गया। V three by V two, V three by V two. अब देखिए बेटा ध्यान से समझिए, बहुत ध्यान से समझिएगा। एक्सपेंशन रेशियो हुआ, पहला हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पे हुआ, दूसरा हीट एडिशन कांस्टेंट प्रेशर पे हुआ, फिर एक्सपेंशन हुआ और फिर हीट रिजेक्शन हुआ। अब क्या होगा, क्या होगा अगर मैं ज्यादा हीट एडिशन यहां पे कर दूं? अगर इस प्रोसेस में कांस्टेंट वॉल्यूम पे जब हीट एडिशन हो रहा है, अगर वहां पर मैं ज्यादा हीट एडिशन कर दूं तो क्या होगा?
कांस्टेंट वॉल्यूम पर अगर आप ज्यादा हीट एडिशन करते हैं तो कांस्टेंट वॉल्यूम पे PV is equal to M R T, constant volume, M R constant, volume constant, pressure proportional to temperature. तो अगर आप कांस्टेंट वॉल्यूम पर बेटा ज्यादा हीट एडिशन करते हैं तो हीट एडिशन में टेम्परेचर बढ़ता है तो प्रेशर भी बढ़ता जाएगा। और अगर प्रेशर बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, एक, एक समय आएगा जब सिलेंडर के अंदर का प्रेशर बहुत ज्यादा हो जाएगा और सिलेंडर एक्सप्लोड कर जाएगा। तो सिलेंडर एक्सप्लोड ना करे, सिलेंडर एक्सप्लोड ना करे यानी कि मैक्सिमम प्रेशर कितना हो सकता है, P3। इसके लिए एक रेशियो है जिसको बोलते हैं एक्सप्लोजन रेशियो, जो होता है P3 by P2, P3 by P2 ये होता है बेटा एक्सप्लोजन रेशियो। ये एक्सप्लोजन रेशियो बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये एक्सप्लोजन रेशियो बहुत ज्यादा हो गया तो सिलेंडर पक्का एक्सप्लोड कर जाएगा। इसलिए एक्सप्लोजन रेशियो को मेंटेन करना बहुत जरूरी है। बाकी सब सेम है, बाकी one V one by V two cut off ratio है, हाँ सॉरी कंप्रेशन रेशियो है, और ये V five by V four आपका क्या है बेटा, यहाँ पर एक्सपेंशन रेशियो है, V four by V three आपका, अ, कट ऑफ रेशियो है। अब कंफ्यूज मत होइएगा टर्म से, यहां पर मैंने जो नोटेशन लिखे हैं वो 1 2 3 4 5 है, इस वजह से मैं, अ, V five by V four या V four by V three use कर रहा हूं, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका क्या आपका टी एस डायग्राम, ये हो जाएगा आपका पीवी डायग्राम। अब V one by V two बेटा आपका कंप्रेशन रेशियो है, डायग्राम, अ, पिक्चर में देखते जाइए, look into the picture, look into the graph. V one by V two क्या है, कंप्रेशन रेशियो है। V three by V two क्या है, P three, P three by P two क्या है, we to और we three बराबर है, कांस्टेंट वॉल्यूम है, तो P three by P two क्या हो जाएगा, pressure at three upon pressure at two, ये क्या हो जाएगा एक्सप्लोजन रेशियो, जिसे हम अल्फा से डिनोट करते हैं। इसके बाद V four by V three, V four by V three again क्या हो जाएगा बेटा, कट ऑफ रेशियो हो जाएगा, जिसे हम रो से डिनोट करते हैं। V five upon V four क्या हो जाएगा, एक्सपेंशन रेशियो हो जाएगा, ठीक है। अब एक चीज समझिए, डुअल साइकिल में आपके पांच प्रोसेस होते हैं। Farooq ji good evening, good evening, good evening. Dual cycle में बेटा आपके पांच प्रोसेस होते हैं, जिनमें दो कांस्टेंट वॉल्यूम, एक हीट एडिशन, एक हीट रिजेक्शन, एक कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन और दो आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन और कंप्रेशन होते हैं, ठीक है ना। इसमें दो कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस होते हैं बेटा, हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन के लिए। एक कांस्टेंट प्रेशर पर भी हीट एडिशन होता है, दो आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन और कंप्रेशन के लिए यहां पर यूज किए जाते हैं। तो हीट एडिशन जो होता है वो कांस्टेंट प्रेशर पर होता है एंड कांस्टेंट वॉल्यूम दोनों पर होता है, लेकिन जो हीट रिजेक्शन है वो सिर्फ कांस्टेंट वॉल्यूम पर ही होता है। हीट एडिशन और heat rejection, heat addition constant pressure constant volume दोनों पर होता है, और जो हीट रिजेक्शन है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पर ही होता है। अब in dual cycle the compression ratio is more than expansion ratio, जैसे डीजल है वैसे डुअल है, तो यहां पर भी देखिए बेटा कंप्रेशन ज्यादा हो रहा है, एक्सपेंशन कम हो रहा है, ठीक है ना। इसीलिए जब कंप्रेशन रेशियो सेम होता है तो डुअल की एफिशिएंसी भी ऑटो से कम होती है।
बेटा इसके बारे में मुझे भी कोई आइडिया नहीं है, ठीक है। In dual cycle compression ratio more होता है बेटा एक्सपेंशन रेशियो से। और क्या होता है, in dual cycle the first heat addition, dual cycle बेटा ध्यान से समझिएगा, अब यहां पर जो समझने वाली चीज है वो समझिए, जो कंसेप्चुअल चीज है। डुअल साइकिल बेटा जो फर्स्ट हीट एडिशन है वो किस पे हो रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे। देखिए डुअल साइकिल बच्चे जो फर्स्ट हीट एडिशन है वो किस पे हो रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे। डुअल साइकिल में पहला हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पर हो रहा है, दूसरा कांस्टेंट प्रेशर पर हो रहा है। अब क्वेश्चन हमारा ये है कि सर उल्टा कर सकते हैं क्या, सर उल्टा कर सकते हैं क्या? बेटा चार से तीन कट ऑफ रेशियो नहीं होगा तो क्या होगा बताइए, कट ऑफ रेशियो यहां पर क्या होगा, V four by V three तो होगा ना, volume at the end of constant pressure heat addition, constant pressure heat addition के बाद का volume divided by constant pressure heat addition के पहले का volume. So V four by V three क्या होगा, कट ऑफ रेशियो ही तो होगा ना, और क्या होगा, ठीक है। अब बेटा क्वेश्चन हमारा क्या है कि सर पहला हीट एडिशन जो हम कर रहे हैं, आ, अभी बताता हूं अच्युतन, जस्ट वेट, अभी बताता हूं, जस्ट वेट, अभी मैं बताता हूं। ऑटो साइकिल बेटा हम क्यों, why this explosion ratio you can take in Otto cycle, you can take explosion ratio in Otto cycle, but in Otto cycle already the compression ratio is very small, so therefore heat addition is limited. Constant, there is always a limitation to heat addition at constant volume. So in Otto cycle already the compression ratio is very small, so therefore this explosion ratio is not of that importance. Explosion ratio और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि उसका कंप्रेशन रेशियो ऑलरेडी बहुत कम है, ठीक है ना। वेरी गुड, तो समझिए यहां पर बेटा क्या आ जाएगा। हाँ, तो क्या हमारा क्वेश्चन ये है कि सर हम क्या पहला हीट एडिशन बार का बेटा कैटेगरी वन का जो रिजल्ट है वो आपको दस जनवरी से पहले मिल जाएगा, दस जनवरी से पहले आपको रिजल्ट मिल जाएगा। मैं ये नहीं बोल सकता हूं कि आजकल में आ जाएगा, एक आध हफ्ते में आपका रिजल्ट आ सकता है, सात आठ दिन में, ठीक है ना। अब बेटा समझिए, तो क्वेश्चन ये है कि in dual cycle compression ratio ज्यादा है एक्सपेंशन रेशियो से। दूसरी चीज, in dual cycle the first heat addition, जो फर्स्ट हीट एडिशन है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पर हो रहा है and not at constant pressure. जो पहला हीट एडिशन है बेटा वो किस पर हो रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम पर, कांस्टेंट प्रेशर पर नहीं हो रहा है। इसके दो कारण हैं, एक कारण है थ्योरेटिकल, एक कारण है प्रैक्टिकल। थ्योरेटिकल कारण यह है कि अगर आप पहला हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पर करेंगे, कैसे करेंगे बेटा देखिए, अगर आप पहला हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पर करेंगे ऐसे और फिर कांस्टेंट प्रेशर पर करेंगे तो इतना एरिया आपका कम हो जाएगा, यानी कि आपको साइकिल तब कैसे मिलेगी, आपको साइकिल कैसे मिलेगी जरा ध्यान से देखिएगा। <coughs> अगर बेटा पहला हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पर कर रहे हैं और दूसरा कांस्टेंट प्रेशर पर कर रहे हैं तो आपको साइकिल कैसे मिलेगी, देखिए पहला कांस्टेंट वॉल्यूम, दूसरा कांस्टेंट प्रेशर, तो आपको साइकिल ऐसे मिलेगी, this one, this one, this one and this one, ये आपकी नई वाली साइकिल बनेगी और ये एरिया का आपको लॉस हो जाएगा। और एरिया पीवी डायग्राम का एरिया हमको वर्क डन देता है तो आपको नेटवर्क कम हो जाएगा, एफिशिएंसी भी कम हो जाएगी। इसको मैंने पूरा डिटेल में दिखाया है, ध्यान से देखो। पहला रीजन क्या है बेटा, In dual cycle first heat addition at constant volume पे करते हैं, दूसरा कांस्टेंट प्रेशर पे करते हैं। उल्टा क्यों नहीं करते, ऐसा क्यों करते हैं? If it is so, if it is so the area of the PV diagram will reduce and efficiency will be lower. यानी कि अगर आपने उल्टा कर दिया, इफ इट इज सो मतलब अगर आपने उल्टा कर दिया तो जो पीवी डायग्राम का एरिया होगा वो कम हो जाएगा और एफिशिएंसी कम हो जाएगी। और दूसरा बेटा क्या है, दूसरा देखिए इसका जो प्रैक्टिकल रीजन है, प्रैक्टिकल क्या है सर, ये तो थ्योरेटिकल रहा, प्रैक्टिकल क्या है, अगर आपने पहला हीट एडिशन बेटा कांस्टेंट वॉल्यूम पर किया है, एक सेकंड एक सेकंड, हेलो सर मैं लाइव क्लास में हूं ना, हाँ, तो बेटा अगर आपने पहला हीट एडिशन क्या किया है, कांस्टेंट वॉल्यूम पर किया है, देखिए आपने कांस्टेंट वॉल्यूम पर हीट एडिशन कर दिया, कर दिया, कर दिया, कर दिया, अब आप यहां से जा रहे हैं कांस्टेंट प्रेशर पे, तो क्या पिस्टन यहां पर रुकेगा क्या? पिस्टन 3000 आरपीएम पे चल रहा है, 2800 आरपीएम पे चल रहा है, तो क्या पिस्टन यहां पर रुकेगा? नहीं। स्ट्रोक के बीच में पिस्टन तुम्हारा वेट करेगा क्या कि आओ आओ हीट ऐड करो, मैं रुका हूं, तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं, भीगी भीगी सड़कों पे मैं तेरा इंतजार करूं, ये करेगा क्या ऐसे कि आओ हीट ऐड करो मैं रुका हुआ हूं? नहीं। तो ये प्रैक्टिकली भी पॉसिबल नहीं है। तो दोनों रीजन है बेटा, एक थ्योरेटिकल है, थ्योरेटिकल क्या है कि अगर आप उल्टा करेंगे तो पीवी डायग्राम का एरिया घट जाएगा और दूसरा पिस्टन बीच में रुक नहीं सकता, यानी कि ये भी इंपॉसिबल है, पिस्टन को बीच में रुकना पड़ेगा, जो भी इंपॉसिबल नहीं है। ठीक है बेटा, गुड। देखिए कैसे हो जाएगा, ध्यान से देखिए। अगर आप उल्टा करते हैं, अगर आप रिवर्स करते हैं, अगर आप पहला हीट एडिशन, अगर आप पहला हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पर करते हैं और दूसरा कांस्टेंट प्रेशर पर करते हैं, तो क्या हो जाएगा, इतना एरिया का आपको लॉस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? These all PPTs I have created by my own, so guys please appreciate the effort and do like the session. So यहां पर क्या आ जाएगा, लॉस ऑफ एरिया हो जाएगा, इतना एरिया का लॉस हो जाएगा, और अगर एरिया का लॉस तो वर्क डन का लॉस, और अगर वर्क डन का लॉस इसका मतलब थर्मल एफिशिएंसी मर गई, तो ये हम प्रेफर नहीं कर पाएंगे, ये हम प्रेफर नहीं कर पाएंगे। ठीक है बेटा, चलिए तो यहां पर और क्या करेंगे डुअल साइकिल में। अच्छा दूसरा क्वेश्चन बेटा क्या है, दूसरा क्वेश्चन यह है कि सर ज्यादा हीट एडिशन किस पे करते हैं। दूसरा क्वेश्चन यह है कि सर ज्यादा हीट एडिशन किस पे करते हैं, कांस्टेंट वॉल्यूम पे या कांस्टेंट प्रेशर पर? कांस्टेंट वॉल्यूम पर ज्यादा हीट एडिशन करते हैं या कांस्टेंट प्रेशर पर? यार सिंपल सी बात है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे आप ज्यादा हीट एडिशन नहीं कर सकते। Again Gay Lussac's law, temperature pressure, temperature proportional to pressure, temperature बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा और सिलेंडर फट जाएगा। तो पहला रीजन तो ये हुआ कि कांस्टेंट वॉल्यूम पर हम ज्यादा हीट एडिशन नहीं कर सकते क्योंकि सिलेंडर एक्सप्लोड कर सकता है, इसलिए हम ज्यादा हीट एडिशन किस पे करते हैं, कांस्टेंट प्रेशर पर। किस पे करते हैं बेटा, कांस्टेंट प्रेशर पे हम ज्यादा हीट एडिशन करते हैं। More heat is, more heat addition is done at constant pressure and less at constant volume. इसका रीजन क्या है, बिकॉज पहला कारण है सीपी ज्यादा होता है सीवी से, यानी कि कांस्टेंट प्रेशर का हीट एडिशन ज्यादा होता है कांस्टेंट वॉल्यूम से, सीपी सीवी से ज्यादा होता है। दूसरा क्या है, अगर आप ज्यादा हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पर करेंगे सो प्रेशर राइज होगा और एक्सप्लोजन ऑफ सिलेंडर में अकर, Gay Lussac's law, explosion of cylinder हो सकता है जिसे हम गेलुसैक लॉ के अकॉर्डिंग प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा और आपका जो सिलेंडर है वो एक्सप्लोड हो सकता है, ठीक है ना। दूसरा, so to control the increase in pressure during heat addition, यानी कि अब अगर आपको हीट एडिशन आप कर रहे हैं कांस्टेंट वॉल्यूम पर, तो अब जब, जब भी बेटा आप हीट एडिशन करेंगे कांस्टेंट वॉल्यूम पर, तो जो प्रेशर का इंक्रीमेंट है वो ज्यादा, बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो इसको कंट्रोल करना पड़ेगा और इस रेशियो को बोलते हैं एक्सप्लोजन रेशियो। एक बात बेटा हमेशा ध्यान रखना, ये जो एक्सप्लोजन रेशियो है वो क्या है, P3 by P2, and always remember here P3 जो है, P3 जो है that is greater than P2, means explosion ratio is always greater than 1। जो एक्सप्लोजन रेशियो होता है वो एक से ज्यादा तो होता ही है, लेकिन बहुत ज्यादा आप नहीं कर सकते। ये नहीं कि आपने 4 ले लिया, 5 ले लिया, 6 ले लिया, तो हम एक जनरल रेंज लेकर चलते हैं 1.3, 1.6, 1.8 तक, उससे ऊपर हम नहीं जाते, ठीक है। एक नॉर्मल सेफ्टी रेंज हम लेकर चलते हैं। So to control the increase in pressure during heat addition at constant volume, जब आप कांस्टेंट वॉल्यूम पर हीट एडिशन करते हैं तो प्रेशर में जो इंक्रीमेंट हो रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, the explosion ratio should not be very high. Explosion ratio बेटा बहुत ज्यादा हाई नहीं होना चाहिए, एक्सप्लोजन रेशियो बहुत ज्यादा नहीं, ज्यादा हाई नहीं होना चाहिए, ठीक है। हाँ बेटा, कांस्टेंट वॉल्यूम इसलिए नहीं करते क्योंकि अगर आप कांस्टेंट वॉल्यूम हीट एडिशन करेंगे तो constant volume PV is equal to MRT, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया, एमआर कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, पी प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर हो जाएगा, और आप ज्यादा हीट एडिशन अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पर करेंगे तो प्रेशर बढ़ता जाएगा और सिलेंडर के फटने के चांस हो जाएंगे, ठीक है। इस वजह से हम ज्यादा हीट एडिशन नहीं करते। तो बेटा इसको इसीलिए जब हम कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट एडिशन करते हैं तो प्रेशर जो हमारा इंक्रीज होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, एक एक्सप्लोजन रेशियो मेंटेन करके रखते हैं। यस, अगर एक्सप्लोजन रेशियो यूनिटी हो जाएगा तो ये डीजल साइकिल बन जाएगी। ध्यान से देखिएगा बेटा, अगर एक्सप्लोजन रेशियो यूनिटी हो जाए, अभी मैं आपको दिखा देता हूं आगे, चलो अभी आगे भी लिखा हुआ है, अब देखिए ध्यान से, डुअल साइकिल की थर्मल एफिशिएंसी बेटा क्या होती है, one minus one by R to the power gamma minus one inside bracket alpha यानी कि cut off, uh, explosion ratio, rho की power gamma minus one, rho क्या है cut off ratio, gamma minus one, gamma rho minus one into alpha plus alpha minus one, ठीक है, क्या है अल्फा माइनस वन, ये बेटा आपका क्या है, ये है आपका क्या, अ, और डुअल साइकिल की थर्मल एफिशिएंसी, ठीक है ना। अब यहां पर एक चीज ध्यान दीजिए, अगर बेटा यहां पर इसकी एफिशिएंसी किस पर डिपेंड कर रही है, कंप्रेशन रेशियो पर, स्पेसिफिक हीट रेशियो पर और कट ऑफ रेशियो पर और एक्सप्लोजन रेशियो पर, चारों पर डिपेंड कर रही है। तो अगर कंप्रेशन रेशियो इंक्रीज होगा तो थर्मल एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, अगर स्पेसिफिक हीट रेशियो इंक्रीज होगा थर्मल एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, अगर कट ऑफ रेशियो इंक्रीज होगा तो थर्मल एफिशिएंसी डिक्रीज होगी, सेम जैसे आप पिछला आपने पढ़ा है वैसे ही। अब यहां पर एक चीज यहां पर ध्यान से समझिए बेटा, एक चीज ध्यान से समझिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर कट ऑफ रेशियो यूनिटी हो जाएगा, अगर कट ऑफ रेशियो यूनिटी हो जाए, कट ऑफ रेशियो यूनिटी हो जाए उस समय, या कट ऑफ जीरो, फिर से बोल रहा हूं, कट ऑफ रेशियो यूनिटी या zero cut off, zero cut off दोनों सेम चीज है। कट ऑफ जीरो होना और कट ऑफ रेशियो वन होना दोनों सेम है, ठीक है ना। तो इस समय क्या होगा, एफिशिएंसी डुअल की क्या हो जाएगी, ऑटो साइकिल के बराबर हो जाएगी। कैसे देख लो, अगर कट ऑफ रेशियो बेटा आपका क्या हो जाए, यूनिटी हो जाए, कट ऑफ रेशियो अगर आपका यूनिटी हो जाए, यानी कि V four by V three अगर ये वन हो जाए, यानी कि वी फोर बराबर हो गया वी थ्री, यानी कि फोर और थ्री एक ही पॉइंट पर आ गए। ये जो फोर था वो थ्री पर आ गया शिफ्ट होके, तो साइकिल कहां से स्टार्ट हुई, यहां से, क्या बन गई, ऑटो साइकिल। क्या बन गई, ऑटो साइकिल। अब इसको मुझे डीजल साइकिल बनाना है। डीजल साइकिल और auto cycle both are the modified version of the dual cycle, you can say from dual cycle both cycle has derived, ठीक है। अब समझिए, अगर बेटा एक्सप्लोजन रेशियो वन हो जाए, अगर एक्सप्लोजन कट ऑफ रेशियो वन हो गया, हमने बोला कि डुअल डीजल बन गई, ठीक है। अब अगर एक्सप्लोजन रेशियो वन हो जाए, अगर एक्सप्लोजन रेशियो वन हो जाए, यानी कि P3 by P2 जो है, explosion ratio P3 by P2, अगर बेटा वो वन हो जाए, यानी कि P3 बराबर P2 हो गया, यानी कि ये थ्री पॉइंट शिफ्ट होके कहां पे आ गया, टू पर आ गया। इस पूरी साइकिल को शिफ्ट, ऊपर का थ्री शिफ्ट कर दो नीचे, तो ये साइकिल कैसे आ जाएगी, ऐसे आ जाएगी। ये वाली लाइन यहां शिफ्ट हो जाएगी, ये वाली यहां शिफ्ट हो जाएगी, डीजल साइकिल बन जाएगी, डीजल। और आपको फॉर्मूले से भी दिखा देता हूं, देखो यहां बेटा क्या रखना है आपको, अल्फा वन रखना है। देखो बेटा अल्फा अगर आप वन रखोगे, ये वन हो गया, यहां से alpha minus one, one minus one क्या हो गया, जीरो हो गया, यहां भी वन रख दोगे ये वन हो जाएगा। देखो रो की power gamma minus one upon gamma rho minus one, ये क्या बन गया, डीजल साइकिल। क्या बन गया, डीजल साइकिल, ठीक है। तो ये चीजें आप बेटा याद रखिएगा। अब मैं आपको एक चीज बता दे रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। Efficiency when explosion ratio unity हो जाएगा तो एफिशिएंसी डुअल साइकिल की same as diesel cycle, dual की एफिशिएंसी डीजल के सेम हो जाएगी, ठीक है। And from dual cycle, dual cycle से अगर आपने constant pressure heat addition process को रिमूव कर दिया, यानी कि डुअल साइकिल से अगर आपने कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस को रिमूव कर दिया, अगर आपने डुअल से कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस को हटा दिया तो बेटा क्या बन गई, ऑटो साइकिल। अगर आपने डुअल से कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस को हटा दिया तो क्या बन गई, ये ऑटो साइकिल। क्या बन गई, auto cycle. All high speed engine, जितने भी हाई स्पीड इंजन होते हैं वो किस पे ऑपरेट करते हैं, डुअल साइकिल पर। क्या बनते हैं, डुअल साइकिल पर ऑपरेट करते हैं। बेटा एक चीज ध्यान रखिएगा, पेट्रोल इंजन <clears throat> यानी कि ऑटो साइकिल हाई स्पीड के लिए यूज की जाती है, लो लोड, लोड कम स्पीड ज्यादा। डीजल उल्टा, लोड ज्यादा और स्पीड कम, लोड ज्यादा स्पीड कम, ये दोनों का मिक्सचर है। यानी कि इसके अंदर ऑटो वाली भी प्रॉपर्टी है और डीजल वाली भी प्रॉपर्टी है। तो हाई स्पीड की प्रॉपर्टी इसने ऑटो से ली है और हाई लोड की प्रॉपर्टी इसने डीजल से ली है, यानी कि हाई स्पीड और बहुत हाई लोड नहीं लेकिन मॉडरेट लोड, मीडियम लोड तक ये चल सकता है। तो समझिएगा दोनों का कॉम्बिनेशन है ये, ठीक है बेटा, गुड।
<coughs> अब देखिए ध्यान से, हाँ एक चीज मैं आपको बता रहा था बेटा, एफिशिएंसी याद करने का फॉर्मूला ध्यान समझिएगा। मैं आपको एफिशिएंसी याद करने का फॉर्मूला बता दे रहा हूं तीनों साइकिल की, ऑटो की, डीजल की, डुअल की ना। तो ऑटो की एफिशिएंसी बेटा क्या होती है, देखिए one minus one by R to the power gamma minus one, ये आप तीनों बार लिख लीजिए। डीजल की यहां पर आ जाएगी, यहां पे ये भी लिख लीजिए one minus one, one minus one by R to the power gamma minus one, और डुअल में भी आप ये लिख लीजिए, क्या लिख लेंगे, one minus one by R to the power gamma minus one. तीनों एफिशिएंसी आप यहां पर लिख लीजिए। अब डीजल में आप आएंगे, क्या आ जाएंगे डीजल में, तो आप लिखिए कट ऑफ रेशियो एक्स्ट्रा आता है, क्या आता है, कट ऑफ रेशियो एक्स्ट्रा आता है, तो cut off ratio minus one divide by cut off ratio minus one, same चीज। अब गामा को यहां रखिए ऊपर और गामा को यहां रखिए मल्टीप्लाई करके, बन गया आपका डीजल। अब पूरे डीजल साइकिल को एज इट इज रिपीट कर दो नीचे, पूरे डीजल को एज इट इज नीचे रिपीट कर दो, पूरा डीजल एज इट इज नीचे रिपीट, रो की power gamma minus one divide by gamma rho minus one. अब इसमें बेटा एक टर्म और आएगा एक्स्ट्रा जिसका नाम है एक्सप्लोजन रेशियो। अब क्या करना है उसके साथ, एक्सप्लोजन रेशियो यहां मल्टीप्लाई करना, यहां मल्टीप्लाई करना, प्लस करना है और एक्सप्लोजन रेशियो माइनस वन कर देना है। तो आपको सारी एफिशिएंसी इस तरह से याद हो जाएगी, आपको आ, सारी एफिशिएंसी बेटा यहां पर याद हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी बेटा क्या के अजम्पशंस क्या होते हैं कि जो हमारा एयर है, जो हमारा वर्किंग सब्सटेंस है वो फिक्स मास का है, उसका मास पूरे साइकिल में चेंज नहीं होगा। स्पेसिफिक हीट सीपीसीपी पूरे साइकिल में कांस्टेंट रहेंगे, उनका रेशियो कांस्टेंट रहेगा। कोई भी एग्जॉस्ट या इनटेक और एग्जॉस्ट प्रोसेस नहीं है, इनटेक और एग्जॉस्ट रिप्लेस कर दिया गया है किससे, कांस्टेंट वॉल्यूम हीट एडिशन से या हीट एडिशन से और हीट रिजेक्शन से। इनटेक और एग्जॉस्ट नाम का कोई प्रोसेस नहीं है, ठीक है ना। और सीपीसीवी कहीं चेंज नहीं होगा, गामा की वैल्यू सेम रहेगी। और कंप्रेशन और एक्सपेंशन ये दोनों परफेक्ट एडियाबैटिक हैं, जब भी कंप्रेशन होगा जब भी एक्सपेंशन होगा कोई हीट का लॉस नहीं होगा, ना ही सिस्टम से बाहर ना ही सिस्टम के अंदर, ठीक है, गुड नाइस। आइए तो हाई स्पीड इंजन जो भी होंगे बेटा, all high speed compression engine, जितने भी हाई स्पीड डीजल इंजन है वो किस पे ऑपरेट करते हैं, डुअल साइकिल पर। अब बहुत सारे बच्चों के अंदर एक कंफ्यूजन है कि सर हाई स्पीड इंजन तो पेट्रोल होता है, बेटा क्या लिखा है, हाई स्पीड कंप्रेशन इंजन, जो हाई स्पीड डीजल वाले इंजन है वो ऑपरेट करते हैं डुअल साइकिल पर। Very nice. और कल बेटा हमारी जो क्लास है वो किसकी है, थ्योरी ऑफ मशीन की, जिसमें हम टॉप सिक्सटी क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। कल की क्लास शाम को इसी टाइम सात से नौ। तो चलिए लास्ट शनिवार हमने कंप्लीट किया था थर्मोडायनेमिक्स, इस शनिवार हम कर रहे हैं IC Engine. एक घंटे की क्लास हमारी और बची हुई है। फटाफट सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और यार सेशन के नीचे कमेंट अपने जरूर ड्रॉप करिएगा, ठीक है। आप अपने कमेंट ड्रॉप करते हैं तो हमको बड़ा मोटिवेशन मिलता है यार कि हाँ ठीक है, आप आपके लिए मेहनत कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो अच्छा लगता है। चलिए बेटा अब एफिशिएंसी का कंपेरिजन करते हैं। देखिए एफिशिएंसी का बड़ा कंपेरिजन करते हैं, अगर कंप्रेशन रेशियो सेम हुआ, दिमाग भूल जाओ सब, कंप्रेशन रेशियो सेम हुआ अगर, तो ऑटो साइकिल में एक्सपेंशन कंप्रेशन बराबर है, तो ऑटो साइकिल सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी होगी, उससे कम डुअल की और सबसे कम डीजल की, ठीक है ना, उससे कम डुअल की, सबसे कम डीजल की। अगर आपको बेटा कुछ भी नहीं दिया हुआ है, देखो अगर आपको कुछ भी नहीं दिया हुआ है, नथिंग इज गिवन, अगर आपको कुछ भी नहीं दिया हुआ है, nothing is given, nothing is given, तो क्या लिखेंगे? सबसे ज्यादा एफिशिएंसी डीजल की। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा कंप्रेशन रेशियो डीजल का है, सबसे ज्यादा खाना डीजल खा रहा है, उससे कम खाना डुअल खा रहा है। डीजल खा रहा है पंद्रह से लेकर बाईस तक, डुअल खा रहा है बारह से लेकर सोलह तक, ऑटो खा रहा है छह से बेचारा दस तक, छोटा सा उसका पेट है छोटू सा, तो सबसे कम एफिशिएंसी ऑटो की और सबसे ज्यादा डीजल की। सो डीजल की एफिशिएंसी डुअल से ज्यादा, उससे उससे सबसे कम ऑटो की। अगर प्रेशर पूरे साइकिल का मैक्सिमम प्रेशर या maximum temperature in a cycle, in cycle, अगर साइकिल में सेम मैक्सिमम प्रेशर या सेम मैक्सिमम टेम्परेचर है, पूरे साइकिल में maximum temperature maximum pressure same है, उस केस में भी यही ऑर्डर रहेगा, diesel dual auto, diesel dual auto same order रहेगा, ठीक है। अगर सेम कंप्रेशन रेशियो और हीट एडिशन है, कंप्रेशन रेशियो और हीट एडिशन बेटा क्या है, सेम है, तो ऑटो डुअल और डीजल, अगर कंप्रेशन रेशियो सेम है तो ऐसा क्यों है? क्योंकि ऑटो में एक्सपेंशन और कंप्रेशन रेशियो बराबर है, तो ऑटो की सबसे ज्यादा है, ठीक है ना। तो ऑटो की एफिशिएंसी सबसे ज्यादा है क्योंकि यहां पर ऑटो, डुअल और डीजल है। और ऐसे ही अगर कंप्रेशन रेशियो और हीट रिजेक्शन सेम है, अब कंप्रेशन रेशियो सेम है उसके साथ चाहे हीट एडिशन सेम हो या फिर हीट रिजेक्शन सेम हो, फिर से यही ऑर्डर रिपीट हो जाएगा, ऑटो डुअल और डीजल आ जाएगा। क्या आ जाएगा? ऑटो डुअल और डीजल आ जाएगा, ठीक है बेटा। स्कॉर्पियो डीजल इंजन होती है, ठीक है ना। चलिए, तो यहां पर आपके एरिक्सन साइकिल, अब बेटा यहां पर कुछ मिक्स साइकिल की बात कर लेते हैं जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछते हैं कि किसमें कितने प्रोसेस होते हैं, ये हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो एरिक्सन साइकिल जो होती है कार्नॉट का मॉडिफिकेशन है। कार्नॉट में कितने प्रोसेस हैं बेटा? कार्नॉट में चार प्रोसेस हैं, दो रिवर्सिबल आइसोथर्मल और दो रिवर्सिबल एडियाबैटिक। तो दोनों रिवर्सिबल एडियाबैटिक को हटा दो, ध्यान से सुनो, कार्नॉट से दोनों एडियाबैटिक को लात मार के बाहर निकालो, उसके जगह दो कांस्टेंट प्रेशर डाल दो। सो दो कांस्टेंट प्रेशर डाल दिया एडियाबैटिक की जगह, तो बन गया एरिक्सन साइकिल। क्या बन गया? Ericsson cycle. सो दो isothermal process, isothermal compression, isothermal expansion और constant pressure heat addition, constant pressure heat rejection, बन गया बेटा हमारी एरिक्सन साइकिल, ठीक है ना। इसका टीएस डायग्राम हो जाएगा। ऐसे ही अब आपकी स्टर्लिंग साइकिल, तो अब उसी कार्नॉट में से दो आइसोथर्मल और दो आइसेंट्रोपिक, दोनों आइसेंट्रोपिक को हटाइए और दो कांस्टेंट वॉल्यूम को लाइए, तो बन जाएगी स्टर्लिंग साइकिल। क्या बन जाएगी? स्टर्लिंग साइकिल। दो आइसोथर्मल कंप्रेशन और एक एक्सपेंशन, बाकी कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट एडिशन और कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट का रिजेक्शन, क्या बन जाएगी बेटा? स्टर्लिंग साइकिल बन जाएगी।
ठीक है बच्चे, गुड। अब लेनॉयर साइकिल बेटा क्या होती है? अच्छा, ये दोनों जो साइकिल है बेटा वो किसके मॉडिफिकेशन है? कार्नॉट के, यानी कि कार्नॉट से आइसेंट्रोपिक को हटा के कांस्टेंट प्रेशर लगाया गया तो एरिक्शन बन गई, और कांस्टेंट वॉल्यूम लगाया गया तो स्टर्लिंग बन गई, ठीक है ना। अब यहां पर लेनॉयर साइकिल आती है बेटा, ये पल्स जेट इंजन के लिए आइडियल साइकिल होती है। किसके? पल्स जेट इंजन के लिए आइडियल साइकिल होती है, यानी कि जितने भी पल्स जेट इंजन होते हैं उनकी आइडियल साइकिल यही होती है, जिसमें तीन प्रोसेस हैं। कांस्टेंट वॉल्यूम पे देखिए हीट एडिशन किस पे हो रहा है बेटा? कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट का एडिशन हो रहा है, और कांस्टेंट प्रेशर है, क्या ये? कांस्टेंट प्रेशर पे हीट का रिजेक्शन। सो कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट का एडिशन, फिर आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन, आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन हो गया, इसके बाद कांस्टेंट प्रेशर पर क्या हो गया? हीट का रिजेक्शन हो गया। कांस्टेंट प्रेशर पर क्या हो गया बेटा? हीट का रिजेक्शन हो गया, ठीक है ना। अब सॉरी, हाँ, तो कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट का एडिशन हो गया, उसके बाद आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन और कांस्टेंट प्रेशर पर हीट का रिजेक्शन हो गया, और ये हो गई इसकी टीएस डायग्राम। टीएस डायग्राम भी आप बना सकते हैं। कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस को हम कैसे दिखाते हैं? ऐसा हाइपरबोलिक दिखाते हैं, और चूंकि हीट एडिशन करें तो टेम्परेचर एंट्रोपी दोनों बढ़ेगी। इसके बाद आइसेंट्रोपिक मतलब एंट्रोपी कांस्टेंट, टेम्परेचर ड्रॉप क्योंकि एक्सपेंशन है तो नीचे आएंगे। थ्री से फोर बेटा क्या है? हीट रिजेक्शन कांस्टेंट प्रेशर पर, तो अगेन ऐसे बनाएंगे, ठीक है ना, अगेन ऐसे बनाएंगे और एंट्रोपी और प्रेशर टेम्परेचर दोनों घटाते हुए बनाएंगे। एक चीज और हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा, देखिए कांस्टेंट प्रेशर का जो स्लोप है वो कम है और कांस्टेंट वॉल्यूम का स्लोप जो है वो ज्यादा है। ये मैंने आपको थर्मोडायनेमिक्स में बताया था। कांस्टेंट प्रेशर का स्लोप क्या होता है? JEE exam prep sir please यार, क्या कर रहे हो ये? हम्म, क्या कर रहे हो ये? आपने अपना नाम भी रखा है exam prep, Aman Rizwan ji please क्या कर रहे हैं आप ये? Why are you like continuously sending the spams? पता चल गया, ठीक है, आपने लिखा लेनॉयर में तीन प्रोसेस होते हैं, I know that यार, पता है कि आपको पता है, सबको पता है, सबको दिख गया कि how acumen you are, your literacy and your acumency here, like सबको दिख रहा है ना कि आप कितने एक्यूमेंट हैं। I know कि आप बहुत ब्रिलियंट हैं, बट प्लीज डियर स्पैम मत करिए प्लीज, ठीक है बेटा। क्या आ जाएगा <coughs> उसके बाद आ जाएगा बेटा एटकिंसन साइकिल। अब जो एटकिंसन साइकिल है ये भी एक IC Engine की साइकिल है जिसको टोयोटो ने अपने मॉडल में यूज किया था। जो टोयोटो की कार है उसने अपने मॉडल में इसको यूज किया था। किसको यूज किया था? एटकिंसन साइकिल को। बट इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आई। प्रॉब्लम्स क्या आई अभी आपको बताता हूं। एटकिंसन साइकिल बेटा क्या होती है, ध्यान से देखिएगा। एटकिंसन साइकिल में देखिए वन से टू क्या है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, फिर टू से थ्री, थ्री कांस्टेंट वॉल्यूम का हीट एडिशन है, उसके बाद फिर एक्सपेंशन है आइसेंट्रोपिक। अब जरा देखिए ध्यान से, यहां पर जो एक्सपेंशन रेशियो है वो कंप्रेशन रेशियो से ज्यादा है, एक्सपेंशन रेशियो कंप्रेशन रेशियो से ज्यादा है, तो इसकी थर्मल एफिशिएंसी भी ज्यादा होनी चाहिए थी। लेकिन प्रॉब्लम कहां आई? प्रॉब्लम आई हीट रिजेक्शन में। जब हीट रिजेक्शन कांस्टेंट वॉल्यूम पे होता है और जब हीट रिजेक्शन कांस्टेंट प्रेशर पर होता है, देखो अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट रिजेक्शन हुआ होता, मतलब ऐसा होता, अगर आपको कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट रिजेक्शन मिलता तो इसके नीचे का एरिया बहुत कम मिलता, लेकिन कांस्टेंट प्रेशर पर हीट रिजेक्शन हो रहा है तो आपको हीट रिजेक्शन बहुत ज्यादा मिल रहा है। इस वजह से थर्मल एफिशिएंसी कंपनसेट हो जाती है। एक्सपेंशन की वजह से जो बढ़ी वो हीट रिजेक्शन की वजह से बैलेंस हो गई। तो एरिक्सन साइकिल इसे हम बोलते हैं। और ये प्रैक्टिकल साइकिल ये भी नहीं है, अगेन सेम प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम बेटा सेम है। क्या है, अगेन आप आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन यहाँ पर कर, देखिए आप कांस्टेंट प्रेशर पर आप हीट रिजेक्शन कर रहे हैं तो इसमें हीट रिजेक्शन बहुत ज़्यादा होगा तो थर्मल एफिशिएंसी घट सकती है। इस वजह से ये साइकिल भी इतनी प्रैक्टिकल नहीं हो पाई, एटकिंसन। उसके बाद आई मिलर साइकिल। मिलर साइकिल बेटा होती है बिल्कुल डुअल का उल्टा। क्या होती है, मिलर साइकिल बिल्कुल डुअल साइकिल का उल्टा होती है। डुअल साइकिल में दो बार हीट एडिशन होता है, यहां पर दो बार हीट रिजेक्शन होता है। वन से टू आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन है, फिर कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट एडिशन है, फिर एक्सपेंशन है, फिर यहां पर four to five constant volume heat rejection है and again constant pressure heat rejection है। अगेन बेटा आप सेम क्वेश्चन फिर से पूछ सकते हैं कि सर क्या हम उल्टा कर सकते हैं? उल्टा आप नहीं कर सकते। यानी कि अगर आप बोलें कि सर मैं पहला heat heat rejection constant pressure पर कर दूं और दूसरा कांस्टेंट वॉल्यूम पर कर दूं, क्या आप कर सकते हैं? नहीं। अगेन फिर से एरिया का लॉस हो जाएगा। और फिर से दूसरा रीजन भी फिर से वही है कि पिस्टन को कहीं बीच में रुकना पड़ेगा जो कि पॉसिबल नहीं है। तो सेम एक्सप्लेनेशन यहां भी है, आप इसको भी यूज, आ, मतलब देख सकते हैं, सेम थ्योरी यहां पर भी है। बस वहां पर हीट एडिशन दो बार और यहां पर हीट रिजेक्शन दो बार, सेम प्रोसेस में। ठीक है, आइए ओके। फोर स्ट्रोक इंजन बेटा देखिए दो तरह के होते हैं, एक होते हैं पेट्रोल, एक होते हैं डीजल इंजन। पेट्रोल इंजन में बात करेंगे कार्बोरेटर होता है, स्पार्क प्लग होता है, वॉल्व्स होते हैं। ठीक है, यहां पर बेटा क्या यूज कर रहे हैं? हाँ, मिलर भी बेटा IC Engine की ही साइकिल है, बट उसमें यूज अब नहीं हो पाती क्योंकि फिर से वो प्रैक्टिकल नहीं है। मतलब कांस्टेंट वॉल्यूम का हीट रिजेक्शन आप कर रहे हैं, फिर कांस्टेंट प्रेशर पर भी कर रहे हैं, तो कांस्टेंट प्रेशर का जो आप हीट रिजेक्शन कर रहे हैं ना, उसके नीचे का एरिया ज्यादा हो रहा है, यानी कि अगेन हीट रिजेक्शन बहुत ज्यादा बढ़ रहा है और thermal efficiency one minus heat rejection upon heat supply, तो फिर से थर्मल एफिशिएंसी घट जाती है। तो ये सब साइकिल अब इतनी ज्यादा यूज नहीं हो रही है, इसीलिए IC Engine की सबसे बेस्ट साइकिल, इसीलिए हम क्या पढ़ते हैं, ऑटो, डीजल और डुअल। ठीक है, तो फोर स्ट्रोक इंजन बेटा क्या होता है, पेट्रोल और डीजल होता है। पेट्रोल में कार्बोरेटर होता है, स्पार्क प्लग होता है, वॉल्व होते हैं। डीजल में कार्बोरेटर नहीं होता, स्पार्क प्लग नहीं होता, इंजेक्टर होता है, वॉल्व होते हैं। ध्यान रखिएगा। आप मेरे से बेटा इतने लोग देख रहे हैं, हो सकता है अगर कहीं मुझसे कोई चीज़ गलत टाइप हो गई हो तो आप मुझे एक बार बता देना। अगर आपके नज़र में आपको कोई ऐसा लगे कि कुछ चीज़ गलत टाइप हो गई है, मे बी टाइपिंग करते वक्त गलत हो गया हो, एक आध चीज़ें हो सकता है। वैसे मैंने पूरा ध्यान दिया है कि हंड्रेड परसेंट इसमें कहीं गलती नहीं मिलेगी आपको, बट अगर एक आध वर्ड कहीं गलत दिख गए या आपको कहीं लग गया, जैसे मान लीजिए कहीं लिखा है कि डीजल में स्पार्क प्लग है, मान लो कहीं ऐसा दिख गया, तो आप मुझे एक बार बता देना। ठीक है बेटा, गुड। तो टू स्ट्रोक इंजन क्या होता है? टू स्ट्रोक इंजन पूरा इसके बारे में मैंने आपको डिटेल बताया कि इसमें लाइक एक साइकिल में आपको एक बार पावर मिलती है, फलाना डैम का सब होता है। तो टू स्ट्रोक इंजन क्या होता है बेटा, इसमें भी पेट्रोल और डीजल होते हैं। पेट्रोल में फिर again carburettor yes, spark plug yes and valve yes. यहाँ पर भी कार्बोरेटर नो, क्योंकि डीजल है तो कार्बोरेटर नहीं है, स्पार्क प्लग नहीं है, इंजेक्टर है और वॉल्व नहीं है। वॉल्व नहीं है तो क्या है, पोर्ट है। अब वॉल्व नहीं है बेटा तो क्या है, पोर्ट है। और वॉल्व और पोर्ट के बीच का डिफरेंस क्या है, what is the difference between valve and port? Valve and port के बीच का बेटा जो डिफरेंस है वो ये है कि वॉल्व जो होता है, काम तो दोनों सेम ही कर रहे हैं, काम तो दोनों का सेम ही है भाई, दोनों का काम इंटेक और एग्जॉस्ट का है। तो डिफरेंस क्या है, वॉल्व जो होता है वो कैम शाफ्ट से चलता है। Valve is operated by the cam shaft mechanism. Valve को ओपन और क्लोज करने का काम कैम शाफ्ट करती है, जो कि क्रैंक शाफ्ट से पावर लेती है। क्रैंक शाफ्ट से पावर लेती है कैम शाफ्ट और उस वो ऑपरेट करती है आ, बहुत रॉकर आर्म टैपेट के थ्रू किसको, इनलेट और एग्जिट वॉल्व को। तो वॉल्व ऑपरेट होते हैं कैम शाफ्ट से, लेकिन जो पोर्ट्स होते हैं, पोर्ट्स किसकी वजह से होते हैं, पिस्टन के मूवमेंट से। पिस्टन के movement, ports are covered and uncovered, means ports are closed and unclosed by the movement of the piston. Ports जो होते हैं बेटा वो पिस्टन के मूवमेंट से कवर और अनकवर होते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर मैंने वो भी लिखा है। अब देखिए यहां पर आपका टू स्ट्रोक इंजन और फोर स्ट्रोक इंजन का बहुत important, very very important, each and every slide of this PDF is going to be very very important, ठीक है बेटा। तो पैरामीटर में कुछ टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक को दिखा रहा हूं, आप यहां पर देख लीजिएगा। अगर आपको कोई पॉइंट लगे कि गलत है या आपको कोई पॉइंट लगे कि डिस्कशन वाला है तो आप उसे बोल सकते हैं। तो नंबर ऑफ पावर साइकिल्स बेटा कितनी होती है, देखिए टू स्ट्रोक में once in every revolution of crankshaft, power cycle कितनी मिलेगी आपको, हर रिवॉल्यूशन में एक बार पावर आपको मिलेगा, ठीक है। <coughs> फोर स्ट्रोक में हर once in two revolution of crankshaft, two revolution of crankshaft, crankshaft के दो रिवॉल्यूशन में आपको एक बार पावर मिलेगी, number of power cycle. Again thermal efficiency बेटा टू स्ट्रोक की कम होती है और फोर स्ट्रोक की ज्यादा होती है। इसके दो रीजन हैं। देखिए बेटा इसके दो रीजंस हैं। पहला रीजन क्या है, पैराफिन्स जो होते हैं बेटा ये टाइप्स ऑफ फ्यूल में आएगा आपका, ठीक है ना। पैराफिन्स, ओलेफिन्स ये जो आएंगे आपके किसमें आएंगे, टाइप्स ऑफ फ्यूल्स में। तो यहाँ पर समझिए आपका कि जो टू स्ट्रोक इंजन की एफिशिएंसी फोर स्ट्रोक इंजन से दो वजह से कम होती है। एक तो स्केवेंजिंग की वजह से। स्केवेंजिंग मतलब कि आप पिस्टन पे चाहे कितना भी डिफ्लेक्टर लगा लो, चाहे कितना भी प्रोजेक्टर लगा लो, चाहे कितना भी क्राउनिंग लगा लो, एयर फ्यूल मिक्सचर थोड़ा बहुत बाहर निकल ही जाता है। और एयर फ्यूल मिक्सचर अगर बाहर निकल गया तो इंडिकेटेड पावर कम होगी, और अगर इंडिकेटेड पावर कम तो ब्रेक पावर कम, तो एफिशिएंसी थोड़ी सी कम हो जाती है as compare to four stroke. दूसरा रीजन है लुब्रिकेशन सिस्टम, जिसमें हम मिस्ट लुब्रिकेशन सिस्टम या पेट्रोल लुब्रिकेशन सिस्टम यूज करते हैं। उसमें लुब्रिकेटिंग ऑयल पेट्रोल के साथ मिक्स होकर जलता है, पेट्रोल का कंप्लीट कंबशन होता है, लुब्रिकेटिंग ऑयल का incomplete. Lubricating oil spark plug में जाकर बैठ जाता है इलेक्ट्रोड्स के बीच में, स्पार्किंग प्रॉपर नहीं हो पाती, इस वजह से कंबशन प्रॉपर नहीं हो पाता। और इनकम्प्लीट कंबशन होने की वजह से टू स्ट्रोक इंजन धुआं बहुत देता है। आप कभी देखे होंगे पुरानी सुजुकी मैक्स हंड्रेड राजदूत, ये सब धुआं बहुत देती थी और इनके स्पार्क प्लग को बार बार क्लीन करना पड़ता था, इस वजह से भी इनकी थर्मल एफिशिएंसी कम हो जाती है क्योंकि स्पार्किंग प्रॉपर नहीं हो पाती। आगे ये भी लिखा हुआ है, ठीक है बेटा।
वेरी गुड। अच्छा, मैकेनिकल एफिशिएंसी ज्यादा होती है और यहां पर फोर स्ट्रोक की कम होती है। अब ऐसा क्यों? मैकेनिकल एफिशिएंसी बेटा ज्यादा क्यों है? अब आप बोलेंगे सर ये क्या है, मैकेनिकल एफिशिएंसी ज्यादा बेटा क्यों है? इसका एक ही कारण है, एक ही कारण है। कारण यह है कि हर साइकिल में एक बार पावर और हर दो साइकिल में एक बार पावर। हर साइकिल में आपको एक बार पावर मिल रही है टू स्ट्रोक में, और हर साइकिल, हर दो साइकिल में आपको एक बार पावर मिल रही है फोर स्ट्रोक में। यानी कि अगर फोर स्ट्रोक के कंपैरिजन में टू स्ट्रोक देखें तो जो पावर डेवलपमेंट है वो एज साइकिल के नजरिए से डबल है। क्या बेटा? साइकिल के नजरिए से डबल है, यानी कि पावर साइकिल आपको ज्यादा मिल रही है। इस वजह से पावर ज्यादा मिल रही है, ब्रेक पावर ज्यादा मिल रही है, तो इसकी mechanical efficiency brake upon indicated तो ज्यादा हो जाती है। यही कारण है, ठीक है। वेट छोटा होता है और यहां पर वेट हेवी होता है। <coughs> फ्लाईव्हील की साइज स्मॉलर होती है, क्यों? क्योंकि इसमें यूनिफॉर्म टॉर्क ज्यादा है। अब बेटा इसको मैं फिर से आपको फिर से वही एग्जांपल समझा रहा हूं। एक घर है जिसमें एक इंसान कमा रहा है, यानी कि दो लोग हैं, दो लोग कमा रहे हैं। एक घर है जिसमें चार लोग हैं, सिर्फ एक व्यक्ति कमा रहा है। तो ज्यादा यूनिफॉर्मिटी कहां पर होगी? जहां पर हर बंदा कमा रहा है, भले वो पांच हजार की नौकरी करे, अगर हर बंदा कमा रहा है ज्यादा यूनिफॉर्मिटी वहां पर होगी, ठीक है। तो टू स्ट्रोक में आपको हर साइकिल में एक बार पावर मिल रही है, फोर स्ट्रोक में हर दो साइकिल में आपको एक बार पावर, यानी कि यूं समझिए कि दो स्ट्रोक हो रहे हैं और दोनों स्ट्रोक में आपको एक बार पावर मिल रही है। वहां पर चार स्ट्रोक हो रहे हैं और चारों स्ट्रोक में से एक बार पावर मिल रही है, बाकी तीनों स्ट्रोक नेगेटिव स्ट्रोक हैं। तीनों स्ट्रोक क्या है? नेगेटिव स्ट्रोक, जो एनर्जी खाएंगे। तो फैमिली की कंडीशन टू स्ट्रोक वाले में ज्यादा बेहतर है, तो इसको बाहर का सपोर्ट कम चाहिए, तो फ्लाईव्हील छोटा चाहिए, ठीक है। और इसको फ्लाईव्हील बेटा क्या चाहिए? बड़ा चाहिए, क्योंकि इसमें यूनिफॉर्म टॉर्क ज्यादा नहीं है। हाँ ठीक है। एंड इनटेक और एग्जॉस्ट, इनटेक और एग्जॉस्ट की बात करें, for intake and exhaust ports, intake और एग्जॉस्ट के लिए क्या होते हैं बेटा? इसमें पोर्ट होते हैं जो कि कवर्ड और अनकवर्ड होते हैं, किससे? पिस्टन के मूवमेंट से। इंटेक और एग्जॉस्ट के लिए इसमें वॉल्व होते हैं जो कि कैम शाफ्ट से ऑपरेटेड होते हैं। लुब्रिकेशन रिक्वायर्ड ज्यादा होता है, लुब्रिकेशन रिक्वायर्ड लेस होता है। लुब्रिकेशन रिक्वायर्ड ज्यादा होता है, इसका कारण क्या है? इसका सबसे बड़ा कारण है mist lubrication system. Mist lubrication system होता है जो, उसमें जब आप पेट्रोल में लुब्रिकेटिंग ऑयल को मिलाकर डालते हैं तो लुब्रिकेटिंग ऑयल को आप चाहे कितना भी अच्छी विस्कोसिटी का ले लीजिए, चाहे कितना भी कम वोलेटाइल ले लीजिए, चाहे कितना भी लो पोर पॉइंट ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, इवेपोरेट तो उसे होना ही होना है इतने टेम्परेचर पर। तो लुब्रिकेटिंग ऑयल थोड़ा सा इवेपोरेट होकर बाहर निकल जाता है, क्योंकि इतना हाई टेम्परेचर है, आप कितनी भी अच्छी क्वालिटी का ले लो, इवेपोरेट थोड़ा बहुत हो ही जाएगा, और इसकी वजह से अंदर लुब्रिकेटिंग ऑयल की कमी हो जाती है। और इसीलिए हम इसमें ज़्यादा लुब्रिकेटिंग ऑयल प्रोवाइड करते हैं, तो इसका लुब्रिकेशन बहुत ज़्यादा आपको करना पड़ता है, और इसीलिए मिस्ट लुब्रिकेशन सिस्टम हम प्रेफर नहीं करते। बहुत पुराना सिस्टम है जो टू स्ट्रोक में यूज होता था।
इसमें बेटा कम होता है क्योंकि इसमें हम ऐसा कुछ करते नहीं, लुब्रिकेटिंग ऑयल अलग और पेट्रोल अलग। पावर डेवलप्ड इसमें ज्यादा होता है, इसमें कम होता है। लुब्रिकेशन सिस्टम बेटा हम इसमें मिस्ट यूज करते हैं या पेट्रोयल आप इसे बोल सकते हैं। दिस इज नॉट पेट्रोल, ये पेट्रोल नहीं है बेटा, ये दिस इज कॉल्ड पेट्रोयल। क्या है? पेट्रोयल लुब्रिकेशन सिस्टम, यानी कि petrol plus oil, petrol plus oil इसे बोलते हैं। हाँ बेटा, टू स्ट्रोक में पॉल्यूशन भी ज्यादा होगा, बहुत बढ़िया। टू स्ट्रोक में आपका पॉल्यूशन ज्यादा होगा क्योंकि धुआं भी ज्यादा निकलेगा, बहुत बढ़िया रोहित, आपने बहुत अच्छा पॉइंट याद दिलाया। सो टू स्ट्रोक बेटा आप लिख सकते हैं, यहाँ पे पॉल्यूशन भी आप लिख सकते हैं। पॉल्यूशन जो होगा, पॉल्यूशन वो कहीं ना कहीं ज्यादा कहां पर होगा, मोर यहां पर होगा। आप लिख लीजिएगा नीचे पॉइंट, और लेस कहां होगा, नीचे होगा। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसमें धुआं बहुत ज्यादा निकलेगा, पहले ही बता दिया था मैंने आपको। अच्छा, इसका बेटा क्या यूज करते हैं, इसमें हम प्रेशर या फोर्स फीड सिस्टम यूज करते हैं। सबसे ज्यादा कॉमन सिस्टम, सबसे ज्यादा कॉमन सिस्टम ऑटोमोबाइल की कूलिंग के लिए क्या करते हैं, प्रेशर या प्रेशर या force feed system, force feed system या प्रेशर फीड सिस्टम, दोनों का नाम एक ही है और वो हम सबसे ज्यादा यूज करते हैं। हाँ तो वही तो मैं बोल रहा हूं बेटा कि टॉर्क ज्यादा यूनिफॉर्म टू स्ट्रोक में होगा, वही तो लिखा हूं मैं भी, टॉर्क ज्यादा यूनिफॉर्म टू स्ट्रोक में होगा, वही तो मैं भी लिखा हूं। मैं, मैं क्या लिखा हूं अभिनव जी, मैं भी तो वही लिखा हूं, ठीक है। चलिए <coughs> ओके, अब, अब यहाँ, यहाँ पे बेटा बात कर लेते हैं किसकी, difference between petrol and diesel engine. किसकी बात करते हैं, डीजल और पेट्रोल इंजन के डिफरेंस की बात कर लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो जितने पैरामीटर्स मुझे याद आए, जितने भी एग्जाम में आपके पूछे गए हैं पहले, वो मैं यहाँ पर थोड़ा लिख देता हूँ, ठीक है। अब जरा ध्यान समझिए, टॉर्क ज्यादा कम की बात नहीं हो रही बेटा, टॉर्क ज्यादा यूनिफॉर्म है, मतलब फ्लक्चुएशन कम है, फ्लक्चुएशन कम है, फ्लक्चुएशन कम है, ये मैं कह रहा हूं। स्टैंडर्ड फ्यूल देखिए बेटा, डीजल के लिए जो होता है वो होता है आपका डीजल इंजन के लिए डीजल होता है, जिसका self ignition temperature S I T, self ignition temperature 180 से 210 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है। पेट्रोल का होता है, पेट्रोल इंजन बेटा देखो यहाँ गलत लिख दिया गया है, यहाँ पर क्या आ जाएगा, पेट्रोल आ जाएगा, प्लीज इसको करेक्ट कर लीजिएगा। पेट्रोल इंजन में स्टैंडर्ड फ्यूल क्या होता है बेटा, पेट्रोल होता है जिसका एस I T दो सौ सैंतालीस से 280 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है ना, दो सौ सैंतालीस से 280 डिग्री सेल्सियस होता है। थर्मल एफिशिएंसी अगर हम बात करें तो ज्यादा होती है किसकी, डीजल की, क्योंकि कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होता है। थर्मल एफिशिएंसी लेस होती है क्योंकि कंप्रेशन रेशियो कम होता है। अब कंप्रेशन रेशियो उसमें हायर होता है 15 से 22 प्लस यहां पर मैं लिख दिया हूं 25 24 तक भी हो सकता है। कई किताबों में आप देखेंगे, अगर आप आर के जैन में देखेंगे, कई क्वेश्चन में आपको 25 तक भी लिखा हुआ है, और कई क्वेश्चन भी इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी ऐसे पूछे गए हैं जिनमें डीजल साइकिल का कंप्रेशन रेशियो 24 भी दिया गया है, ठीक है बेटा, समझिए। तो यहां पर आज बेटा फिर से मैं बोल रहा हूं, मैं टॉर्क यूनिफॉर्म की बात कर रहा हूं, अंदर वेरिएशन कितना होगा मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो यहां पर क्या आ जाएगा बेटा, 15 से 22 या इवन हायर 23 24 भी हो सकता है, लोअर होता है 6 से 10 तक, ठीक है। अब वेट इसका बेटा क्या होता है, डीजल का ज्यादा होता है क्योंकि कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होता है, इसका वेट लाइटर होता है क्योंकि कंप्रेशन रेशियो कम होता है।
स्पार्क प्लग इसमें एब्सेंट होता है डीजल में, और इसमें जो स्पार्क प्लग होता है बेटा वो क्या होता है, प्रेजेंट होता है। स्पार्क प्लग एब्सेंट होता है, स्पार्क प्लग इसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। During suction only air enter, diesel engine में सक्शन के दौरान सिर्फ एयर एंटर करती है, लेकिन पेट्रोल इंजन में एयर प्लस पेट्रोल दोनों एंटर करते हैं। फ्लाईव्हील बिगर चाहिए, क्यों? क्योंकि डीजल जो है वो लो स्पीड रनिंग इंजन है। फ्लाईव्हील का energy absorption capacity half I omega square, omega ज्यादा, ओमेगा अगर ज्यादा है तो आप इनर्शिया कम कर सकते हैं, अगर ओमेगा ज्यादा इनर्शिया आप कम कर सकते हैं, आई की वैल्यू कम कर सकते हैं अगर ओमेगा ज्यादा है, या अगर ओमेगा कम है तो आप आई की वैल्यू बढ़ा दीजिए, एनर्जी सेम रहेगी। तो हाई स्पीड जो रनिंग इंजन होते हैं उनकी फ्लाईव्हील छोटी होती है, जो लो स्पीड रनिंग इंजन होते हैं उनकी फ्लाईव्हील हाई होती है, ठीक है। तो आपके यहाँ आ जाएगा फ्लाईव्हील बिगर हो जाएगा और इसमें फ्लाईव्हील बेटा स्मॉलर हो जाएगा। एप्लीकेशन क्या आता है, हेवी ड्यूटी में होता है इसका, इसका लाइट ड्यूटी में होता है, और सूटेबल किसके लिए होता है, लो स्पीड और हाई लोड, और ये लो लोड और हाई स्पीड। हाँ बेटा सॉलिड इंजेक्शन लिक्विड इंजेक्शन वो सब देखेंगे अभी, अभी टेंशन मत लो, बाद में देखेंगे अभी, ठीक है। <coughs> चलो गुड। तो यहां पर बेटा आप आते हैं परफॉर्मेंस ऑफ IC Engine पर। I don't think कि अब कोई टॉपिक बचा डीजल और पेट्रोल इंजन के कंपैरिजन में, मतलब आप समझिए कि हम यहां पर पूरा रिसर्च नहीं कर रहे हैं, हम रिवाइज कर रहे हैं SSC je के मद्देनजर, ठीक है, वेरी गुड। ओके सो बेटा परफॉर्मेंस ऑफ IC Engine की बात करते हैं। जब भी हम IC Engine के परफॉर्मेंस की बात करते हैं, परफॉर्मेंस ऑफ IC Engine, अब ये जो टॉपिक है इसमें हम पढ़ेंगे परफॉर्मेंस एंड टेस्टिंग। क्या? Performance and testing of IC engine पढ़ेंगे। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पूरे IC Engine में, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इसी को मार्क करूंगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जो भी आपके डाउट्स होंगे मैं आपको भी बता दूंगा। जैसे आज तक बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, मैं आपको बता दूं, मैं आपको लिख के दे दूं, बहुत सारे बच्चे हैं उनको वो कहीं से पढ़े हों, वो कहीं से पढ़े हों, किसी किताब से पढ़े हों, वो कहीं से पढ़े हों, विलियम्स लाइन टेस्ट बच्चों को समझ ही नहीं आता कि होता कैसे है। मोर्स चलो समझ लेते हैं, मोटरिंग भी समझ लेते हैं, विलियम्स लाइन समझ ही नहीं आता कि होता कैसे है, क्या क्यों इसे एक्स्ट्रापोलेशन बोलते हैं समझ नहीं आता, ठीक है। मैं आपको समझा दूंगा कैसे होता है। तो बेटा परफॉर्मेंस ऑफ IC Engine का मतलब होता है जब भी हम परफॉर्मेंस ऑफ IC Engine निकालते हैं तो IC Engine की परफॉर्मेंस हम पढ़ते हैं, फिर उसकी टेस्टिंग पढ़ते हैं, पहले परफॉर्मेंस फिर टेस्टिंग, ठीक है। परफॉर्मेंस बेटा क्या होता है, और आज के बाद आपको विलियम्स लाइन टेस्ट कभी नहीं भूलेगा, आप देख लेना, एक मिनट में बताऊंगा, एक मिनट में। परफॉर्मेंस बेटा क्या होता है आपका, IC Engine की परफॉर्मेंस मतलब ऐसे पैरामीटर्स, ऐसे स्टैंडर्ड्स, ऐसे पैरामीटर जो IC Engine की परफॉर्मेंस को बताते हैं, उसको बोलते हैं परफॉर्मेंस पैरामीटर। परफॉर्मेंस पैरामीटर आप किससे, IC Engine की परफॉर्मेंस आप किससे बता सकते हैं, पावर से। दो इंजन है जिसकी पावर ज्यादा है वो ज्यादा एफिशिएंट है, वो ज्यादा परफॉर्म कर रहा है। दो इंजन है जिसका, जिसकी एफिशिएंसी ज्यादा है वो ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर रहा है। जिसका फ्यूल कंजम्पशन कम है फॉर द सेम पावर वो ज्यादा पर, अच्छा परफॉर्म कर रहा है। यानी कि परफॉर्मेंस का मतलब होता है बेटा हाँ बेटा, single cylinder diesel engine at a fixed speed वो तो है, काम कैसे करता है, वर्किंग क्या है, फंक्शन क्या है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। अभी मैं पांच मिनट में वहां पहुंच रहा हूं, ठीक है। तो परफॉर्मेंस का मतलब बेटा क्या होता है कि पावर निकालना, एफिशिएंसी निकालना और फ्यूल का कंजम्पशन निकालना। तीन तरह के पावर हम निकालते हैं, इंडिकेटेड, ब्रेक और frictional power. Indicated power, brake power और फ्रिक्शनल पावर। इंडिकेटेड पावर कौन सा होता है? जो पिस्टन के इनपुट पर है। ब्रेक पावर वो होता है जो क्रैंक शाफ्ट के आउटपुट पर है, लेकिन यूजफुल पावर। आप सोचिए कि आप क्रैंक शाफ्ट से जब आप पिस्टन के अंदर जब फ्यूल हमारा जल रहा है तो फ्यूल की केमिकल एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। अब उस हीट एनर्जी में से कुछ लॉस भी हो रहे हैं, कुछ कंडक्शन में चला गया, कुछ कन्वेक्शन में चला गया, कुछ कूलिंग वाटर को चला गया, तो सारे लॉसेस को निकाल दीजिए। अब जो बचा वो इंडिकेटेड पावर है, जो पिस्टन को एक्चुअली पुश कर रहा है। वो पावर फ्यूल के जलने के बाद वो पार्ट ऑफ एनर्जी जो पिस्टन को एक्चुअली पुश कर रही है वो है इंडिकेटेड पावर। आप इमेजिन करिए बेटा कि ये एक कंबशन चैम्बर है, यहां पर हमारा फ्यूल जला जिसकी केमिकल एनर्जी हीट एनर्जी में रिलीज हुई, तो फ्यूल के कंबशन चैम्बर से क्या कन्वेक्शन नहीं होगा, क्या रेडिएशन नहीं होगा, क्या कूलिंग वाटर को हीट नहीं जाएगी? सब होगा। रेडिएशन तो हाई टेम्परेचर पर डोमिनेट करता है। आप कितना भी नॉन कंडक्टिंग पिस्टन सिलेंडर वगैरह जो भी चाहे ले लें, लेकिन लॉस तब भी होगा। तो मान लीजिए अगर 100 किलो जूल की एनर्जी रिलीज हुई और उसमें से 10 किलो जूल का लॉस हो गया कन्वेक्शन, कंडक्शन, रेडिएशन फलाना ढिमका में, या कूलिंग वाटर को, कूलिंग एयर को, बचा 90। अब वो 90 एक्चुअली पिस्टन को पुश कर रहा है, वो होता है इंडिकेटेड पावर। अब यहां से पिस्टन पिस्टन सिलेंडर के बीच में लॉसेज हुए, क्रैंक शाफ्ट तक पावर आई, फ्रिक्शनल लॉस हुए, क्रैंक शाफ्ट तक पावर आई। उसके बाद उसी क्रैंक शाफ्ट से, अब आप देखो क्रैंक शाफ्ट बेटा मान लो समझो ये है, क्रैंक शाफ्ट पे पावर आ गई है कितनी, मान लीजिए 100 थी और 90 थी एक्चुअल में, यहां पर आ गई मान लीजिए 60, कितनी आ गई 60, यहां पर पहुंच गई, बीच में लॉस हो गया फ्रिक्शन में 30 का। इस 60 की पावर से आपको क्या क्या चलाना है, आपको कूलिंग सिस्टम, लुब्रिकेशन सिस्टम, अलग अलग लुब्रिकेशन सिस्टम अभी आगे देखेंगे, आपको कूलिंग सिस्टम, लुब्रिकेशन सिस्टम चलाना है, कहीं आप एयर कंडीशनर चला रहे हैं, कहीं आपका वाइपर चला रहे हैं, कहीं वाइपर का पानी चला रहे हैं कांच वाला, कहीं आप इग्निशन सिस्टम चला रहे हैं। ये सब ऑक्सिलरीज होती हैं। क्या होती हैं? ऑक्सिलरीज, यानी कि एक्सेसरीज। इन सब का पावर माइनस कर दो, जो जो कैम शाफ्ट भी चल रही है, जो वॉल्व को ऑपरेट कर रही है, इन सुपर चार्जर भी चल रहा है, इन सब का पावर माइनस कर दो। अब जो एग्जैक्ट पावर बची, अब जो एग्जैक्ट पावर बची 60 में से मान लीजिए 35 मैंने और निकाल दिया, अब बचा 25, that 25 is brake power. So it is not the power which is at the output of the crankshaft, instead it is the useful power at the crankshaft output.
ये वो पावर नहीं है जो क्रैंकशाफ्ट के आउटपुट पर है, वो पावर है जिसको हम यूज कर पा रहे हैं, वो पावर है जिसको हम यूज कर पा रहे हैं, वो पावर है। कभी-कभी आप देखेंगे, आप बहुत सारे ऐप होते हैं, वो बोलते हैं कि हमारे यहाँ तुम गेम खेलो और आपको कॉइन्स मिलते हैं, कॉइन्स मिलते हैं। जैसे आपके अकाउंट में 10 कॉइन हैं या 10, अ, पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट आपके अकाउंट में 10 हैं, बट क्या वो यूजफुल हैं फिलहाल के लिए? अभी यूजफुल नहीं है, तो क्या आप उसको खर्च कर पाएंगे? उसकी एक लिमिट है ना कि 300 पहुंच जाओगे, 400 पहुंच जाएंगे, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। तो हम आपको ये देंगे, गिफ्ट देंगे, फलाना ढिमका। तो जब तक 10 आपके 10 स्टार हैं, 10 पॉइंट है, क्या आप उसको यूज कर पाएंगे? नहीं, वो देखने के लिए अच्छी है, यूजफुल नहीं है, तो वो यूजफुल पावर नहीं है। ठीक है बेटा। तो, आ, पावर में 3 पावर, इंडिकेटेड, ब्रेक और फ्रिक्शनल। बाकी एफिशिएंसी में mechanical efficiency, volumetric, relative, indicated thermal, brake thermal efficiency, 5 efficiency पढ़ेंगे। और फ्यूल कंजम्पशन में दो तरह का फ्यूल कंजम्पशन, इंडिकेटेड और brake specific. Indicated specific fuel consumption, brake specific fuel consumption. Okay, so बेटा इंडिकेटेड पावर क्या होती है? इंडिकेटेड पावर वो होती है जो पिस्टन के इनपुट पर एक्चुअली है, जो पिस्टन को पुश करने के लिए, वो पावर जो पिस्टन को एक्चुअली पुश कर रही है उसे बोलते हैं इंडिकेटेड पावर। किससे निकालते हैं बेटा? इंडिकेटर डायग्राम से निकालते हैं। इंडिकेटर डायग्राम का मतलब पीवी डायग्राम। पीवी डायग्राम को हम इंडिकेटर, इंडिकेटर डायग्राम भी बोलते हैं। तो इसको हम इंडिकेटर के डायग्राम से निकालते हैं, यानी कि पीवी डायग्राम से निकालते हैं। ठीक है, अब समझिए, अब इंडिकेटेड पावर बेटा क्या होती है, ध्यान से समझिए। इंडिकेटेड पावर होती है mean effective pressure into swept volume, mean effective pressure into swept volume into number of cylinders into n, small n, small n, small n, small n क्या है? Number of power cycles, number of power cycles, number of power cycles. अगर ये फोर स्ट्रोक इंजन है तो एन, स्मॉल एन की वैल्यू हो जाती है कैपिटल एन बाई टू, क्योंकि नंबर ऑफ पावर साइकिल आपको आरपीएम का आधा मिलेगा अगर ये फोर स्ट्रोक इंजन। बेटा ये फॉर्मूला बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से। Mean effective pressure into swept volume into number of cylinder. देखो जब भी आप वर्क डन लिखते हो, आप क्या लिखते हो बेटा? Mean effective pressure into swept volume, लेकिन वो कितने सिलेंडर का है? एक सिलेंडर का। वर्क डन किसका है? एक सिलेंडर का। अगर नंबर ऑफ सिलेंडर्स के हैं, के हैं तो आप के से मल्टीप्लाई करेंगे, करेंगे। अब into number of power cycle कितनी होगी? पावर साइकिल कितनी होगी फोर स्ट्रोक इंजन में? अगर ये स्मॉल एन है, number of power cycle, number of power cycle, ठीक। अब अगर ये स्मॉल एन है बेटा, number of power, number of power strokes per cycle, या आप नंबर ऑफ पावर साइकिल आप इसे बोल सकते हैं। सो क्या आ जाएगा? स्मॉल एन आ जाएगा capital N by two four stroke के लिए, क्योंकि आरपीएम का आधा, अगर 1000 आरपीएम पे चल रहा है तो नंबर ऑफ पावर स्ट्रोक कितने होंगे, नंबर ऑफ पावर साइकिल्स कितनी होंगी? 500। नंबर ऑफ पावर साइकिल कितनी होगी? 500। तो आप एन की वैल्यू क्या लिखेंगे? एन बाई टू, ठीक है।
ठीक है बेटा, गुड। फिर यहां पर N, small n capital N के बराबर हो जाएगा टू स्ट्रोक इंजन के लिए, क्योंकि टू स्ट्रोक इंजन जितने आरपीएम पर चलेगा उतनी ही आप बार आपको पावर मिलेगा। गुड। और एन, कैपिटल एन बेटा यहां पर क्या है, इंजन का आरपीएम है, ठीक है। अगर आपने 60 से डिवाइड कर दिया, क्योंकि कैपिटल एन आरपीएम है रिवॉल्यूशन पर मिनट, और आपको इंडिकेटेड पावर चाहिए, पावर यानी कि वर्क डन पर सेकंड, तो पर सेकंड मिनट से सेकंड जाने के लिए आपको 60 से डिवाइड करना पड़ेगा और तब आप यहां पे आएंगे वॉट में। अगर आपको ये किलो वॉट में चाहिए, ध्यान समझिए, अगर आपको ये किलो वॉट में चाहिए तो आप नीचे भी 1000 से डिवाइड करेंगे। So divide by 1000 if you want this power into kilowatt. Now mean effective pressure बेटा क्या होता है, मीन इफेक्टिव, अब देखिए चूंकि साइकिल हमारी, अब आप एक, एक चीज मैं आपको बता रहा हूं, जब हम ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल या डुअल साइकिल पढ़ते हैं, जैसे ऑटो साइकिल, ये आपने पढ़ा होगा क्लोज सिस्टम का वर्क डन क्या होता है बेटा, क्लोज सिस्टम का वर्क डन क्या होता है, इंटीग्रेशन पीडीवी या वीडीपी, वीडीपी पीडीवी जो भी पढ़ लो। अब मुझे बताओ अगर आप पीडीवी लगा रहे हो तो कौन सा प्रेशर आप ले रहे हो, which pressure you are, uh, like taking. 1 2 compression, 2 से 3 हीट एडिशन, 3 से 4 एक्सपेंशन, 4 से 1 heat rejection. Everywhere the pressure is changing, everywhere the pressure is changing, everywhere the pressure is changing. So can you imagine which pressure you are taking? आप कौन सा प्रेशर ले रहे हैं भाई? 1 पे प्रेशर अलग है, 2 पे अलग है, 3 पे अलग है, 4 पे अलग है। इनफाइनाइट पॉइंट है ड्यूरिंग साइकिल और हर पॉइंट पर मेरे लाल प्रेशर अलग है, क्योंकि ये वेरिएबल फोर्स है। क्या है? वेरिएबल फोर्स है, वेरिएबल फोर्स है, हर पॉइंट पर प्रेशर अलग है। तो इस, इस हिसाब से, इस हिसाब से, यस, इसी हिसाब से हम एक फिक्स प्रेशर हमको लेना पड़ेगा ताकि हम वर्क डन तो निकाल पाए। भाई कौन सा प्रेशर लें वर्क डन निकालने के लिए? तो बेटा हम निकालते हैं वर्क डन, हम एक एवरेज प्रेशर मानते हैं कि पूरे साइकिल में एक एवरेज प्रेशर काम कर रहा है और वो उतना ही वर्क दे रहा है जितना एक्चुअल साइकिल दे रही है। इसी प्रेशर को हम बोलते हैं मीन इफेक्टिव प्रेशर। क्या बोलते हैं बेटा? मीन इफेक्टिव प्रेशर या एवरेज प्रेशर, ठीक है, इसी को हम बोलते हैं average pressure. So mean effective pressure क्या होता है? इमेजिनरी या एवरेज प्रेशर, इमेजिनरी एवरेज और mean pressure acting continuously in the cycle. It when multiplied with swept volume, जब आप स्वेप्ट वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या देता है? Work done per power cycle per cylinder. हम लिख देते हैं ना W D, W equal to P M into V S, वो वर्क क्या है? पर पावर साइकिल, यानी कि per cycle per cylinder, work done per power cycle per cylinder, ठीक है ना। तो आप यहां पर इसको ऐसे लिख सकते हैं, या चलो कोई बात नहीं, आप ये बोल सकते हैं कि वर्क डन, वर्क डन देता है तब भी ठीक है, आप इतना भी जानेंगे, जानेंगे तब भी ठीक है। अब बेटा देखिए ब्रेक पावर क्या होती है, या इसे हम शाफ्ट पावर बोलते हैं। देखिए <coughs> क्वेश्चन में अगर कभी भी लिखा है कि the power developed by an engine, अगर ये वर्ड कहीं लिखा है कि the power developed by an engine, हाँ बेटा, अगर आप मीन इफेक्टिव को किलो में लेंगे तो वो भी किलो वाट में आएगा। यार सुनो ना, मीन इफेक्टिव प्रेशर बेटा अगर आप वॉट में ले, मतलब आप पास्कल में ले रहे हैं मीन इफेक्टिव प्रेशर, तो ये वॉट में आएगा। अगर किलो यहाँ लगा दोगे तो यहाँ भी किलो लग जाएगा, किलो वाट में आ जाएगा, नहीं कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है बेटा। चलिए तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हाँ तो ब्रेक पावर बेटा अगर कभी भी क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि एन इंजन डेवलप्स, तो इंजन क्या डेवलप कर रहा है। अब आप ये कैसे जानेंगे कि ये ब्रेक पावर है कि शाफ्ट पावर है? इंजन डेवलप कर रहा है, आप इंजन के बाहर खड़े हैं, आप इंजन के बाहर खड़े हैं और इंजन डेवलप कर रहा है, आपको क्या दिखाई देगा? शाफ्ट रोटेट हो, होता हुआ दिखाई देगा। इंजन से बाहर आपको शाफ्ट मिलेगा और वो शाफ्ट आपको रोटेट होता हुआ दिखाई देगा, यानी कि शाफ्ट पावर, यानी कि ब्रेक पावर। कौन सी पावर है? शाफ्ट पावर या ब्रेक पावर। तो शाफ्ट पावर या ब्रेक पावर, इसे हम बीपी बोलते हैं, ऑब्टेन्ड फ्रॉम डायनेमोमीटर। किससे निकालते हैं बेटा? डायनेमोमीटर से निकालते हैं। और ये क्या है बेटा, देखो मैंने यहां पर कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है, it is the useful power at crank shaft output. Crank shaft के आउटपुट पर वो useful power which is actually driving the vehicle, जो गाड़ी को एक्चुअल में ड्राइव कर रही है, सारे लॉसेस को माइनस करने के बाद, सारे लॉसेस को माइनस करने के बाद। ब्रेक पावर बेटा क्या होता है? ब्रेक पावर आपका पावर आप जानते हैं क्या होता है? टॉर्क इंटू ओमेगा होता है। ओमेगा होता है two pi N by sixty. So torque into omega two pi N by sixty into torque हो गया। टॉर्क यहाँ पे कौन सा टॉर्क है? ब्रेकिंग टॉर्क है। ब्रेकिंग टॉर्क मतलब brake load into brake radius, load into radius. तो किसका लोड? ब्रेक का लोड इंटू ब्रेक का रेडियस, ठीक है। और टॉर्क है, देखिए यहाँ पर टी है बेटा, टॉर्क, ब्रेकिंग टॉर्क बोल सकते हैं, टॉर्क बोल सकते हैं, या brake load into radius of brake. ये आपको क्वेश्चन में दिया हो सकता है कभी कभी। ब्रेक लोड दिया होता है एफ बी करके और radius of brake R B करके दिया होता है आपको, है ना। तो फ्रिक्शनल पावर बेटा क्या होता है? फ्रिक्शनल पावर होता है I P minus P P, ठीक है बेटा। चलिए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा अब, नाउ फ्रिक्शनल पावर हो जाएगा आईपी माइनस बीपी आ जाएगा। Good. Power lost in overcoming the friction between the various parts, यानी कि जो फ्रिक्शनल पावर है वो क्या है? Power lost in overcoming the friction between the various parts. और कैसे निकालते हैं? अब देखिए एक क्वेश्चन यहां पर आता है बेटा, ध्यान से समझिए, इसीलिए हर चीज वेल ऑर्गेनाइज्ड है। पहले हम परफॉर्मेंस पढ़ते हैं और फिर टेस्टिंग पढ़ते हैं। क्यों? इंडिकेटेड पावर आपने निकाल लिया इंडिकेटर डायग्राम से, यानी कि पीवी डायग्राम के एरिया से। ब्रेक पावर आपने निकाल लिया डायनेमोमीटर से, निकाल लिया, ब्रेक पावर निकाल लिया डायनेमोमीटर से। अब बचा फ्रिक्शनल पावर। तो फ्रिक्शनल पावर कैसे निकालेंगे? Frictional found with difference, found with frictional power कैसे निकालते हैं? Found with different testing methods. अलग अलग टेस्टिंग मेथड्स हैं जिसकी वजह से आप फ्रिक्शनल पावर को निकालते हैं, जैसा है Morse test, motoring test, Williams line test etcetera. तो इन लाइन टेस्ट की वजह से आप क्या करते हैं, ये सब निकालते हैं। एक सेकंड मुझे देना बेटा, एक सेकंड। हेलो सर, नौ बजे तक क्लास है, अभी करता हूँ।
ठीक है बेटा, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, क्या आ जाएगा? Power lost in overcoming the friction between the various parts. और ये फ्रिक्शनल पावर कैसे निकालेंगे, क्योंकि डायरेक्ट कोई मेथड तो है नहीं, तो टेस्टिंग मेथड है हमारे पास, मॉर्स है, मोटरिंग है, विलियम्स लाइन है, ये सब पढ़ते हैं। अब आएँगे टेस्टिंग में, किसमें आएँगे? IC Engine की टेस्टिंग में, ठीक है। अच्छा, एफिशिएंसी का फॉर्मूला देख लीजिए, एफिशिएंसी क्या होती है बेटा? देखिए मैकेनिकल एफिशिएंसी क्या होती है? Brake power upon indicated power. अगर ये इंजन है, in case of engine, engine के केस में बेटा क्या हो जाएगा? Brake power upon indicated power. But यही मैकेनिकल एफिशिएंसी आपकी बन जाती है indicated power upon brake power. Note कर लीजिएगा ध्यान से, इसको नोट कर लीजिए, indicated power upon brake power. अगर ये बेटा क्या है? कंप्रेसर है, क्या है? कंप्रेसर है या पंप है या एयर कंप्रेसर है, कुछ है, तो इसके लिए आईपी बाई बीपी हो जाती है, ठीक है ना, गुड। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी बेटा क्या होती है? एक्चुअल वॉल्यूम जो सिलेंडर के अंदर आ रहा है अपॉन मैक्सिमम जितना एंटर कर सकता है उसका रेशियो क्या होता है? Volumetric efficiency. रिलेटिव एफिशिएंसी क्या होती है? Actual efficiency upon air standard efficiency. अब देखिए जब हम ऑटो साइकिल पढ़ते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि वो रिवर्सिबल साइकिल है, उसमें कोई लॉस नहीं हो रहा। लेकिन एक्चुअल में जो आपको एफिशिएंसी मिल रही है पेट्रोल इंजन से वो क्या है? ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी। क्योंकि ब्रेक पावर, जो पावर आपको मिल रही है, पावर आउटपुट, वो क्या है? Brake power upon heat supply. तो एक्चुअल जो एफिशिएंसी है वो क्या है? Brake thermal efficiency. किससे कंपेयर कर रहे हैं? मैक्सिमम एफिशिएंसी यानी कि एयर स्टैंडर्ड एफिशिएंसी से। तो रिलेटिव एफिशिएंसी क्या हो जाती है? Actual upon, uh, air standard efficiency, ठीक है ना, क्योंकि एयर स्टैंडर्ड में, uh, one minus one by R to the power gamma minus one, इसमें हम कोई फ्रिक्शन का लॉस नहीं मार रहे हैं, हमारे यहाँ रिवर्सिबल है, लेकिन एक्चुअल में तो लॉसेस हो रहे हैं, एक्चुअल में तो हम फ्रिक्शनल पावर भी पढ़ रहे हैं, ठीक है। मैकेनिकल एफिशिएंसी का होना इस बात का प्रमाण है कि फ्रिक्शन है। भाई मैकेनिकल एफिशिएंसी अगर 80% है, इसका मतलब ब्रेक पावर इंडिकेटेड पावर का 80% है, यानी कि 20% फ्रिक्शन में लॉस हुआ है। मैकेनिकल एफिशिएंसी बेटा क्या बताती है? The power lost in friction. Indicated thermal efficiency बेटा क्या होती है? देखिए थर्मल एफिशिएंसी क्या होती है? Power upon heat supply. Thermal efficiency क्या होती है? Power upon heat supply. तो इंडिकेटेड थर्मल एफिशिएंसी क्या होगी? Indicated power upon heat supply. Brake thermal efficiency क्या होगी? Brake power upon heat supply. और हीट सप्लाई क्या होता है? Mass flow rate of fuel into calorific value, mass flow rate of fuel into calorific value, ठीक है। अब स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन क्या होता है बेटा समझिए, दो तरह के स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन होते हैं। एक होता है आपका, अ, ब्रेक स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन, एक होता है indicated specific fuel consumption. Brake specific यानी कि सुनो, फ्यूल कंजम्पशन होता है एक ब्रेक स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन, यानी कि एक यूनिट, एक किलोवाट ब्रेक पावर लेने के लिए जितना केजी फ्यूल पर आर आ रहा है उसको बोलते हैं ब्रेक स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन, यानी कि fuel consumption for a specific brake power. एक, एक यूनिट ब्रेक पावर, एक किलोवाट ब्रेक पावर लेने के लिए आपको जितना फ्यूल आ रहा है केजी पर आर अंदर, उसको बोलते हैं ब्रेक स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन, यानी कि mass of fuel per hour divide by brake power. Normal unit बेटा, बेटा क्या होती है? मास ऑफ फ्यूल का हो गया केजी पर आर नॉर्मली हम ऐसे ही लेते हैं और इसको हम लेते हैं किलोवाट में, तो केजी पर किलोवाट आवर हो गया। और सेम ऐसे ही एक यूनिट इंडिकेटेड पावर लेने के लिए जितना फ्यूल अंदर आ रहा है that is indicated specific fuel consumption, that is called ISFC, ठीक है ना। So indicated power, mass of fuel per hour divided by indicated power. यहां पे आप डॉट लगा लीजिएगा, डॉट लगा लीजिएगा, ठीक है बेटा। ये मास फ्लो रेट है एक्चुअली, <coughs> आप यहां पर भी डॉट लगा लीजिएगा। अच्छा, अब क्या आ गया, अब टेस्टिंग ऑफ IC Engine. बेटा IC Engine की टेस्टिंग कैसे करते हैं, तो चार मेथड हमारे पास हैं बेसिकली, एक मोर्स टेस्ट, एक मोटरिंग टेस्ट, एक विलियम्स लाइन टेस्ट और एक इंडिकेटर टेस्ट। इंडिकेटर टेस्ट बहुत आसान है। इंडिकेटर टेस्ट का मतलब आपने आईपी निकाल लिया इंडिकेटर डायग्राम से, आपने बीपी निकाल लिया डायनेमोमीटर से, दोनों को माइनस कर दीजिए, फ्रैक्शनल पावर आ गया। तो इंडिकेटर टेस्ट बेटा क्या होता है, it is the difference between IP minus BP. IP आपने निकाला इंडिकेटर डायग्राम से, ब्रेक पावर निकाला डायनेमोमीटर से, दोनों को माइनस कर दो, आपका आ गया फ्रैक्शनल पावर। ये बहुत सिंपल सा टेस्ट है। मॉर्स टेस्ट क्या होता है, मोटरिंग टेस्ट क्या होता है और विलियम्स लाइन टेस्ट क्या होता है, यहां पर आके बात करते हैं, ठीक है बेटा, ध्यान से समझो। मुझे लगता है तुम लोग बोर हो रहे हो, बंद कर दें क्लास, हम्म क्लास बंद कर दें, बोर हो रहे हो, आराम दे दें, ठीक है बेटा। अब जरा ध्यान से देखिए, चलिए ठीक है, पंद्रह मिनट और, दस मिनट और, ध्यान सुनिए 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 सुनिए, ध्यान से सुनिए। टेस्टिंग ऑफ IC Engine में देखिए फिर भी हम कहां से कहां पहुंच गए, टेस्टिंग तक पहुंच गए, और हो सकता है लुब्रिकेशन भी अभी पहुंच जाए, ठीक है बेटा। सुनिए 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 सुनिए, आप टेंशन मत लीजिए बेटा, जो पार्ट बचेगा मैं दोबारा कवर कर दूंगा, मतलब जो पार्ट बचेगा ना मैं किसी और लेक्चर में कवर दूंगा, आप टेंशन मत लीजिए। तो टेस्टिंग ऑफ IC Engine बेटा क्या होता है, देखिए मॉर्स टेस्ट। अब मैं आपको उतनी चीज बता रहा हूं जितना आपके एग्जाम में जरूरी है। मॉर्स टेस्ट क्या होता है, हम इससे क्या निकालते हैं बेटा, use for, use to find the frictional power. किसके लिए निकालते हैं बेटा, फ्रिक्शनल पावर के लिए निकालते हैं। एक सेकंड रुकिए, हम्म, हम इससे क्या निकालते हैं बेटा, फ्रिक्शनल पावर निकालते हैं। किसका, मल्टी सिलेंडर इंजन का, चाहे वो डीजल हो चाहे वो पेट्रोल हो, कुछ भी हो, चाहे वो डीजल हो चाहे वो पेट्रोल हो, जो भी हो, हम निकालते हैं मल्टी सिलेंडर इंजन का फ्रिक्शनल पावर और इंडिकेटेड पावर। चाहे आईपी निकालिए चाहे एफपी निकालिए, कुछ भी आप निकाल सकते हैं। एक सिलेंडर को हम कट ऑफ कर देते हैं at a time and for that cylinder IP is equal to zero. अब देखिए जिस सिलेंडर को आपने कट ऑफ किया, कट ऑफ का मतलब क्या है कि चार सिलेंडर है मान लीजिए, और आपने चारों में से एक सिलेंडर में स्पार्किंग बंद कर दी। अब जिस सिलेंडर में आपने स्पार्किंग करी ही नहीं उसमें क्या होगा, इंडिकेटेड पावर आएगा ही नहीं, क्योंकि उसमें फ्यूल का कंबशन ही नहीं हुआ। लेकिन वो सिलेंडर बेटा समझिए, एक शाफ्ट है आपकी, एक शाफ्ट है, इस पे चार सिलेंडर लगे हैं, वन टू थ्री एंड मान लीजिए फोर, चार, चार सिलेंडर आपके लगे हैं। आपने इसका स्पार्क प्लग कट ऑफ कर दिया, यानी कि इसमें जो आईपी हो गया वो जीरो हो गया। लेकिन जब ये शाफ्ट मूव करेगी, ये तीनों सिलेंडर मूव कर रहे हैं, तो ये इसका जो पिस्टन है वो तो मूव करेगा ही।
पिस्टन तो बिकॉज ऑफ शाफ्ट मूव करेगा ही, वो बात अलग है कि उसमें कंबशन नहीं हो रहा, यानी कि फ्रिक्शनल पावर जीरो नहीं होगी। जिस भी सिलेंडर को आप कट ऑफ करेंगे उसका पिस्टन तो मूव कर ही रहा है, पिस्टन तो मूव कर ही रहा है, उसमें फ्रिक्शनल पावर जीरो नहीं होगी, सिर्फ आईपी जीरो होगा। कैसे जीरो होगा? आईपी। एक सिलेंडर को कट ऑफ करेंगे, अगली बार फिर, अब देखिए इसका सिंपल एग्जांपल क्या है बेटा, समझिए। आपको मैं इसका एकदम सिंपल एक बहुत प्यारा सा एग्जांपल समझता हूं, समझाता हूं, ठीक है ना। देखिए जैसे मान लीजिए एक काम है, उस काम को करने के लिए चार मजदूर आपने अपॉइंट किए। एक काम करना है आपको, घर बनवाना है और आपने उसके लिए चार मजदूर अपॉइंट किए। पहले दिन चारों मजदूरों ने काम किया। पहले दिन चार मजदूर हैं, मान लीजिए ए बी सी डी, पहले दिन चारों ने काम किया और चारों ने मिलकर बेटा एक सौ, डेढ़ सौ किलो जूल का काम किया। कितने काम किया? 180 किलो जूल, या चलो 200 मान लो, कुछ भी मान लो, 200 किलो जूल का काम किया चारों ने मिलकर। ध्यान से सुनो, यानी कि पहले, पहले हम एक क्रैंक शाफ्ट है उस पर चार सिलेंडर लगे हैं, पहले हमने चारों को चलाया और चारों से जो ब्रेक पावर मिली टोटल शाफ्ट की नाप लिया। एक शाफ्ट है क्रैंक शाफ्ट, उस पर 1 2 3 4 सिलेंडर लगे हैं, चारों फायर हो रहे हैं, पहले टोटल ब्रेक पावर हमने नाप लिया, टोटल ब्रेक पावर हमने नाप लिया, लिख लिया, मान लो कितना आ गया, चारों मजदूरों ने काम किया, कितना आ गया बेटा 200। अब अगला दिन हुआ तो मजदूर ए जो है वो काम पर नहीं आया, मजदूर ए काम पर नहीं आया, सिर्फ बी सी और डी आए, इन तीनों ने मिलकर काम किया कितना, 150 का, कितना किया, 150 किलो जूल का काम किया। अगली बार एक सिलेंडर कट ऑफ, तीन सिलेंडर को हमने फायर किया, तीन मजदूरों का काम कितना हुआ, 150 का। तो अगर आपसे कोई पूछे कि मजदूर ए का काम कितना था, चारों जब काम कर रहे थे तो 200 का काम कर रहे थे, जब तीन काम कर रहे हैं तो 150 कर रहे हैं, तो चौथे काम कितना रहा होगा, 50 किलो जूल का। चौथे काम कितना रहा होगा, 50 किलो जूल का। तो इस तरह से हम पावर आराम से निकाल, हाँ, 50 किलो जूल बेटा, 50 जूल जो भी है, तो इस तरह से हम पावर आराम से निकाल लेते हैं। तो एक सिलेंडर को कट ऑफ किया, उसमें स्पार्किंग बंद करी, बाकी तीन का निकाल लिया। सबसे पहले चारों को चलाएंगे, टोटल ब्रेक पावर नाप लेंगे, उसके बाद एक एक को कट ऑफ करते जाएंगे और सबका ऐसे ही पावर निकालते जाएंगे। तो यहां पर बेटा हम क्या करेंगे, इससे हम फ्रिक्शनल पावर और इंडिकेटेड पावर दोनों निकालेंगे। किसके लिए यूज करेंगे, मल्टी सिलेंडर इंजन के लिए। अब बेटा मोटरिंग टेस्ट क्या होता है, मोटरिंग टेस्ट ऐसा होता है, समझिए कि मोटरिंग टेस्ट में जैसे आपका एक इंजन है, मैं आपको समझा देता हूं शॉर्ट में। <coughs> मोटरिंग टेस्ट में बेटा क्या करते हैं, जैसे आपका एक इंजन है, ठीक है ना, एक मोटरिंग टेस्ट में आपका एक इंजन है, इसको हमने नो लोड कंडीशन पर चलाया। एक इंजन है मान लीजिए बेटा, यहां पर इंजन है, IC Engine है समझिए, और यहां पर इसको हमने नो लोड कंडीशन पर चलाया, मतलब इसमें कोई लोड हमने दिया नहीं, ठीक है ना। मान लीजिए यहां पर इंडिकेटेड पावर हमारी आई 100 किलो जूल की। समझिए आप, समझिएगा कि मोटरिंग टेस्ट हम करते कैसे हैं, आपको एक मिनट में समझा रहा हूं। मान लीजिए बेटा इंडिकेटेड पावर हमारी आई, हमने फ्यूल को जलाया और 100 किलो जूल की एनर्जी रिलीज हुई, इंडिकेटेड पावर। अब यहां से आते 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 शाफ्ट तक आते आते मान लीजिए 80 किलो जूल बची, 80 किलो जूल बची। अब इसकी फ्रिक्शनल पावर कैसे निकालनी है, अब आप बोलेंगे सर ये तो बहुत आसान है, 100 माइनस 80 कर दो, बेटा ये ये आपको नहीं पता है, आईपी आपको नहीं पता है, ये तो मैं आपको एग्जांपल के लिए समझा रहा हूं, समझने के लिए। 100 यहां से निकला और 80 यहां तक पहुंचा। अब हम ये पावर तो नाप सकते हैं, इसको हमने डायनेमोमीटर से नाप लिया, ब्रेक पावर कितनी आई? 80। हमको सिर्फ ब्रेक पावर पता है, फ्यूल जला कितनी एनर्जी निकली हमको नहीं पता, हमको सिर्फ ब्रेक पावर पता है 80 किलो जूल, हमने इसको डायनेमोमीटर से नाप लिया। अब ये जो 80 किलो जूल की पावर है या जो 80 किलोवाट की पावर है, ये हमने एक डायनेमोमीटर में स्टोर कर दिया। जिस डायनेमोमीटर को हम बोलते हैं, जिस डायनेमोमीटर को हम बोलते हैं स्विंग, क्या बोलते हैं बेटा? स्विंग फील्ड, एक सेकंड, हाँ, जिस डायनेमोमीटर को हम बोलते हैं बेटा swing field type electric dynamometer, ये होता है जिसका नाम होता है स्विंग फील्ड टाइप। अब ये स्विंग क्यों नाम होता है मैं आपको समझाता हूं। देखिए 100 की पावर आई और 80 यहां तक मिली, आपको सिर्फ ब्रेक पावर पता है, you only know brake power, क्योंकि आप इसको मेजर कर सकते हैं। आपने नाप लिया और ये जो ब्रेक पावर है आपने इसको एक डायनेमोमीटर में स्टोर कर दिया। किसमें? स्विंग टाइप डायनेमोमीटर में आपने स्टोर कर दिया, ठीक है। अब आपको ब्रेक पावर पता है और आप इंजन को चला रहे हैं 1000 आरपीएम पे। ध्यान से समझिएगा, आपने इंजन को चलाना है 1000 आरपीएम पे। किस पे चलाना है बेटा? एक रेटेड स्पीड पर। Use to find the frictional power of single cylinder engine, चाहे वो जो भी इंजन हो, ठीक है। Engine is tested at rated RPM. Engine को आप एक को, इंजन को आपको एक फिक्स आरपीएम पर टेस्ट करना है। इंजन 1000 आरपीएम पर चला और 80 किलोवाट की ब्रेक पावर दिया, आपने उसको एक डायनेमोमीटर में स्टोर कर लिया, कर लिया। अब वो डायनेमोमीटर स्विंगिंग है, बोथ वे है, वो मोटर का भी काम कर सकता है, वो डायनेमोमीटर मोटर का भी काम कर सकता है। अब देखिए 1000 आरपीएम पे इंजन चल रहा है, आपको इंजन को इसी आरपीएम पर रखना है, आरपीएम कम नहीं होना चाहिए। 1000 आरपीएम पे इंजन चल रहा है, 80 किलोवाट की ब्रेक पावर दिया, इस ब्रेक पावर को हमने एक डायनेमोमीटर में स्टोर कर लिया। किसमें स्टोर कर लिया? डायनेमोमीटर में। अब हमने इंजन को बंद कर दिया। क्या किया? इंजन को बंद कर दिया, इंजन को बंद कर दिया। अब बेटा क्या कर रहे हैं, अब हम वापस से ये पावर सप्लाई कर रहे हैं। जो पावर स्टोर हुई डायनेमोमीटर में 80 किलोवाट की, वो हम वापस से स्टोर, वापस से उसको सप्लाई करें इंजन को दोबारा बैक फ्लो में, इसलिए बोलते हैं स्विंग टाइप। एक बार स्टोर कर रहा है, एक बार सप्लाई कर रहा है। तो ये क्या कर रहे हैं, ये पावर हम इंजन को सप्लाई कर रहे हैं। तो हमारे पास कितनी पावर स्टोर है? 80। लेकिन इंजन को चलाना किस पे है? 1000 आरपीएम पे। तो 1000 आरपीएम पे चलाने के लिए कितनी पावर चाहिए? 100 किलो जूल की। 80 तो आपके पास स्टोर है, एक्स्ट्रा कितना देना पड़ा? 20 का। और वो 20 क्या हुआ? फ्रिक्शनल पावर। समझ गए? ब्रेक पावर मिला 80, आपने डायनेमोमीटर में स्टोर कर लिया, इंजन को बंद कर दिया। इंजन को दोबारा से स्टार्ट करना है, फिर 1000 आरपीएम पे चलाना है। ये 80 आपने सप्लाई किया, इंजन 1000 आरपीएम पे तब जाएगा, तब जाएगा जब आप उसको, आप उसको 100 किलो जूल की पावर सप्लाई करेंगे। तो 80 तो स्टोर्ड है, एक्स्ट्रा कितना देना है पंप से, मोटर से एक्स्ट्रा कितना देना है? 20। यानी कि आपने पता चल गया कि ये जो 20 है वो फ्रिक्शनल पावर है।
समझ आ गया? समझ आया? ऐसे निकालते हैं बेटा हम मोटरिंग टेस्ट। अच्छा, इंडिकेटर बहुत आसान है, इंडिकेटर बहुत आसान है, फ्रिक्शनल पावर निकालते हैं by taking the difference of IP minus BP. IP निकालिए, बीपी निकालिए, दोनों को माइनस करके फ्रिक्शनल पावर निकाल लिया। आइए बेटा एक यहां पर टेस्ट बता दें आपको, विलियम्स लाइन टेस्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है और बहुत ज्यादा बच्चों को समझ में नहीं आता, ठीक है। <coughs> विलियम्स लाइन टेस्ट बताते हैं, ये बहुत बच्चों को समझ में नहीं आता। पहले आप समझ लीजिए क्या लिखा है, जो लिखा है पहले वो देख लेते हैं। विलियम्स लाइन टेस्ट बेटा जो है वो उसको हम बोलते हैं फ्यूल एक्स्ट्रापोलेशन टेक्निक। दिमाग को खोल के ध्यान से सुनिएगा, एक ही बार बताऊंगा। फ्यूल एक्स्ट्रापोलेशन टेक्निक इसको बोलते हैं। फ्यूल को एक्स्ट्रापोलेट करते हैं, मतलब एक तरह से आप समझिए कि हम मैनिपुलेट कर रहे हैं अपनी तरफ, अपने तरीके से, समझिए। तो फ्यूल एक्स्ट्रापोलेशन टेक्निक इसको हम बोलते हैं। ये किसके लिए निकालते हैं बेटा? फ्रिक्शनल पावर निकालते हैं, किसका? सिंगल सिलेंडर इंजन का, सिर्फ डीजल इंजन का। Only single cylinder engine, diesel engine, एक फिक्स आरपीएम पे टेस्ट करना है, जैसे पिछला वाला किया था। इंजन को एक, कोई भी एक आरपीएम आप ले लो, आपकी मर्जी, 2000, 3000, 2500, जो भी आरपीएम आप चाहे आप ले लो, एक ही आरपीएम होना चाहिए, फिक्स आरपीएम। और आप नो लोड कंडीशन में टेस्ट करोगे, इंजन को नो लोड कंडीशन में टेस्ट करोगे, ठीक है। तो बेटा क्या करेंगे आप, engine is run for for some time, कुछ देर आपने इंजन को चलाया एट अ फिक्स्ड स्पीड, एक फिक्स्ड आरपीएम पर, and at no load condition. No load condition समझते हो? आपने बाइक को स्टैंड पे लगा दिया और बाइक को स्टार्ट कर दिया, बाइक को मेन स्टैंड पे लगा दिया और स्टार्ट कर दिया, ठीक। <coughs> अब एक ग्राफ हम प्लॉट करते हैं, पहले आप जितनी चीजें लिखी उसको समझ लो, फिर मैं आपको समझाता हूं ये होता कैसे है। एक ग्राफ बेटा हम प्लॉट करते हैं किसके बीच में? टोटल फ्यूल कंजम्पशन के बीच में और ब्रेक पावर के बीच में, या फिर ब्रेकिंग टॉर्क के बीच में। एग्जाम में दोनों आपसे पूछे गए हैं, कभी-कभी ब्रेक पावर देता है, कभी ब्रेकिंग टॉर्क, दोनों एक साथ नहीं देगा, ठीक है। तो टोटल फ्यूल कंजम्पशन यहां पर आएगा, ये टोटल फ्यूल कंजम्पशन है, और यहां पर आपका आ जाएगा ब्रेकिंग टॉर्क और अ पॉइंट। अब ये बेटा क्या है, एक ऐसा लाइन है, ये लाइन जहां पर यहां पर कट करेगी, इसी, इसी पावर को हम बोलते हैं फ्रिक्शनल पावर। क्या बोलते हैं इसे? फ्रिक्शनल पावर। अभी आपको समझाता हूं, देखिए, the point where the graph cuts the brake power axis, ये जो ग्राफ है वो जो ब्रेक पावर की एक्सिस है इसको जहां पर कट कर रहा है इसको हम बोलते हैं, ये, ये पूरी लेंथ, इसे बोलते हैं बेटा फ्रिक्शनल पावर। क्या बोलते हैं? फ्रिक्शनल पावर, ठीक है। The area of the region O M L, ये जो ओ एम और एल, ये जो ट्राइंगल बन रहा है, इसका जो रीजन होता है बेटा इसे बोलते हैं एक्स्ट्रापोलेटेड ग्राफ। क्या बोलते हैं? Extrapolated graph. अब समझिए ये होता क्या है। अब आपको मैं समझाता हूं विलियम्स लाइन टेस्ट, पांच मिनट के अंदर आपको पूरा समझ में आ जाएगा। बेटा देखिए ध्यान से, एक इमेजिनेशन लीजिए, एक, एक चीज मानिए, कहां हो, कहां हो, कहां हो, कहां हो, कहां हो भाई, कहां हो, अरे कहां हो? हाँ यहां है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ठीक है, एक चीज मानिए बेटा, यहां पर देखिए, मान लीजिए एक इंजन है, समझिए एक IC Engine है बेटा, ध्यान से समझिए, एक IC Engine है जिसको आप किस पे चलाना चाहते हैं, 2000 आरपीएम पे। आप इसको बेटा 2000 आरपीएम पे चलाना चाहते हैं, किस पे? 2000 आरपीएम पे आप इस इंजन को चलाना चाहते हैं, नो लोड कंडीशन, यानी कि कोई भी इस पे लोड नहीं है। कोई लोड नहीं मतलब कोई ब्रेक पावर नहीं भाई, ब्रेकिंग लोड, लोड ही नहीं है, जब लोड नहीं है तो ब्रेक पावर नहीं है। ठीक है, यानी कि जो भी इंडिकेटेड पावर आ रही है सब फ्रिक्शन में जा रही है। फालतू इंजन चला के छोड़े हो, जो भी इंडिकेटेड पावर आ रही है सब फ्रिक्शन में जा रही है। भाई आईपी बराबर क्या होता है बेटा? आईपी होता है बीपी प्लस एफपी। अब यहां पर कोई लोड ही नहीं है तो ब्रेक पावर जीरो हो गया, तो पूरी इंडिकेटेड पावर किसमें जा रही है? फ्रिक्शन में जा रही है। ध्यान से सुनो, अब सुनो पांच मिनट, बस मात्र पांच मिनट। एक इंजन को आपको 2000 आरपीएम पे चलाना है, ठीक है, और आप इसको नो लोड पे टेस्ट कर रहे हो। जब आप नो लोड पे टेस्ट किया आपने, इस पर लोड ही नहीं है, तो ब्रेक पावर कितनी है बेटा? जीरो। ब्रेक पावर कितनी है? ध्यान से सुनो, ब्रेक पावर कितनी है? जीरो, नो लोड। लेकिन उस समय भी इंजन फ्यूल तो खाएगा, क्योंकि पिस्टन तो मूव कर रहा है, तो फ्रिक्शन, तो फ्रिक्शन में तो फ्यूल खाएगा ही। जो भी आईपी आ रहा है सब किसमें जा रहा है? फ्रिक्शन में वेस्ट हो जा रहा है। क्या खा रहा है? फ्रिक्शनल पावर खा रहा है। ठीक है, अब समझो, मान लो इंजन के अंदर बेटा क्या है, पांच ग्राम फ्यूल है। ये सब मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए वैल्यू बता रहा हूं। मान लो इंजन के अंदर पांच ग्राम फ्यूल है और पांच ग्राम का फ्यूल जला और उससे पांच किलोवाट की इंडिकेटेड पावर निकली। मान लो इंजन के अंदर अभी फ्यूल हमने कितना डाला है, पांच ग्राम, और सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूं, इंजन के अंदर हमने फ्यूल कितना डाला है, पांच ग्राम, और उस पांच ग्राम को जलने से पांच किलोवाट की इंडिकेटेड पावर हमको मिल रही है। फ्यूल यहां पर जल रहा है और पांच किलोवाट की इंडिकेटेड पावर हमको मिल रही है, और पूरी पूरी कहां जा रही है, फ्रिक्शन में वेस्ट हो रही है। क्यों? क्योंकि, क्योंकि कोई ब्रेक पावर नहीं मिल रही, यानी कि ब्रेक पावर जीरो है और फ्यूल का कंजम्पशन इतना है पांच ग्राम, पांच ग्राम से पांच किलोवाट की पावर मिल रही है और पूरी पूरी फ्रिक्शन में जा रही है, वेस्ट, ब्रेक पावर जीरो। अब बेटा समझो, ठीक है, अब बेटा समझो, पूरी पूरी, आ, जो पांच ग्राम है उससे पांच किलोवाट की आईपी मिल रही है और पूरी पूरी फ्रिक्शन में वेस्ट जा रही है। अब ध्यान से समझो, अब मैंने क्या किया, थोड़ा सा फ्यूल इंजन से निकाल लिया, इंजन से थोड़ा सा फ्यूल निकाल लिया, एक ग्राम फ्यूल बने इंजन से निकाल लिया, तो फ्यूल का कंजम्पशन कम हुआ। ध्यान से सुनो, फ्यूल का कंजम्पशन किस एक्सिस पर है, वाई एक्सिस पर। यहां पर पांच ग्राम फ्यूल था, मैंने एक ग्राम फ्यूल निकाल लिया, बेटा कितना आ गया, चार ग्राम।
चार ग्राम आया। तो चार ग्राम फ्यूल से कितनी पावर मिली? चार किलोवाट की। लेकिन इंजन को चलाना किस पे है? पाँच किलोवाट पे, क्योंकि इंजन फ्रिक्शन कितना खा रहा है? पाँच किलोवाट का। तो एक ग्राम की एक्स्ट्रा पावर आपको सप्लाई करनी पड़ेगी। फील करो, पाँच की, पाँच ग्राम से पाँच किलोवाट की पावर आ रही है, जिससे पाँच किलोवाट का फ्रिक्शनल पावर जा रही है। यानी कि इंजन को चलाने के लिए पाँच किलोवाट की फ्रिक्शनल पावर कंपलसरी है। नो लोड और 2000 आरपीएम पर आपने एक ग्राम फ्यूल निकाल लिया, तो इंडिकेटेड पावर कितनी हो गई? चार किलोवाट। चार ग्राम से चार किलोवाट, तो फ्रिक्शनल पावर कितनी मिली? चार किलोवाट। लेकिन चाहिए कितनी? पाँच किलोवाट, क्योंकि चलाना है 2000 आरपीएम पर। तो एक किलोवाट की एक्स्ट्रा पावर आपको सप्लाई करनी पड़ेगी। एक किलोवाट की एक्स्ट्रा पावर आपको सप्लाई करनी पड़ेगी। Negative brake power, brake power negative, you have to supply. देखो ध्यान से, कहां गए? निगेटिव आ गए, माइनस पे आ रहे हैं, माइनस पे। ये ब्रेक पावर वो है जो आपको सप्लाई करनी पड़ रही है। आपने दो ग्राम फ्यूल निकाल लिया, अब कितना बचा? तीन ग्राम। तीन ग्राम से कितना आईपी मिला? तीन किलोवाट का। तो फ्रिक्शनल पावर कितनी मिलेगी? तीन किलोवाट की। चाहिए कितनी? पांच किलोवाट की, क्योंकि इंजन को चलाना है दो हज़ार पर चलाना है। क्या करोगे? एक्स्ट्रा पावर और सप्लाई करो, क्योंकि इंजन को दो हज़ार तक लेके जाना है, फ्यूल की औकात कम है, फ्रिक्शनल पावर ज्यादा है, और ब्रेक पावर सप्लाई करो। ऐसे ऐसे करते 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 तुम वहां पे आओ जहां पे फ्यूल का कंजम्पशन जीरो हो जाए। उस पॉइंट पे आओ जहां पर फ्यूल का कंजम्पशन जीरो, यानी कि इंजन के अंदर से सारा फ्यूल निकाल लिया। अब जब इंजन के अंदर से सारा फ्यूल निकाल लिया तो फ्यूल क्या बचा? जीरो ग्राम। आईपी कितना मिल रहा है? जीरो ग्राम, यानी कि इंजन बंद हो गया है। इंजन बंद कर दिया हमने, फ्यूल निकाल लिया, आईपी जीरो ग्राम, लेकिन उसको अभी भी चलाना है। कितनी पावर चाहिए? पांच किलोवाट की। कौन देगा? ब्रेक पावर निगेटिव कितना देगा? निगेटिव ब्रेक पावर कितना देगा बेटा? यहां तक जहां तक फ्यूल की सप्लाई जीरो ना हो जाए, सो निगेटिव ब्रेक पावर। और ये पूरी पावर क्या है? फ्रिक्शनल पावर। समझ आया? एक बार मुझे प्लीज डियर बता दें कि समझ आया कि नहीं आया, प्लीज बताइए, समझ आया? क्लियर हो गया आपको कैसे निकाल रहे हैं विलियम्स लाइन टेस्ट? बढ़िया समझ में आया सभी को? ठीक है बेटा। तो विलियम्स लाइन टेस्ट ऐसे करते हैं। और देखिए जैसे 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 आपका ब्रेक पावर बढ़ता जाएगा, फ्यूल की सप्लाई बढ़ती जाएगी। बेटा ध्यान रखिएगा, ये लाइन ऑलमोस्ट स्ट्रेट नहीं होती, मतलब ये लाइन एग्जैक्टली स्ट्रेट नहीं होती, क्योंकि ब्रेक मतलब ब्रेक पावर बढ़ रहा है तो फ्यूल की सप्लाई तो बढ़ रही है, लेकिन हमको ये आ, मतलब किसी को भी ये अंदाजा नहीं होता कि ब्रेक पावर के साथ जो फ्यूल की सप्लाई है वो एग्जैक्टली स्ट्रेट लाइन में जा रही है, कैसे जा रही है। यानी कि इसको हम एक स्ट्रेट लाइन एग्जैक्टली नहीं ड्रॉ कर रहे हैं, जिग जैग लाइन है, मतलब ऐसा कुछ कर्व टाइप का है। और एक चीज, इसको एक्स्ट्रापोलेशन क्यों बोलते हैं, ये तो मैंने आपसे बताया ही नहीं। इसको एक्स्ट्रापोलेशन क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम फ्यूल को एक्स्ट्रापोलेट कर रहे हैं अपने हिसाब से, हम फ्यूल को निकालते जा रहे हैं, एक्स्ट्रापोलेशन करते जा रहे हैं, एक्स्ट्रापोलेशन करते जा रहे हैं और देखते जा रहे हैं कितनी निगेटिव ब्रेक पावर है, कितनी निगेटिव, और फ्यूल निकाला, एक्स्ट्रापोलेट किया, और निकाला, एक्स्ट्रापोलेट किया, और निकाला, एक्स्ट्रापोलेट किया। यानी कि आप इमेजिन, ऐसा नॉर्मली समझिए हम मैनिपुलेशन करते जा रहे हैं, एक्स्ट्रापोलेट करते जा रहे हैं, फ्यूल को निकालते जा रहे हैं और अलग अलग निगेटिव ब्रेक पावर और फ्रिक्शन पावर देखते जा रहे हैं। तो ये जो कर्व आया है बेटा, ये क्या है? ये तब आपको मिला है जब आपने फ्यूल को एक्स्ट्रापोलेट किया है, यानी कि इसे बोलते हैं एक्स्ट्रापोलेशन ग्राफ। ठीक है, ओके। चलिए तो यहां पर सेशन को एंड करते हैं क्योंकि बहुत टाइम हो गया और हमारा यहां पर देखिए सब ये पूरा एंड हो गया। अब आपका जो टाइम बचा वो है IC Engine का लुब्रिकेशन सिस्टम। ठीक है, चलिए तो बेटा यहाँ पर कल शुरू करेंगे और कल हमारा जो सेशन होगा, मतलब कल तो होगा टोम का सेशन, स्पेशल 60 क्वेश्चन करेंगे। आज का सेशन आपको कैसा लगा डियर? बहुत मेहनत मैंने करी है और सच में गला मेरा दुखने लगा। प्लीज कमेंट बॉक्स में करके जाइएगा कमेंट कि आपको सेशन कैसा लगा, ठीक है, और आप और क्या इंप्रूवमेंट चाहते हैं, मतलब देयर इज ऑलवेज अ गुंजाइश फॉर इंप्रूवमेंट, तो आप कमेंट जरूर करके जाइएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। Thank you so much. And guys एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है <coughs> कि testbook की तरफ से आपको धमाकेदार यहाँ पर डिस्काउंट मिल रहा है, यानी कि testbook की Supercoaching में अगर आप जुड़ेंगे, एक सेकंड क्या हो गया ये, डिस्कार्ड, ठीक है ना। तो बेटा यहाँ पर आपको धमाकेदार डिस्काउंट मिल रहा है। पहले आप मेरे टेलीग्राम के चैनल से जुड़ेगा, यहाँ पर, यहाँ पर Rahul Mishra sir testbook, यहाँ पर आप जुड़ सकते हैं मुझसे टेलीग्राम चैनल पर। उसके बाद testbook की तरफ से आपको धमाकेदार डिस्काउंट मिल रहा है क्योंकि ae je mechanical का इस समय चल रहा है end of the year sale, धमाकेदार सेल आपको मिल रहा है, जिसमें आपको सिक्सटी फाइव प्लस थर्टी परसेंट का डिस्काउंट, फिफ्टी परसेंट की एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको दी जा रही है, अप टू हंड्रेड परसेंट का कैशबैक भी आपको मिल सकता है और ये for sure up to hundred percent आपको फॉर श्योर कैशबैक मिलेगा। तो आप यहाँ पर जैसे अगर छह महीने का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, ae je की सुपर तरीके से तैयारी करना चाहते हैं, तो तीन महीने का आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। तो यहाँ पर डियर आप देखेंगे तो आपको इसको आप ई एम आईज में भी पे कर सकते हैं, आपको पे नाउ करना है, ठीक है ना, प्लान चेंज करना है और आपको बारह प्लस छः महीने का या तीन प्लस तीन, छः प्लस तीन महीने का जो भी आप लेते हैं आपको फिफ्टी परसेंट की एक्स्ट्रा वैलिडिटी इसमें मिल रही है। तो यहाँ पर ये ट्रिपल थ्री एट में दिख रहा है, बट आपको ये और ज़्यादा ईजी कॉस्ट पर अवेलेबल होने वाला है। बस आपको लगाना है यहाँ पर R Mishra code, R M I S H R A code लगाना है और यहाँ पर आप इसको अप्लाई करेंगे तो आपको डी आर कितने पड़ रहा है, थ्री जीरो डबल नाइन में, ठीक है। So thank you so much, good day, take care, bye bye, love you guys. खुश रहें, मुस्कुराते रहें, मस्त रहें और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। पिछला सेशन हमने लिया था बेटा थर्मोडायनेमिक्स पर लास्ट सैटरडे, आप उसको भी देख सकते हैं। और कल का जो सेशन होगा वो होगा theory of machine special sixty questions, ठीक है। Thank you so much. Vivek ji, Vivek Mishra ji कह रहे हैं सर सब सेशन ऐसे लाइए बेटा, एक पीपीटी बनाने में पता है आपको पाँच दिन लगते हैं, पाँच रातें लगती हैं। रात में साढ़े तीन बजे सोया हूँ मैं कल, ठीक है। ओके चलिए, thank you so much dear and love you all, good day, take care and bye bye.